प्रेजल और एफ्रिवन आप सबका हम यहोश्वर अंजीत रॉबिन मिनिस्ट्री में सुवागत करते हैं वैं हमारे लिए पैदा हुआ युर्द नदी में परमेश्वर ने उसका अभिशेक किया उसने परमेश्वर के राज्य का परचार किया वैं बिमारों को चंगा करता और दुस्ट आत्माओं को निकालता है वैं हमारे ही पापों के लिए क्रूस पर चड़ाया गया परमेश्वर पिता ने उसे मृत्यु से जिलाया वैं चालीस दिन और चालीस रात लोगों के बीच रहा पांसों से ज्यादा लोगों ने उसे देखा तब वैं स्वर्ग पर चड़ गया वैं जल्दी आ रहा है क्या आप सब दयार हो आओ हमारे साथ चुड़े और परमेश्वर की शक्ति को मैसूस करें किर्प्या हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें तांके आने वाली हर एक वीडियो और परमेश्वर के अद्बुद और शक्तिशाली कामों को देख सकें एमेन हालेलूईया मैं परमेश्वर का बहुत सरा धनिवाद करती हूँ प्रभी येश्वर मंसी के नाम से अज के दिन के लिए मैं परमेश्वर का ठैंक्स करती हूँ जितने भी इस मीटिंग को और लाइन देखरें जगा पर मजूद है मैं परमेश्वर के लिए अब सभी को बहुत सरा धनिवाद करती हूँ और मैं विश्वास करती हूँ कि आज की मीटिंग के दुराना आप बहुत सारा परमेश्य आपको ब्लेस करने वाले हैं आमेन और चिते भी समेटिंग को ओर लाइन देखरी जगा पर मजूद हैं सबको मेरी आउस से जैम सिकी और मैं विश्वास करती हूँ कि एकलीसिया आज भी जो खुदवन परमेश्य ने हमें अपनी जीवत हजूरी में चुनाएं आज भी परमेश्य आपको बहुत ही ब्लेस करने वाले हैं और सच्मेश्य जो कि हम जानते हैं कि आज बहुत ही खांश मीटिंग है आज प्रभु भोजे और जैसे परमेश्य ने अपनी दांस के द्वारा भी उसने मैसीज दिया था कि जो कि प्रभु भोजे वो फर्स्ट पजन में हम लेंगे तो सच्मेश्य जिस चाहत और जिस वि नेशुंस लेकर आयों तो परमेश्य Wra ah k 19 आपको बहुत ही ब्लस करीब कि वो परमेश्य जानते कली सिया तो कि जब भी परमेश्य अपने दांस को अगवाई और आयो परमेश्य सिखाते तो हमारी उंती के लिए तो जैसे परमेश्य ने अपने दांस को द이다 are वारद बसक् आमेन क्योंकि इकलिस्या जो वचन परमेश्र अपने दांस को देते हैं वो हमारी ब्लैसिंग के लिए होता है हमारी उंती के लिए उता है तो सच में जब परमेश्र के दांस फॉर्स्ट प्रियार आज भी करेंगे तो आपके जीवन में परमेश्र आज भी बड़े कामों को आज भी आपके जीवन में कोई हलात कोई भी परेशानी कोई बोज तो परमेश्र आपको शुड़ाएंगे को कि वो परमेश्र सर्वशक्ती मान कुदवान परमेश्र जैसे बाइबल में लिखा एकलिसिया पर्स्ट पत्रस में भी क्योंकि परमेश्र निका है कि अगर करें तो हमें भी परमेश्र के उन गुनों को प्रगट करना है उन फलो को प्रगट करना है कैसे क्योंकि जब हम परमेश्र के उन आग्याओं को उन वच्णों को फॉलो करते हैं सीखते हैं तो परमेश्र हमारे जीवन में वो जो परमेश्र के फल कामों से प्रगट होते हैं तो आज भी परमेशुर अपने दांस के द्वारा जो आज की मीटिंग है आज की प्रेयर होगी जो लोग तो आज टाइम पर पहुंचे तो आज की प्रेयर उनके चीवन के लिए आशिश का कारण होगी उन्ती का कारण होगी ब्लैसिंग का कारण होगी आमेन क्योंकि क्लीस यह परमेशु चाहते जब आप अपना विश्वांस लेकर आते उस नियम को उस वचन को पूरा करते हो अगर आप मन से लेते हो कि जो वचन है वो स्वरक से स्वरक से परमेशु दे रहे तो आज भी अगर आप इस विश्वांस से आयो कि जो जो वचन आपको ब्लेस करेंगे क्योंकि परमेशन ने वाइबल में लिखा है कि जब अकांस से वरखा आती है तो वियरती ठैरती वो फल को उपजाव करती है तो आज वो वचन जो परमेशन ने अपने दास को दिया है वो हमारे जीवन में बहुत आइट से फल को प्रगड करेगा वो जो हमारे जीवन में जो अभी मारे जीवने में कुछ प्रॉब्लम में कुछ परेशानी है तो जो लोग तो आज समय पर पहुंचे तो आज परमेशन के मन को जांस रहें उनके उस जिस विश्वां से आप जहां पर पहुंचे हो तो परमेशन आपको देख रहे हैं करना है जब आप परमेश्वर का वचन समझ कर ग्रहन करते हो तो परमेश्वर भी हमारे उस मन को जांचते हैं क्योंकि परमेश्वर ने हमें चुना यह दिगेवा कि परमेश्वर चाहते हैं कि हमारे चीवन में उसकी इश्यपूरी हो परमेश्वर चाहते हैं कि हमारे चीवन ब्लेस हो, कितने लोग आज भी उस विश्वास से आए, क्योंकि हमने सब ने उस मैसेज को सुना था, कि आज के जो मेटिंग है, कभी भी ऐसा नहीं हुआ, कि जब प्रभु बोज हो, तो वो फर्स्ट बजन में हो, क्योंकि आज ये वच्छन जो खुदा ने दिया है, वो पर्मेश्वर ने अपने दास को दिया है, तो आज उस वच्छन के द्वार परमेश्वर आपको ब्लेस करने वाले हैं, और मेरा भी विश्वास है, कि जो लोग आउनलाइन भी देख रहे हैं, इस मीटिंग को इस जगा पर मजू दें, तो आज खुदावन परमेश्वर उ अपको बहुत सारा परमिश्वर आगे लेके जाएंगे, कोई कि आज अपने उन फलों को प्रगट करना है, अपरमेश्वर ने अपको अंधिकान से निकाल रेया है, आज अपने उस जैसे वाइबल में लिखाए कि उस जोती के फलों को आपने आज प्रगट करना है, को कि के इश्या जो है वह मारे जीवन में परमेश्र के कामों से प्रगट होती है अगर हम परमेश्र के काम देखते हैं कि कि इतने लोगों के जीवन आप लोग आज को प्रेगड किया है, तो अगर आज भी आपने उस वचन को पूरा किया है, जो परमेश्ज ने अपने दास को स्वर्क से दिया है, तो क्यों नहीं आप लोग आज ब्लेस होंगे? Amen! क्योंकि लीजिया, मेरा भी विश्वाश है, कि आपने हर इक नियम को, हर इक वचन को कभी भी हलके नहीं लेना, नॉर्मल मान से नहीं लेना, क्योंकि अगर आप परमेश के हजूरी में आ रहे हो, अगर वचन को सुन रहे हो, तो कभी भी नॉर्मल मान से नहीं, पूरन मान से विश्वास करें, पूरन विश्वास से इसक वर्ड जोज का मैसीज हम सुनेंगे तो आज भी परमेश्र आपको समझ दें आस बुद्धी दें कि आप उस वचन को समझे पकड़ करें और आगे उस वचन को लेकर जाएं जैसे परमेश्र आपको अंधिकार से चून लिए अपनी जोती में लेकर आएं तो परमेश्र चाहत है कि हम आज भी दुखों में रहें आज हम हलातों में रहें बीमारियों में रहें जी खुदावन की चाहत एकलिस्या और परमेश्र आपके मन को जांचते किस मन से आप आरे हो किस मन की तियारी से आप आज पहुंचे हो अगर आज अपना समा निकालकर आप परमेश्र को प ब्लेस्ट करेंगे आपको आज आशिश करेंगे आज आपके जीवन में हार वो रुका काम परमेश्ट के मेटिंग में जो वचन कम सुने प्रभू बोस को लेंगे तो परमेश्ट निस्ट परमेश्ट आपको ब्लेस्ट करेंगे आमेन तो सच में कलिसिया मैं परमेश्ट का ब कि प्रियर को आपने मन से ग्रहान करना है मागना है परमेश्य से देखना जब आप मागोगे रू से मागोगे तो परमेश्य आपको कितना ब्लेस करेंगे आज भी परमेश्य का आत्मा आपको टच करेंगा शुएगा क्लीशिया और आज आपने वो फेद वो विश्वास तेन पूरान से प्रगटो, फलों को प्रगट करे, तो मैं विश्वास करती हूं कि आशकी प्रेयर के दुरान, जो परमेश्र के दांस के दौरा, आशकी हम प्रेयर को रिसीव करेंगे, तहने वास से आपने रिसीव करना है, जो भी आपके जीवन में हलाते, परेशानी है अपने हर एक वचन को रू के साथ मांगना है कि परमेश्र आज के जो पावरफुल शबद जो परमेश्र आपके दांस के दुवारा हम सुने तो हमें अन्दी स्पोर्ट टच करें शुएं ऐसी ग्रेश परमेश्र मारे जीवन में आई ऐस अपने मांगना इकलीस क्योंकि आज की मीटिंग नॉर्मल नहीं है आज का कोई भी शबद कोई भी वचन आपके रिए नॉर्मल नहीं है और मैं विश्वांस करती हूं बलीव करते हूं कि परमेश्र आपको बहुत सरा आज की मीटिंग के दुरान शुमस्ति के नाम से जो परमेश्र स्वर्ग से आपको वच्छन दे, बहुत सरा ब्लेस हो चुके हो, आमेन, हालेलुया, हालेलुया, हम सब तारीफ करेंगे, तो स्वागत करेंगे एक बार, हम जोर से हॉली स्पट पवित्रात्मा का, जोर से जोर से जोर से, दिल से, दिल से, आमेन, आमेन, और भी रविशांस है कि, आज की मीटिंग, सुपर दुपर हो चुकी है, परमेशा आपको सुपर दुपर ब्लेस कर चुकी है, आमेन, आज आप जैसे आए हो, आप वैसे नहीं जाओगे, मैं देख रहा हूं कि, परमेशा आपको बड़ बल दे रहा है, आगे बढ़ने के लिए, वो बल दे रहा है, और आने वाले धिनों में मेरा विशास है कि, जो परमेशा की चाहत है आपके जीवन से, बोलो क्या है, जो आपके जीवन से जो खुदावन की चाहत है, यसे बाइब में लिखा कि, पवित्तर लोग सिद्धों, मसी की दे उन्नती पाए, और सेवा का काम, और मैं शास करता ह हो खुदावन अपनी सेवा के लिए, अपने कामों के लिए आपको बहताईद से इस्तमाल कर चुके हैं, मैंने का वो बहताईद से इस्तमाल कर चुके हैं, और जितने लोग खुदावन के वचन को मानते हैं, भोलो के आई, उसका बह रखते हैं, डर रखते हैं, मैं जानता कि बोलो क्या है यह हमेशा के लिए हो चुका है यह पूरा मार्च महिना कि बोलो क्या है जो मार्च महिना खुदावन नहीं हमें दिया है कि जो खुदाने हमें स्वारिक से वर्ड दिया स्वारिक से तो जितने लोग इस्वचन को पूरा कर रहे हैं बोलो क्या है जैसे इस्रेलियों में से बहुं सारे लोग उस देश के अधिकारी नहीं हो पाई क्योंकि जो वचन परमिशने अपने दास मुसा के दौरा उन्हें दिया था हुँ उस पर ना तो चले ना उस पर उन्होंने मन लगाया इसलिए बहुँ सारी लोग कुस देश के अधिकारी नहीं हो पाई पर जिते लोग वचन को पूरा करते हैं उसकी आख्यों को मानती है बाईप में लिखा कि परमिश उन्हें पृत्मी की जातियों से उच्छा करता है आमेन आप उच्छे होंगे मैंने गहां खुदावंद आपको उच्छा करेगा, आपकी प्रात्नों का उत्तर देगा, आपके परिश्यम अपनी आपकी जो मेहनत है, जो आप कर रहे हो, क्योंकि इसे परमिशने कहा है कि ही मेरे पुत्तर, मेरी किसी भी बात को हलके में न ले, क्या न ले, मेरी किसी भी ब नहीं लेती, जैसे डॉक्टर, अगर किसी पेशन्ट को, किसी मरीज को कोई बात ऐसे बोलता है, तो वो पेशन्ट अगर ध्यान नहीं रखेगा, तो वो लंबा नहीं जिएगा, अगर किसी को शुगर होगी है, तो डॉक्टर उस शुगर के जो पेशन्ट है, जो मरीज है, तो उसे वो सलान देता है कि मिठा तेरे लिए क्या है अब भैं मिठे का क्या करना समझा रही है तो वो फिर डॉक्टर की बात पर अगर ध्यान नहीं देगा कंट्रॉल नहीं करेगा नहीं मानेगा तो वो लंबा नहीं जियेगा इसलिए पर्मेशन निती वचन में तीन की एक में क्या कहा ही मेरे पुत्तर मेरी ताली मेरी शिक्षा को नाम बूलना बोलो क्या है ही मेरे पुत्तर मेरी ताली मेरी शिक्षा को नाम बूलना मेरी आख्याओं को हिर्दे रुपी पट्टियों पर क्या करना लिखना ऐसा करने से तेरी आयू तेरी उम्भर लंबी होगी और तु अधिक कुशल से रहेगा कितनों समझ आ रहेगा अधिक कुशल का मत्मल तुशांती से, खुशी से रहेगा पर कब रहेगा जब तुम मेरे वच्चन को मेरी बातों पर ध्यान लगाकर चौक्षी से क्या करेगा पूरा करेगा Amen मैंने गाँ जब चौक्षी से पूरा करोगे और जितने लोग करते हैं खुदामन उन्हें उचा उठाता है और मैं शाज करता हूँ जितने लोगों ने आज के वच्छन को माना है, आज इस बोज की मीटिंग, जो प्रभु बोज की मीटिंग है, यह बहुती खाश है, क्यों खाश है, हम सबसे पहले अपनी बाइबल निकालेंगे, और उससे पहले हम प्रात्ना करेंगे खुदा के वच्छन के आगे, आज के मीटिंग के लिए, आपनी आखों को बंद करो, अपनी आथों को उपाओ, जितने ओनलाइन इस मीटिंग को देख रहे हैं, उनका भी हम स्वागत करते हैं, खुदा की जीवत हजूरी में, परमिश् उन्हें भी बहुत आशिश दे चुका है, आज के मीटिंग के द्वारा उनके भी बंद रस्तनों को खोल चुका है, आतों को उठाओ और धन्यवाद करो, लिपार राखा बाबारी शखा बाबाबाबा, यस इन दन नेम अब जीजस, यस कुदावन, जितने इस मीटिंग को ओनलाइन खुदावन देखते हैं, मेरी प्रभू तेरी दांस की प्रातना है, उन लोगों के लिए भी, मेरी परमेशन, तेरा रूत, तेरा आत्मा, बड़ा जुम्बस के साथ उनके घरों में, परवारों में कारिये करे, काम करे, जैसे तेरी बाई मचन में लिखा मेरी प् प्रजा घ्यान ना होने से नाश हो रही है, आज खुदावन जो घ्यान, जो आज तुने अपने दांस को दिया है, आज उस घ्यान के द्वारा भी वो शुडाए जाए, यह सिंदा नेम अब छीसस मेरी खुदावन, आज उस घ्यान के द्वारा शुडाए जाए, जितने ल इन लोग कोई चुकी हुआ है उर जितने लोगों ने तेरे वच्छन को माना और पूरा किया है मेरे परमिश्य मैन प्रातनागर तो खुद Kingdom Kisoo Kilaatta Ava कि प्रुद्तिर प्रभून की सुद्ति उणकी सुद्ति ले तुहितों और घुर्टों को छाचने वाला परमिश्य तेरे वचन को माना आज खुदावन मैं मांगता हूँ प्रभू उनकी सुथी ले सुथी ले खुदावन उनके परवारों की उनकी बच्चों की उनके बिजनस की उनके कामों की उनके खर परवार मेरे प्रभू तेरे नाम से प्लेस सोच है यह सिंदर नेम अब छीसस कुदवाँ आजे सहजूरी में जिन्दोने वचन को माना प्रभू बिमार बिमार ना रहे ले चार ले चार ना रहे गरीब गरीद ना रहे प्रभू मैं मांगता हूँ खुदबन, मैं मांगता हूँ प्रभू चिन खरों में कलेश है, वो हर कलेश की आत्म है, खुदबन चाती रहे, हर नश्य की दुष्ट आत्म है जाती रहे, हर बिमारी की, हर करज की, खुदबन वो आत्म है चाती रहे, इंदा नेम अब शीँसोग रवन वो आतमी च्छाती नहें तुस्गीवन्त मैं प्रात न मैं प्राता करता हूं प्रभु तो किटनी के रोगों को वालों को गुड़ वन चूच्छ चुचपा एじゃ लोगों को भी किटनी का रोग钱 येस खुदवन आज तेरी हजुरी उस किटनी के रोग से तु शूकर आजाद कर चुका येस जिंदन नेम अव चीजस मेरे प्रभू तु महाने महाने तु सर्विशक्ति माने तु थ्यालू ते करपालू परमिश्य तु विलम से कोप करने वाला और थीरस्वंध परमिश्य खुदवन और करुणा मही परमिश्य खुदवन आज जितनु ने तिरवच्चन को माना और पूरा किया है तु करुणा मही परमिश्य इनकी किसी भी बात का ऐसले खा नरे प्रभू किसी भी बाद का इर्ष लेinson रिखा नरे प्रभू जिट तोने आसतेरे वचन को माना पूरा किया उनकी सुथी ले उनके परवारों के सुथी ले यस खुद अबः और गो किसी भी परकार के बोज के नीची भुर्ण धोकिसी भी प्रकार के बोज के नीचे है, असँ प्रभून की सुत्थी ले, सुत्थी ले प्रभू सुत्थी ले, सुत्थी ले खुदावन यस खुदवन तेरा वच्छन कहता है कि मनुष्यों में से कोई मनुष्य की बाते नहीं जानता पर तेरा आत्मा तेरी खूड बाते जानता तु जानता है पिता इनके मन में क्या है इन्हें क्या चाहिए इनके घर में क्या परेशानी है तुने इने बिता अंदकार में से अपनी जोती में बलाया है यस कुदवन तुने बलाया है यस कुदवन हिरवचन कहता है प्रभू तुने कहा तुमने नी मैंने तुमें चुना है कि तुम फल लेकर आओ जिस मात के लिए परमिशन अपने ने चुना है आप स्वरक से उन बातों को अपनी समस के दोरा पर मिश्र इन पर परकट कर चुके हो और इन्हें अपने राच्चे की समस दे चुके हो यस खुदवन इन्हें अपने राच्चे की समस दे चुके हो मेरे प्रभू क्योंकि तू किसी का धर्म नी तू किसी का धर्म नी प्रभू तू छीवन बदलने के लिए सौरक शोड कर पृत्वी पर आया खुदवन तू किसी का धर्म नी तू छीवन बदलने के लिए यहस्कुदवन, मैं शास करता हूँ जितनी लोग खुदवन, तुसपर शास करता है जैसे तई तीरा वचन कहता है जो आस है वो शिर्मिंद्या नहीं होने लिए आसकुदवन, ये शिर्मिंद्गी अपने चीवन में देखने ना पाएंама तेरा वचन कहता है, पवित्र शाष्टर ये कहता है, कि जो कोई तुस पर विशास करता है, वो लचितनी होगा, वो शर्मिंदाली होगा, येस खुदवन, ये किसी भी बात में शर्मिंदे ना हूँ आज, किसी भी बात में ये शर्मिंदे ना हूँ मेरे प्रभू, और जो त तुछ से चाते हैं kud algun Wikipedia भूं को करें और मेरे प्रभू जैसे तुबी जाता है सब बचाएजाये और स्थे को झाने आज तीरा सत्ते वचन इनके चीवन में पड़े कामों को, पड़े कारियों को फरकट करे और खुदवन्द मैं चाहता हूँ और मैं मांगता हूँ कि आज के वचन को सुनने के जब जी सुने तुनकी आत्मिक आखे खुले ये आज के वचन को समस्पाई मेरे प्रभू मैं धन्यवाद करता हूँ आज की गवाईयों के द्वारा परमिशन है समसाई तेरे प्रेम की कि तु किसी का पक्षपात नहीं करता जो तुस पर जोचो भी विशास करता तु खुदवन्द उसके जीवन में काम करने वाला परमिशन तु पक्षपात करने वाला परमिशन है तु ऐसा नहीं है कि एक के जीवन में काम करें, एक के जीवन में गवाही बनाए और दूसरे के जीवन में गवाही ना बनाए पर तूँ सच्छा है तूने सच्छा प्रेम की धन्यवाद करताओं पिता धन्यवाद करताओं आज की वर्शिप के लिए आज की वर्शिप के दाराभी प्रभू तू अपनी महिमा की उस ख्रेज से इन्हें बर चुकाएं यस खुदावन यस कुदावन वर्शिप में भी तू अपनी ख्रेज से बर चुकाएं यस कुदावन मैं धन्यवाद करता हूँ मेरी प्रभू इन सब बातों के लिए और अरस्ती तेरी पावितर मेटिंग के लिए मैं तेरे चीवत और पावितर नाम से बांगता हूँ एमें, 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 हालिलुया, तो हम सबसे पहले अपनी बाइबल को निकालेंगे, क्योंकि सब जानते हैं आज प्रभु भोस की मीटिंग है, और मैं आज आज आपको बताना चाहता हूं कि जो प्रभु भोस की मीटिंग है, बोस को लेना इतना महत्तव है, कितना जरूरी है, इसका कितना बड़ा महत्तव है हमारे चीवन ने, और ये लेना क्यों जरूरी है, इसलिए जो शरीरिक इनसान नहीं समझेगा, इसलिए भाइब में लिखा जो शिरीरिक इंसान है उप परमेश्य की आत्मा की बातों को नहीं समझेगे इसलिए उसे समझने के लिए हमें आत्मिक बनना पड़ेगा वह लोग क्या बनना पड़ेगा में आत्मिक बनना पड़ेगा आत्मिक तो कि आत्मिक समझता है, आत्मिक जन चांचता है, समझता है, हमें दो निकालेंगे, हम अपनी बाइबल को खोलेंगे, योहना की पुस्तर, योहना की अंजी, उसका शेव अध्याई निकालो, तो हम उसकी 35 से पढ़ेंगे, अगर हम इसका 32 से पढ़ें तो और भी थोड़ा क्लियर होगा, इसकी खूँज बहुत है माई की, इसकी घूँज थोड़ी कम करो और शार्प करो थोड़ा सा, घूँज कम करते हैं, तो 32 में लिखा, इस्व ने उनसे कहा, मैं तुमसे सच सच कहता हूँ, मुसा ने तुम्हें वे रोटी सोरक से ना दी, प्रंनु मेरा मिता तुम्हें सक्षी रोटी सोरक से देता है, क्योंकि परमेशय की रोटी वही है, जो सोरक से उतर को जगत को जीवन देती है, तब उनोंने उसे कहा है प्रभू, ये रोटी हमें सवर्दा दिया का, इश्व ने तो आत्मिक बात कहीं, कि मुसा ने तुमें सवरेक से वे रोटी नहीं दी, किल लोगों को कहा, इस्रैलियों को, जो हम से पहले जो प्रजा चुनी गई थी, तो इश्व मसीनियों ने कहा, कि मुसा ने तुम्हें वह सवर्ग से रोटी नहीं दी क्या नहीं दी सवर्ग से तुम्हें वह रोटी नहीं दी मैं तुम्हें वह रोटी देता हूं बोलो क्या ही प्रद्थु मैं वह सची रोटी तुम्हें देता हूं क्योंकि परमिश्य की रोटी वहीं जो स्वर्द से उतर कर चकत को जीवन देती है तो उन्होंने कहां ठीक है प्रभू यह रोटी हमें स्वर्दा दिया का है इश्मुस जी ने तो अपने लिए कहा यह एक स जीवन से समझे है सबसे पहले अपने आख़ो को बंद करो फिर से आतों को उठाओ बहुँ परमिश्य में तुक्ष्ष्य मान है तु Сп proprietary है तो अपने लोगों की सुध्य लेने वाला परमिश्य है जी वच्चन है विकनकी सुन रहाएं में शुंढ रहाँ यह सुन रहाँ आ जीवन की रोटी मैं हूँ, जो मेरे पांस आता है, वे कभी भूखा न होगा, और जो मुझ पर विश्ञास करता है, वे कभी प्यासा न होगा. क्या है बलो इश्अन ने कहा इश्वन उनसे कहा जीवन की रोटी में हूं जो मेरे पास आता मेरे कभी भूखा न रहेगा चो मुस्पर इसाइस करता मेरे प्यास न रहेगा यह बैक आत्मिक बात है यह शरीर वाली रोटी और पानी की बात नहीं यह भी एक आत्मिक बात है spiritual बात है वह लो क्या है सुनो ध्यान से प्रतु मैंने तुम से कहा था कि तुमने मुझे देखा देख भी लिया तो भी विशास नहीं करते जो कुछ पिता मुझे देता है वह सब मेरे पांस आएगा और जो कोई मेरे पांस आएगा उसे मैं कभी न निकालूँगा क्योंकि मैं अपनी इच्छा नहीं वरना अपनी बेशने वाली की इच्छा को पूरा करने के लिए स्वरिक से उत्राओं और मेरे बेशने वाले की इच्छा जे है कि जो कुछ उसने मुझे दिया है उसे में कुछ ना खाऊं प्रन्तु उसे अंतम दिन फिर चिला उठाऊं क्योंकि मेरे पिता की इच्छा ये है कि जो कोई पुत्तर को देखे उस पर शांस करे वे अनंत जीवन पाए और उससे अंतम दिन फिर चिला उठे सुनों द्यान से आगे कि इसलिए यहुदी उस पर कुड़ कड़ाने लगे क्योंकि उसने कहां था जो रोटी स्वरिक से उत्री वे मैं हूँ उन्होंने उस से कहां ये सुनियुस्प का पुतर नहीं उसके माता पिता को हम जानते हैँ तो वो कैसे कहता है मैं स्वरिक से उत्र इश्व ने उनको उतर दिया आपस में मत कुड़ कड़ाओ क्योंकि मेरे पास मेरे पास नहीं आ सकता जब तक पिता जिसने मुझे बेजा उसे खीच ना ले रोसे मैं अंतम दिन फिर जिला उठा तो वो उस मात को सुनकर यहुदी कुड़ कड़ाने लगी यह कैसे कहता है यह मनुष के मैं स्वरक से उतरा हूँ हम तो इसके माता पिता को जानते हैं इसके पिता का नाम यूस्व या इसकी माता का नाम ये है समझा रही है क्योंकि वो एक शरीरिक तौर से उसे ले रहे थे उस वात्मी कुरूप से नहीं ले रहे थे तो इसने का हम जानते हैं तेरे पिता का भी जानते हैं तेरे मां को भी जानते हैं तू कैसे कहता है मैं स्वरक से उतरा हूँ तो इसलिए वो कुड़ कड़ाने लगे बोलो क्या ही वो कुड़कडाने लगे हम इसकी बविंजा से पढ़ेंगा इस पर यूदी जेख केकर आपस में झझगणने लगे ये मनुश कैसे अपना मास खाने को दे सकता है ईशुने उनसे कहा में तुमसे इशुने उनसे कहा मैं तुमसे सच-च कहता हूँ जब तक तुम मनुश के पुतर का मास ना खाओगे उसका लहू ना पियोगे तुम में जीवन नहीं जो मेरा मास खाता और मेरा लहू पीता नंत जीवन उसी का है और उसे मैं अंतम दिन फिर जिला उठाओंगा क्योंकि मेरा मास वास्तों में खाने की वस्तु और मेरा लहू वास्तों में पीने की वस्तु है जो मेरा मास खाता और मेरा लहू पीता है वह मुझे में स्थिर बना रहता है और मैं उसमें बना रहता हूँ जैसा जीवते पिता ने मुझे भेचा है मैं पिता के कारण जीवत हूँ वैसे वैं भी जो मुझे खाएंगे मेरे कारण जीवत रहेंगे अमें सुनों ये एक स्पिरिचल बात है ध्यान से समझों उसने उन्हें पहले सबसे कहा है कि मुसा ने तुम्हें वैरोटी नहीं दी सर्ग से जो क्या देते जीवन मैं वह रोटी हूँ जो सर्ग से उत्रा हूं मैं वह रोटी हूँ जो सर्ग से उत्रा हूं हां यह कहते कैसे कहता है मैं स्वरग से उत्रा हूं जब कुड़कड आने लगी तो फिर इश्व ने कहां कि जो मेरा मास खाता है जो मेरा लहू पीता है उसमें चीमन और से अंतम दिन में फिर चिला उठाऊंगे यह बहुत बड़ी बात है कि तों को समझारे कि ए इसलिए प्रभू भोश लेना कोई आम सी बात मी कि इसलिए कृंतियश में अगर आप कृंतियस की पत्री पर्ड़ों के तो कृंतियस की पत्री में लिखाएं कि जो अन्चेटहती से इसके लेटा है वह उसके लहू का प्रदि ठहहरता है Streets तरीती से लेता है कि समझा रही है तो जो उसका मास खाता है उसका लहू पीता है क्योंकि इशुमसी के फड़वाये जाने से एक दिन पहले उसने चेलों के सांग ये भोज किया था क्या किया था अपने फड़वाये जाने से पहले इशुमसी ने अपने चेलों के सांग ये भोज किया था जब भोज पहली बार किया एक दिन पहले तो उसने का मैं अपना शरीर अपना ये शरीर और अपना लहू इस संसार के लिए देता हूं ये लो रोटी ये लो एक बिहारी में कटोरा दिया ल यह जब तक मैं वापस ना हूँ तब तक मेरी यादगरी में तुम किया करना तो तुम मेरी यादगरी में किया करना तुम मेरी यादगरी में किया करना तुम इसलिए शुमसे ने कहां जो मेरा मास खाता है जो मेरा लहू पीता है उसमें चीवन और ये शुके लहू की कीमद यसे पत्रस कहता हमेश्च शुटकारा सोने और चांदी से नहीं लिखा एक निश्चलंक मेमने से उसके लहू से हमें मिला हमें किसी चांदी और सोने से नहीं मिला है उसके लहू से मिला है और उसके लहू की किमत इस दुनिया में हम किसी भी धन संपती के साथ मिला नहीं सकते भूलो क्या हैं दुनिया की सारी संपति पूरी दुनिया की धौलत एक साइड कर दो और इशुमसी का एक तराजु में उसका लहु रखतो पूरी दुनिया की संपति एक जगे रखतो तो भी नहीं उसका ब्राबरी कर सकते इतना कीमती है इश्यो का लाहू समझ आ रही है तो इसलिए उसने कहा जो मुझे खाते और पीते हैं उनमें जीवन है अमें अमें इसलिए आज हम उस बोज को लेंगे क्योंकि उसने कहा उसे अंतम दिन मैं फिर जिला उठाऊंगा अंतम दिन अगर हम जीते रहे इश्यो मुझे के आने उसका आने का कोई टाइम नहीं है लिखाँ वो चोर के समान आएगा उस गड़ी के विशे में कोई नहीं जानते है हाँ उस दिन भी लोग शादियां बिजनेस सब कारोबार इसी तरह से सब कुछ होता रहेगा बाइब में लिखाएगा एक खेत में होगा दो और देंसे उस समी के ऐसे लिखाएगे चक्की पीस्ते होंगी इसी तरह से सब ये बिजनेस कारोबार सब कुछ होगा और वो आजाएगा बोलो कि आजाएगा अपने लोगों को वो लेने के लिए आजाएगा लिखाएगा उस गड़ी के विश्य में कोई नहीं जानता उसका दिन चोर के समाने जैसे चोर का पता नहीं वो किस गड़ी आएगा और सेद लगाएगा उसी तरह इस दुनिया में अमें तो इसलिए उसने का मैं अंतन दिन उसे फिर चिला उठाओंगा अगर हम जीते रहें इश्य मसी के आने तक तो लिखा हम हावा में उठाएगे अगर मर भी गए बोलो अगर मर भी गए तो कबरों में इसे फिर ची उठेगे बोलो के आई यह बाइबिल में लिखा है कि कबरों में मुर्थे चिंदा होंगे जब पुनरस्तान की मुर्थों की छी उठने की बाद प्रेरित पॉलने की तो लोग सुनकर लिखा ठट्था करने लगे क्या करने लगे थठा थठा मकाल करने लगे यह कैसे हो सकता जो आत्मी सड़ गया उसे दबा दिया जला दिया खत्म हो गया यह कैसे हो सकता वो सर्व शक्तिमान है जब एक गर्वती औरत के घर में एक छोटे से मास के टुकडे में वो छोटे से मास के टुकडे में मेडिका जो साइंस है लिखा वो बताती है कि 206 एक इंसान के बोडी में 206 हड़ियां होती है हां? पता नहीं क्या कुछ परविश्र बनाता है हां? तो वो कुछ भी कर सकता है हमें? तो इसलिए यह नॉर्मल बात नहीं है कि हम एशु मसी के दे के बाखीदार होते हैं और मेरी आंस आप से ये ये बेंती हैं कि जिसे वचन कहता है कि तुमने सत्य को जाना है तो पाप मत करो और सबसे बड़ा बाप बाइब में लिखा है कि जो लोग अपनी परमेश्र को प्रभू को फ्रेम नहीं करते उसके वचन को नहीं पूरा करते उसके लिए नहीं जीते जिसे सबसे बड़ा पाप समझा रही है? तो उसका ढर रखो जो वचन कहता हूँ उसे मानो पूरा करो जैसे प्राणे नियम में इस्रेलियों को जब परमेश्र ने बोलाया था तो उन्हें कहा था शे दिन तुम अपने काम करना और सात्वा दिन किसके घर में गोजारना किसके घर में गोजारना क्योंकि हम इस दुनिया में परदेशी हैं, बोलो कि यह देश हमारा नहीं है, हम शोड कर चले जाएंगे, असली सव देश, असली जो हमारा घेरा, घर है, लिखा वो स्वर्ग में, लिखा वो चिरस्ताई है, वो घिरने वाला नहीं घर है, यह तो प्रित्वी पर स्रीका लिखा डेरा घ हमारा पे है, इसलीगे उस घर को बनाना है, वो लो के है, ईस घर को हम नहीं बनाना है, जो गचन एंगे ता अपने मानना और बुर bump करना तो इसले पॉरा करना है, इसले लिखे ले पॉर तुम्हें बल बड़ बल से उसके राच्च्च्छे में परवेश करना है, वो जब बड़े बल से उसके राच्छे में परवेश करना पड़ेगा अमें तो इसलिए रियांस आपके लिए घुट नियूस है कि हम इस योग नहीं थे हमारी को काबलियत थी हमारा को करम नहीं यह खुदाबन की धिया है जिसने आपको चुनाएं मैं हमेशने इस बात को प्रेर में बोलता हूं अपनी प्राप्ता है कि हम इस योग नहीं हम तो पापी थे हमारी उसने किसी भी गुना को नहीं दे हम कैसे कितने पापी थे कैसे गंदे काम करने वाले उसने तो विभ्याचारियों को माप की इतना ध्यावान परमिश्य है जिसने आपको चुनाएं तो इसे नॉर्मल मत समझों कि उस खुदावन ने आपको अगर चुनाएं तो इस बात पर ध्यान देना हैं अमें तो अभी हम जो लोग जिन्होंने बप्तिश्मार अभी तक नहीं लिया जो बैप्टाइज नहीं है कितने लोग हैं जो लेना चाहते हैं खड़े हो जाओ अपनी अपनी जगे पर जो है नहीं लिया पर वो लेना चाहते हैं अपनी जगे पर खड़े हो जाओ क्योंकि परमेशन यह में सुविच्छा दी है सुइच्छा का मतला समझ नहीं है, जैसे कुछ लोग बोलें, नहीं नहीं हमने नहीं अभी लेना, हम तो भी पाप करते हैं मैंने पुछ लोगों को एक बाई से मेरी बात हुई तो मैंने का आप क्यों हो नहीं कुछ कमीया इंज़ा अक्या है कि आप सारी अबसरे हुब तुम अपनी कमियों को देखते रहो गे वो ऐसा ना हो के वो धिन आ जाए क्या जाए वो धिन आ जा जाए हाँ वो दिन आ जाए ठीक है तो जितने भी लोग खड़े हुए क्योंकि मैं पिछले संडे बूल गया था अनौंस करना के नहीं तो इस वीरवार पिछला जो थस्टे की मिटिंग निकल कर गई है उसमें आपको बप्तिश्मा देते हैं ठीक है तो इस वीरवार अपके लिए बप्तिश्मा अब ले सकते हो अपने धियां में रखना जाने जाते समय नोट कराकर जाना है तो आज आप रभू बोस ले सकती है बोलो क्या है बोलो आज आप रभू बोस ले सकती है ठीक है मैंने गहाँ आप रभू बोस ले सकती है ठीक है जितने में लोग खड़े हुए है बबतिश्मा लेने के लिए वो बोस ले सकती है और यह बहुत ही बड़ी बात है अब है तो ठीक है हम जब सौंग शुरोगा हर एक के पास बच्चे टीम आपको बोश देंगी अपनी पास रखना प्रात्ना में रहना इस बजन में और प्रात्ना करूंगा क्योंकि आज तक कभी ऐसे नहीं हुआ कि हमने ऐसे स्टांट के बस लिया हो अभी तक नहीं हुआ इतने सालों में से नहीं हुआ पर मैं ये विशास करता हूं कि अगर खुदमन आज इस रिती से हमें स्टांट में हम प्रभु भुश ले रहे हैं मैं कहता हूं आने वाला है अगर आज आपकी जिस्टांट प्रभु भूश से आज के होगी मैंने का इश्यों मसी के नाम से वंडरफुल और अमेसिंग होगी अधुद होगी तो कितनों को समझ आ रहे हैं कितनों को समझ आ रहे हैं क्योंकि आज तक हमने ऐसे भोस नहीं लिया और तो में यह शास करता हूं के अज से जितनी भी मीटिंग्स होगी वो आपको पहुंद करेंगे मैंने कर बहुत ब्लेस्ट करेंगे बहुत ब्लेस्ट करेंगी चोर से नामा से सिसे तारिव जो हम चाहते हैं वो कैसे मिलें इतने सानों में से अशें रहे हो ना हो सकता है कुछ लोग नहीं मिटिंग वे को ये 14 साल यह दो साल तक हमने प्राने-बवन में बताएं वहां पर दो और चोथा साल यहां पर इतने सालों में से कभी ऐसा नहीं हुआ जो आज खुदावन इसलिए मेरा विशांस है कि आज जब आज बोश लोगे खुदावन आज आज आपको बोश के दोरा बिशुएगा क्योंकि यह पावितर है जब हम धिल से मन से से खाते और पीते हैं तो हर अंदकार पाप के चुवे तूटते हैं मैंने का सब अंदकार और पाप के चुवे तूटते हैं एमें इसलिए विशांस से लेना विशांस से खाना और पीना क्या कि न विशास्ति से खाना और पीना मेरा विशास्ति है कि खुदवन आज इस बोज की मीटिंग के दौरा भी आपको बड़ा प्लेस करने वाला है हम सौंग आएंगे अपनी जगह पर सब खड़े हो जाएंगे हम सब अपनी जगह पर खड़े हो जाएंगे हालेलुईया जो ओनलाइन है जो ओनलाइन है वो भी बोस को लेकर बैठ सकते हैं वो भी लेकर बैठ सकते हैं जाकि जब प्रात्ना हो तो खुदवन उन्हें भी इस वर्ट से आज ब्लेस करें अमें ठीक है प्रात्ना हुद्वन प्रात्ना हुद्वन प्रात्ना है मुझे में जिन्दगी है तेरे लिए मुझे खाया करो मुझे पिया करो येसू ने कहा तुम ज्चमा हो के मेरी याद में ये किया करो येसू ने कहा तुम चमा हो के मेरी याद में ये किया करो मुझे में जिन्दगी है तेरे लिए मुझे खाया करो मुझे पिया करो मुझे में जिन्दगी है तेरे लिए मुझे खाया करो मुझे पिया करो येसू ने कहा तुम चमा हो के मेरी याद में ये किया करो ये सूरे कहा तुम चमा हो के मेरी याद में ये किया करो मुझे में जिन्दगी है तेरे लिए मुझे खाया करो मुझे पिया करो मुझे में जिन्दगी है तेरे लिए मुझे खाया करो मुझे पिया करो मुझे में जिन्दगी है तेरे लिए मुझे खाया करो मुझे पिया करो मुझे में जिन्दगी है दिले लिए मुझे खाया करो, मुझे पिया करो ये सुने कहा तुम जमा होके मेरी याद में ये किया करो ये सुने कहा तुम जमा होके मेरी याद में ये किया करो में जो तेरी जिन्दगी में आऊँगा में जो तेरी जिन्दगी में आऊँगा में जो तेरी जिन्दगी में ये किया करो में जो तेरी जिन्दगी में आऊँगा तुझजी को उठा के खड़ा मैं करूगा उठा के तुझे गले से लगा लूगा तुझे को उठा के खड़ा मैं करूगा तुझे को उठा के खड़ा मैं करूँगा उठा के तुझे गले से लगा लूँगा तुझे को उठा के खड़ा मैं करूँगा उठा के तुझे गले से लगा लूँगा दूगा मैं हर खुशी होटों पे हैसी मुझसी जिन्दगी तुम चिया करो दूगा मैं हर खुशी होटों पे हैसी मुझसी जिन्दगी तुम चिया करो दूगा मैं हर खुशी हो ठोपे हसी मुझसी जिन्दगी तुम जिया करो तुम पैंजर तुशी हो जो पे हसी हो पसी जिन दिए तुम जिया करो ये सुने कहा तुम जमा होगे मेरी याद दिल में ये किया करो ये सुने कहा तुम जमा होगे मेरी याद दिल में ये किया करो मुझे में जिन्दगी है तेरे लिए मुझे खाया करो मुझे पिया करो मुझे में जिन्दगी है तेरे लिए मुझे खाया करो मुझे पिया करो मुझे खाया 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 मुझे खाया मुझे खाया मुझे खाया मुझे खाया मुझे खाया उसमें सदा मैं बना रहूगा जो मेरी बातों को अपनाएगा उसमें सदा मैं बना रहूगा जो मेरी बातों को अपनाएगा उसमें सदा मैं बना रहूगा जो मेरी बातों को अपनाएगा उसमें सदा मैं बना रहूगा वो मेरी पाल तो को अपनाएगा वो मुझ में और मैं उस में रहोंगा वो अब दी जिन्दगी पाएगा वो मुझ में और दी जिन्दगी पाएगा वो मुझ में और मैं उसमें रहूँगा वो अब दी जिन्दगी पाएगा वो मुझ में और मैं उसमें रहूँगा वो अब दी जिन्दगी पाएगा ना बेर रखो दयावान बनो गेरों के जखम तुम सिया करो ना बैर रखो दयाबान भनो गेरों के जखम तुम सिया करो ना बैर रखो दयाबान भनो गेरों के जखम तुम सिया करो ना बैर रखो दयवान बनो के रोखे रहा तुम जमा होके मेरी याद में ये किया करो ये सुने कहा तुम जमा होके मेरी याद में ये किया करो मुझ में जिन्दगी है तेरे लिए मुझे खाया करो मुझे पिया करो मुझ में जिन्दगी है तेरे लिए मुझे खाया करो मुझे पिया करो मुझे खाया करो मुझे खाया करो मुझे खाया करो अपने बोस को माथे से लगाओ और याद करो मैंने का याद करो उसकी आख्या को याद करो कि मेरे ही पाप के कारण वो फड़वाया गया ये ये रोटी नहीं बाइबल कहती है कि ये इशमसी की दे है जे उसका शरीर है इसलिए यहूती कुड़ कड़ाने लगे कि हम इसका हम कैसी इसका मास का सकते इसका कैसे लहू पी सकते ये एक स्विर्चल बात है ये रोटी नहीं है इसे इशमसी की देश समस कर खाना है ये यूस नहीं है इशमसी का लहू समस कर पीना है शास से क्योंकि इसमें जीवन है इसमें जीवन है क्योंकि उसका वचन कहता जो मुझे खाएगा पियेगा उसमें जीवन है वो जीवन है वो सदा का जीवन है इसलिए यह उसका वादा है कि मैं अंतम दिन उसे फिर चिला उठूँ इसलिए इश्रांस करो क्योंकि Bible कहती है कि जो इश्रांस से खाते और पीते वो रोखी नहीं रहते उनके रोख खतम होती उनके हलाद चाहती है इसलिए जितने मिलोग आज हलाद में हैं जो आउनलाइन भी हैं मारे साथ अपने गरों में जो आज बोज को इस विशास से लो मेरा विशास है कि आज इस बोज की मीटिंग में खुदवन आपके जीवन में बड़े मार्गों को खोलेगा वो रस्तों को खोलेगा आपके सब बंद रस्तों को खोलेगा आपकी सब बिमारी का आपके हरे एक रोग का अंत करेगा इसलिए दन्यवाद करो और याद करो इश्मसी की उस कुर्बानी को उसकी कुर्बानी को याद करो उसने जितना भी दुख सहाँ है उस पर जितनी भी ताड़ना पड़ी है लिखा हमारे ही कारणे अगर उसके तन पर कोडों की मार उसने सही है तो लिखा हमारे ही पाप के कारण है अगर उसके मुँपर थुका गया है उसने मुँपर अपने थुकवाया है तो हमारी ही ताड़ना के कारण है हमारी ही खुशी के कारण है ताके हम जीवन पाएं अगर उसकी दाड़ी को नोचा गया है उसकी आखों के पठी बांद कर उसे थपड मारे गए हैं लिखा ये हमारे ही कारण है अगर वो इतना जलील किया गया उसने इतनी बेज़जद ही सही तो लिखा ये हमारे ही कारण है अगर वो इतना बेज़जद किया गया इतनी उसने बेसत सही हमारे कारण यह हमारे ही कारण है इसलिए आज अपने मनों को फिराओ अपने मनों को फिराओ जो लोग प्रभु की बातों को हलके में लेते हैं मैंने गाँ अपने मन को फिराओ अपने मन को फिराओ अपने मन को फिराओ अब बदा जब भी मैं उसकी कुरूस के मृत्व को याद करता हूँ तो मेरी आखों मेरी आखों में आशु आ जाती है मेरा मन भर जाता है क्योंकि यह नॉर्मल बात नहीं लोग उसे नॉर्मल तरीके से लेते हैं अपनी इशा से अपनी मर्ची से वो जीते हैं रहे हैं उसकी कोई आख्या को नहीं मानती है जब जो चाहता है वो करती है हम उसे दुख देते हैं आपको नहीं पता हम उसे दुख देते हैं ऐसा ऐसा करके हम उसे दुख देते हैं वो खुश नहीं होता इसलिए आज से मन फिराओ आज से मन को फिराओ कि अगर वो इस संसार के लिए अपना जीवन ना देता वो इतनी तकलीब को अगर ना सहता तो हमें जीवन नहीं ये मिलना था हम जानते हैं कि हम कितने परिशान थे, कितने हालातों में हम सक जगे पर खे, हमने सब कुछ किया पर हमें जीवन नहीं मिला हमने सब कुछ किया, आपने पैसे से भी जीवन लेना चाहा, सब कुछ किया, संसार की सारी धार मिक्ता को किया पर हमें फिर भी जीवन नहीं मुला, क्योंकि वो जीवन उसकी लहु में था, वो जीवन उसके लहु में इसलिए उसने कहा जो मेरी देख को खाता और पीता है उसमें छीवन है इसलिए ने आओ प्रभु भोज को ले रहा हूं अपने आत्मा थे के लोगा हूं इस भोज को ले कर रहा हूं धन्यवाद पिता धन्यवाद पिता मैं ब्रात्ना करता हूं प्रभु तेरा वचन सच्चा और पवित्र है जितने लोग आज इस भोज को खाएं और पियें उन्हें जीवन आएं उनकी आत्मी का के खुलें ताके वो तेरी बलाहट को तेरे उस प्रेम को मेरे प्रभु जान सके क्यों की तू इस इंसार को उस पाप से बचाने के लिए तू किसी का धरम ने तू जीवन बदलने के लिए यस खुदवन आज इनकी आत्मी का के कुलें यसे लुधिया और यका इक के खुली मेरे प्रभू इनकी आत्मिक आखे खुले जब चेखाएं और पियें इनमे जीवन आए यस खुदबन मैं प्रात्ना करता हूं प्रभू आज इस पूच के दोरा भी ये तेरे सामर से शुए चाहें तेरे सामर से शुए जाहें जैसे हैं मैं वैसे ना रहें यह जैसे आएं इसे शुदबन इस तेरे नाम की आज ज़ाईदे पाईए खुदबन यह मेरे प्रभू हर मराुआ खृरभ मेरे प्रभू तेरे सामर थी नाम से हुचे हर मरे रूए अंक बिमारी हर चीज से खुदबन आज इस भोज के तोरा ये छी उठे, दन्यवाद करता हूं पेता रिश्रास करता हूं, इस भोज में छीवन है और वो छीवन, तेरी दे और तेरे लहू में, और तु आज दिने, स्वर्ग से मेरे प्रभुतिय चुका, येश्यो मसी के नाम से, काओ, आप खा सकते हो दन्यवाद करके, पी सकते हो। येश्यो ने कहा, तुम छमाहो के, मेरी आद में ये किया करो, ये सुने कहा, तुम छमाहो के, मेरी आद में ये किया करो, मुझ में जिन्दगी है तेरे लिए, मुझे खाया करो, मुझे पिया करो, मुझे में जिन्दगी है तेरे लिए मुझे खाया करो ते लिया करो ये दुनिया तुम से बैर करेगी क्योंकि उसने मुझे से भी किया है ये दुनिया तुम से बैर करेगी क्योंकि तुम से पहले उन्होंने मेरे से भी बैर रखा है ये सच है जो लोग मसी में आ जाते हैं उन्में से दुनिया वाले बैर रखते हैं इसने इसलिए इसने कहा तुम से पहले उन्होंने मेरे से भी क्या रखा बैर रखा है इसलिए डॉन्ट वेरी यह सच्छी आई है यह होगा मैंने गाई यह होगा पर जितने ही लिखें बाइबल में अन तक धीरस तरेंगे वो ही उस उधार को उस जीवन को पाएंगे यह दुनिया तुमसे बहे करेंगी क्योंकि उसने मुझसे भी किया यह दुनिया तुमसे बहे करेंगी क्योंकि उसने मुझसे भी किया दे यह दुनिया तुमसे बहे करेंगी क्योंकि उसने मुझसे भी किया यह दुनिया तुमसे बहे करेंगी क्योंकि उसने मुझे से किया है बर्माए ना चाना तुम शैतान में कब किसी को उसने कैद किया है बर्माए ना चाना तुम शैतान में कब किसी को उसने कैद किया है भरवाएदा चाना तुम शैतान में, तब किसी को उसने कैद किया है अर्वाए ना जाला तुम शैतान में आवर किसी को उसे कह निया है आशिश के लिए तुम बुलाए गए आशिश ही सभी को दिया है आशिश के लिए तुम बुलाए गए आशिश के लिए तुम बुलाए गए आशिश ही सभी को दिया है आशिश के लिए तुम बुलाए गए आशिश के लिए तुम बुलाए गए गए तुम जमाओ के मेरी याद में ये ग़िया है मैं दूने को आप जामों के तुना दिना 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 मुझ में जिन्दगी है तेरे लिए मुझ खाया करो मुझ में जिन्दगी है तेरे लिए मुझ खाया करो मैं जो तेरी जिन्दगी में आऊँगा सब कमियां कमियां मिटाऊँगा मैं जो तेरी जिन्दगी में आऊँगा सब कमियां कमियां मिटाऊँगा मैं जो तेरी जिन्दगी में आऊँगा सब कमियां कमियां मिटाँगा तुझे को उठा के खड़ा मैं करूगा उठा के तुझे गले से लगा लूगा तुझे को उठा के खड़ा मैं करूगा उठा के तुझे गले से लगा लूगा दूगा मैं हर खुशी होटों पे हैसी मुझे सी जिन्दगी तुमचियां तुझे का मैं हर खुशी होटों पे हैसी मुझे सी जिन्दगी तुमचियां लूगा तुझे का मैं हर खुशी होटों पे हैसी मुझे सी जिन्दगी तुमचियां लूगा तुझे का मैं हर खुशी होटों पे हैसी ये सूने कहा तुम ज्माओ के मेरी यादमे ये कियाद दो ये सुने कहा तुम चमा होके मेरी आग भी ये किया हो मुझ में जिन्दगी है तेरे किये मुझे खाया करो मुझ में जिन्दगी है तेरे किये मुझे खाया करो मुझ में जिन्दगी है तेरे किये मुझे खाया करो मुझ में जिन्दगी है तेरे किये मुझे खाया करो यह सुने कहा तुम चमाओ के मेरी याद दे यह किया करो यह सुने कहा तुम चमाओ के मेरी याद दे यह किया करो यह सुने कहा तुम चमाओ के मेरी याद दे यह किया करो यह सुने कहा तुम चमाओ के मेरी याद दे यह किया करो यह सुने कहा तुम चमाओ के मेरी याद में किया करो यह सुने कहा तुम चमाओ के मेरी याद में यह किया करो मुझे में जिन्दगी है तेरे लिए मुझे खाया करो मुझे जिन्दगी है तेरे लिए मुझे खाया करो मुझे पिया करो हालेलुए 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 जोर से जोर से तारीख करीए हालेलुए पिर्फट तेर राद जोर से जोर से तारीख तोर से जोर वालन पिर्फट जोर से तारीख शिफवाय शुवड़िदाए मुफ्त देविच्च्च शिफवाय शुवड़िदाए मुफ्त देविच्च निचाना चल्ले जिड़ाँ देविच्च निचाना चल्ले जिड़ाँ येशु देविच्च शिफवाय शुवड़िदाए मुफ्त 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 देविच्च शीपा मा एशु बांदी दाइ भुट दे भीची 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 शीपा मा एशु बांदी दाइ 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 भीची शीपामा येशु वंडे दाई मुख्ते देविच्छ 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 शीपामा येशु वंडे दाई मुख्ते देच्छ शीपामा येशु वंडे दाई मुख्ते देविच्छ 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 शिर्पामा येशु बंडिदाए मुप्स देविच्छ नेचाना चल्ले जेडा ओ देविच्छ नेचाना चल्ले जेडा ओ देविच्छ शिर्पामा येशु बंडिदाए मुप्स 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 देविच्छ मुसी बता तो ये सुहत दे के बचौन दाए जो मुसी बता जे खड़ी दाओ मेरा ये तू है मुसी बता जे खड़ी दाओ मेरा ये तू है मुसी बता जे खड़ी दाओ मेरा ये तू बताओ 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 मेरा ये तू पुल के ते जावीना तु मुल दे के खरी देया तेरे अगुनाहा नही ये शुगे अशिक देया जिन्नों तिरिका पिलाया उमेरा ये सु जिन्नों सिरिका पिलाया उमेरा ये सु जिन्नों पिलाया उमेरा ये सु शिपामा ये शुगणा ये सु बन्दयाय उम्दे दे विचि शिर्पा माई शिर्पा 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 शि जाना चले जड़ा ओदेविचु ने चाना चल्ले जेडा येश्यू देविच्च शी पामा येश्यू बंदी दाए मुख्य देविच्च शीपामा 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 येश्यू बंदी दाए मुख्य देविच्च वाधिय जा चाता अत्मियों ने शीपादा अलग में बनाया थी मौत निया बदिया चो पट के लेया थी मौत निया बदिया चो पट के लेया थी मौहया जो करिदा मेरा ये तू मौहया जो करिदा मेरा ये तू शीपाबा ये तू बदिदा मुखते दे बिचे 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 शीपामा येशु बंडिदाइ मोखने वित्यू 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 शीपाम येशु बंडिदाइ मोखने वित्यू शीपामा येशु बंडिदाइ मोखने वित्यू शीपामा येशु बंडिदाइ मोखने वित्यू शीपामा येशु बंडिदाइ मोखने वित्यू हालिलुया चोर से चोर से दारीव करोस चोर से जोर से जोर से एमें हालिलुईया किते लोग इश्रास करते हैं कि आज की हजूरी मुझे सेब नहीं रहने देगी मैंने का किते लोग इश्रास करते हैं कि आज हजूरी मुझे सेब नहीं रहने देगी आमें जो नहीं हैं आज पहली बार आएं उनका स्वागत है परमेशे कंई जीवत हजूरी में जो नए लोग आए है आज पहली बार कौन कौन है अपना हाथ खड़ा करो जो आज पहली बार आए है जो आज पहली बार आए है तो सुनो बाइबल कहती है के जहां कहीं उसका आत्मा है वहाँ पर क्या है? आजाधी है इसका मतल्द्ड समुझत है क्योंकि जहां पे आत्मा नहीं है वहां पे कुछ नहीं है कि इसलिए इस ने कहां जहां कहीं उसका आत्मा है वहां पे अजाधी है को बोलो कि याई मों वो अजाधी है हम हर संडे और वीरवर क्या सुनते हैं परमेश्य के कामों को सुनते हैं बोलो क्या सुनते हैं जिस तरीके से हमारी अभी गैधरिंग है मैं हमेशन सोचता हूं कि इतनी गैधरिंग में इतने काम आने वाले देनों में हम सोचेंगे कि गवाहियां दे कि खुदा का बच्छन दे परचार करे कि प्रातना करे टने काम होंग जयने वाले ओने वाले आख दिनों में इशुमसी के नम से मैंने का ये होगी हम हर संडे और वीरुड़ गवाःयां सुनुख अगर मालो किसी का कुछ हो नहीं रहां तो से और भी समझने के ज़रूरत है और भी खुदा के नस्थीक जाने के ज़रूरत है और भी अपनी प्रात्ना में spiritual life में आत्मिक जीवन में उसे भड़ने के ज़रूरत है समझ आ रही है कि प्रमिश्य पकपात नहीं करने करने वाला अगर अच्छे मन से आ रहा है वो खुदा की हर एक आज्या को मान रहा है वो पूरा कर रहा है तो डॉंट वेरी बने रहना तुम चल्द गवाही से खुदावन तुमें खड़े करेगा और जबर दस्त करेगा जबर दस्त करेगा अमें इसलिए कभी भी अपने मन को डायवाड मत करो रहा है तो मन जब ऐसे दोष्ट देता है अगर्ण जब आप दोश्ट देता है हमें तो प्ता नहीं क्या-क्या स्वाल उठते हैं उसमें क्या-क्या मन विचारा थे पता नहीं हां समझ आरहे हैं पर तुम मैं यह इसलिए आपको बता रहा हूं कि तुम इतनी गवाईयां हर संदे वीरवार सुन रहे हैं तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं मुझ में कुछ किसी चीज की क्या है मेरा इमन उसके प्रेम में स्थिर नहीं अभी अपने यह सौंग ना नेचा कैसे था दोबारा से गाउन नेचा कैसे यह नेचा ना चले जेडा ओधिविच आगे शिफावा येश्व वंड़दाय मुफ्त विच पर वो तो मुफ्त में देर आए यह जितने लोग गवाहियां देने के लिए आए हैं इनसे पूछो क्या हमने इनसे पहले बीस-बीस को पचासा-पचास हजार लिया इनकी चंगाई के लिए पूछो इनसे हां समझारी एं तो वो तो देरा है पर किन कौन वो उसको लेगा जो निच्शा से जो बना हुआ विश्वास में अपने बना हुआ है और धन्रिवाद के बलिदान देरा है यस को दबादा मैं शास करती मैं खरता है तुमी तू सच्छा है तुमेरे साथ पी अपनी महिमा को पर तो दिखने में ऐसे आत्मी निराश हो जाता है जब कुछ नजर नहीं आता तो निराश हो जाता है क्या कारण है क्या कारण है कि इस निवचिन में लिखा के आनन्द करो मैं फिर कहता हूँ अनन्द करो तुम उसकी सब आग्यों को मान रहे हो सब कुछ पूरा कर रहे हो तो डॉंट वेरी परमिश्र की जो किर्पा दृस्ति आप पर बनी हुई है वह देख रहा है तुम्हें तुम्हें देख रहा है और जिस दिन खुदावन आपके जीमन में काम करेंगा दुनिया बोलो क्या है दुनिया मिसाल देगी दुनिया है कि आप किस पर इशास करती हो कौन है आपका खुदा मैं दुनिया मिसाल देगी दुनिया वाले मिसाल देंगे हमें वसलिए विशास में बने रहों कि खुदावन सबसे प्रेम करता है हमें तो बैचो अपनी स्तानों पर अपनी जगे पर हम कुछ गवाईयों को सुनेंगे आज भी आज की गवाईयों को ध्यान से लेना मन से लेना जो लोक नीचे ऐसे कर लेते ना धीरे-धीरे उन्हें कौन सुला देता है कभी भी गर्द को ऐसे मत नीचे जागा किया करें तीरे-धीरे आप सुस्त हो जाओगे और आपको नीद आ जाएगे इतनी जो पावरफुल की बातें जो खुदा के वचने गवाही वीक वचने को लोग वाही बेक गवाही वेक वचने इतनों को समझा रही है एक ताजा वचने जैसे बाइबल में मैं आपको पढ़कर सुनाता हूं तो वो भी एक वचने जैसे मत्वी मरकस लुका यहन्ना में जो एशुमसी ने काम किये हां जहां आगे पत्रियों में जो चेलों ने किये समझा रही है तो वो भी एक वचने यह भी आज एक ताजा वचने जो आंस गुदावन कर रहे हैं अगर यही गवाईया आंस वाइबल में लिखी जाएं ऐसे तो सेम एक ऐसी वाइबल स्वरिक में हार एक के नाम की लिखी जा रहे हैं पता है कि नहीं बता है पता है कि नही आप हर दिन क्या करते हो आपका हर दिन नोट ओ रहे हैं ऐसे हैं कि संडे का संडे परमेशा आपक के ह delayed not or at subhe-set naratak सौते समें उठते समें हर एक चीज क्या कर रहें आपक elders सामन में कितनी बार और मेशा के लिए वह चीज अपके मन में आई हां यह हर चीज नोट रही है सेम आपके नम के वाइबल लिखी जा रहे हैं इसलिए लिए प्रकाशे वाचिक में सीरी तो लिखा है बन्याबी में आपके तो परकाश की पोथ से उसमें लिका अंत के दिंओं अंत के दिन आपकी जीवन की पोथी खोली जाएगा जिसका जीवन की पोथी में नाम नहीं लिया जाएगा जिसका जीवन की उस पोथी में नाम नहीं मिलेगा लिखा वो कहां पर कहां पर फैंक दिया जाएगा इसका जीवन की पोथी में नाम नहीं मिलेगा तो इसलिए याद रिखना ध्यान से चलना चौकसी से और अशाना हो कि वो दिन आयों नरदोश पाए हां दो सरी दोशी पाए जाए तो इसलिए ऐसे चलना कि वो दिन आया और हम नरदोश पाए जाए समझा रही है तो यह द्यान में रखना हैसा नहीं है कि हम ऐसे हैं हाँ नोट हो इसलिए हिस्कियल की आप जीवन के बारे पड़ो जब जिशाया नभी के द्वारा उसके पास वचन पोला पहुंचा के तु निश्चे मर जाएगा तु रोगी हो जाएगा तो एक दिवान के साथ अपना मात कर हां ज्याद कर परमेशन तेरे सन्मुक ऐसा चाहता है तो परमेशन ने उसके रिकॉर्ड को देखा क्या देखा उसके रिकॉर्ड को देखा कि हिच्किया सच्च मुच मेरी हर एक बात को मानने वाला पूरा करने वाला जब उसके रिकॉर्ड को देखा तो उसके में व्यस्त है अगर आपने कुछ किया है अब कर रहे हो तो कल को बोल सकते हैं अब कुछ कर रहे हो तो आप बोल सकते हो हक से बोल सकते हो दिकार से अब कियां कुछ नहीं है तो आप नहीं बोल सकते हैं अब कर रहे हो कुछ तो बोल सकते हैं अब बोल सकते हैं अब बोल सकते ह आप अपना वफदारी से अपना भीस बो रहे हो वफदारी से अपनी प्रात्ना ही कर रहे हो हर नियम को हर आख्या को मान रहे हो तो आप बोल सकते हो बोलो किया है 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 अप हक से बोल सकते हो परमेशे को और खुदावन ऐसा नहीं है कि वो करे ना अब हक से बोल सकते हैं अमें ते ठीक हैं हां स्टार्ट करो हालेलो या मैं परमेश्य का बहुं सरा दनेवाद कुई दिश्यू मसी के नाम से और आज की कुवाईयों के लिए मैं परमेश्य का थैंक्स करते हैं कर विश्वांस करते हैं कि जितने भी समेटिंग का लाइन देख रहें जगा परमजुद्याज की कुवाईयों के दुरान परमेश्य आपको बहुत सरा ब्लैस करने वालें आमेर तो जिस्टर का नाम परिया हैं और चे बीरबल के रहने वाले हैं और जिस्टर की गवाईयों जे बतारे के एक मीना हो गया था इनका राइट साइड की जो बाजू थी उसमें बहुत ज़दा दर्द रहती थी जिसके कारण जिस्टर काफी परेशान थी क्योंकि जे अपने घर का काम नहीं कर सकते थी इनके बच्चे बहुत छोटे थे जब बतारे के इनको भी संभालना घर का काम करना तो बाजू में इतने दर्द होती थी कि जिसके कारण जे काफी परेशान हो चुके थे जब इसे काम करते थे बाजू में थकावट हो जाती थी और जिब अतारे के बाजू उपर ने तक भी सही तरह से नहीं थी जाती जिसके कारण इनको दर्द रहती थी और जे बहुत ही परेशान थे और जब जे सिस्टर ने सोलां फ़र्वरी की मीटिंग को अटेंड किया और इनके लिए लेंड वे पहले हम इस वीडियो क्लिप को देखेंगे अज़ो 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 आज़ो इसके लिए पाजू अपी शी समय काम करें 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 इंद ने वहाँ ची असके हट्विए के बाड़ी में जो भी रोग व्हां राइट नाउ नहीं वहाँ जीश मैं झाता हूं इख अधार ने-चार की आपनां की तो इसकी बाड़ी में रोग को लेकर आए शत्व हरी और जिब तारे कि जब इन के लिए ले हंडोई और जह दन्यवाद में बने रहे और बतारे कि जब इसे घर काम करते तो तो बीज़ विश्वास करते हैं, जो प्रियर मेरे लिए परमेश्र के दांस के द्वारा हुई है, निस्चे परमेश्णा मुझे हील कर चुकिया और कर दिया है हम सब तारीब करेंगे ऐपने हाथों को उठाते जोड से तारीब करेंगे जी अब तो ने कोई तकली जब थी तो कितनी मुशकल थी बहुत ज्यादा थी एक दिन तो मैं चाड़ दगा रही थी घर में और मैंने शोड़ दिया अच्छा नहीं कोई भी काम होता नहीं था मैडिसन भी खाई थी कोई राम नहीं मिला तो जैसे ये सोलन तारीक की अभिशांस से आए और ले हैंड कराई और उस दिन से प्रुमिष्ण ने क्या कर दिया ओ तारिप कर तो छोज से जोज से जोज से बाख बुक्ति कैनलोगे है झाल झाल सबस्क्राइँ जी प्रदरजी का नाम लगई और ये कोट खाल साके रहने वाले हैं और इस प्रदर जी की गवाही जे बता रहे हैं कि जोगे प्रदर जी काम करते थे वहां पर इनको संडे की शुट्टी नहीं मेलते थी प्लस इनकी बहुत लुट साथ थे की पर्मेशन जू जोब के साथ ब्लैस करें और जी बतारी कि जो जे अपना काम करते थे जे बतारी कि वहां मतलों कुछ दिन जी काम पर जाते थे फिर असे वो काम छूड़ जाता था वाले इनको अपनी जौब नहीं मेर दे थी अपर जैसे जिस मिनिस्ट्री में आ रहे थे और जे लगातार प के लिए प्रात्मा करें और जब रभु के दास के दुवारा ब्लैसिंग वर्ट्स आया कि जिनके पास जौब निये काम निये पर मेश्रों ने ब्लैस करने वाले तो जी प्रदर जी ने बताएं कि उस दिने ने रसीव किया धनिवाद किया तो इनको मैसेज मिल गया और इन ने चायंगे नहीं पहाड खलो सक्दा ने चायंगे नहीं पहाड खलो सक्दा करिये जे विश्वा ते सब मुझ हो सक्दा हालेलुया इस सिस्टर का नम राज है और जे कनुपुर काले गाउं के रहने वाले और इनकी गवाही जे बतारी के पांच साल होगे थे इनको कबस की प्रॉब्लम थी इसके कारण जे काफी परेशान थे जे बतारी के इनको रोजी कबस की मैटसन लेनी पड़ती थी और फि जे हाल समय अपने हेलिंग को रोजीव करते थे और सैकिंड प्रॉब्लम इनकी जे थी इनके लिवर में भी प्रॉब्लम थी जब भी जे खाना काते थे तो इनके पेट में भारी पार रहता था जिसके कारण जे काफी परेशान थे और जे बतारी के जैसे पिछले संड़े क कि मीटिंग को इनोंने अटेंड किया जब प्रभु के दास दुख्यों भी मारों के लिए प्रात्ना का रहे थे और इनोंने हेलिंग वर्ट्स को रसीव किया कि जो भी पेट के रोगे कबस की प्रॉब्लम में तो जे बतारी के उस दिन से प्रभु की ग्रेस निनको शुआ औ कि एक लिएल्युए में आपिश धिर इसरही का नाम रान이 हैं और महला माल गाओं के रहने वाले और जिस्ट्रि की गवाही जे बता रहे हैं कि 3 साल हो गया था कि इनका अपना गर ता वो गिर्वी ता लाख में और जो इसका कारण जे था क्योंकि इनोंने अपने बच्चों को विदेश भेजना था जिसके कान इनोंने अपना गर गिर्वी डेड़ लाख में रख दिया तो जे बतारे कि उसका जे वियाज भी पांच हजार देते थे पर जैसी जो इनके बच्चों का काम भी हो पर लॉक्टान के कारण इनका माननी था उनको विदेश भेजने का तो वह नहीं जा पाए और पर जो इनका घर था वह में पर देड़ लाख में और जिसके ग़िसें बतांच है की जो व्याज भी नहीं देपाए और जै काफी परेश आ्ट यूज ते कि कुकि इनका काफी क परेशान हो चुके थे और जैसे जैसे सिस्टर इस निस्ट्री में आ रहे थे और जैसे बता रहे कि परमेश्री के आगे प्रात्मा करते हैं कि परमेश्री जो हमारा गर गिरवी है 1.5 लाग में तो परमेश्री आप हम में अपने घर के साथ ब्लेस कर चुके हो तो जैसे बता परमेश्व के भवन के लिए अपना स्पैशल शीट दिया तो परमेश्व ने इनके रस्ते को खोला तो परमेश्व ने फिर कुछ मत पहले इनोंने इनके गाउं में सैलर खुला था तो वहां पर इनोंने कंटीन ओपन की थी क्योंकि जैसे इनोंने परमेश्व के भवन के लि जो डेड़ लागता उससे इनोंने पचास हजार दे दिया था तो अभी इनका एक लाक रुपी अभी रहता था तो इसके लिए भी विशांस कर रहे थे दनेवाद दे रहे थे कि परमेशा हमों हमें इससे भी फ्री कर चुके हो और जैसे जैसे सिस्टों पची दिसंबर की अभी आपको आज प्री करेंगे और अपने घर से ब्लैस करेंगे पहले में इस वीडियो क्लिप को देखेंगे अधार्म प्यान कार्ड में प्रवल्म आगी परमेशने वह रस्ता खोला हां पैसे मिलें उससे परमेशने सबसे पहले उन पैसों से खुदा का आदर किया और जो बाकी बचे थे तीस-तीस हजार का यह दो थे के एक ही था तो तीस-तीस हजार के दो देखो पहला जो लॉन लिया था लॉन के पैसे भई खुदा के लिए लॉन के लॉन लेकर पैसे भवन के लिए और जो बाकी और वा उसका पचास दे दिया कुछ पैसे बचे उसके तो खुदा के लिए किया तो खुदा ने रस्ता खोला पहले भी य सालों से अपनी जॉप करते थे आठ देते हैं कितनी अशीश परमिश्य दे रहा है और पहले कुछ भी नहीं बसता था सारा पैसाथ हजार उस किस्त में उस किस्त में अब 35,000 कठा कर लिया है अब जल्ड वो जो बाकी है बाकी पैसे कहां लाक 35,000 लाक में 35 कम हो गया तो कितना रहा गया पैड कुदावन मेरी बहन वो जल्ड परमिश्य उसका भी इंतजाम कर चुका और इसे पूरी तरह तुझे पूरी तरह से तेरी स्पोज को हलका कर चुका ह क्योंकि जो खुदावन के लिए अपनी मन को खोलते हैं वो कभी भी सेम नहीं रहते मैंने कहां मैंने कहां वो सेम नहीं रहते तारी करो जोट से ना आस रखा दुनिया तो जी बता रहे कि जब इनको ब्लेसिंग वर्ड मिला तो जी धन्यवाद कर तेरे विश्वास में बन दे दिया है जी बतारे कि अगर जी पैसे ना देते तो जो इनका घर था इनके पास नहीं था जोना और जी बतारे कि आज पर मेश्व ने इनको अपने घर के साथ ब्लेस किया है जो गर कर जिस्टी के कागज उनके पास थे आज इनको पर मेश्वास दे दिये और हम देखें तो आज परमेशनेर को अपने गर के साथ ब्लेस कर दिया है और जे बहुत ही कोशिकिए परमेशनेर जिनको इस पोसे जो तीन साल का बोसा परमेशन याज जिनको पूरी तरह से अज़ात कर दिया हम सब तारीफ करें के इस जो अपने हात को उठाते हैं सब्सक्राइब को माइक देना कि अधिया कंटीइन को पहले लिए ने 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 वह जो पैसे उठाए थे अपने बच्चों को भीषने के लिए लोग डॉन से मलड़ ने भी कितने साल होगे प्रोना तो पहला दो दी कितना टाइम हो गया वचा तीन चार साल चार साल चार साल के करीब हो गया तो कितने अपनी पैसे कि जिन से जिनके पास अपने जगे ये गिरवी रखी थी कितने पैसे लिए डेड़ लाखर पे या और उसके बाद लॉग डॉन हो गया और आपके बच्चे जो अब धेश बेचना चाहते हो गये नहीं गये नहीं पेज जही नहीं वो टाइम लिमिट होगी कितने टाइम थी और अज ताम लेकिया नहीं विसीखे दा हाँ ओके इसमें कितना टाइम है एक साल एक साल अगर एक साल तक ये डेड़ लाख वापस नहीं करेंगे क्या नहीं करेंगे तो क्या होगा लिखत होगी न क्या हो जगी लिखत होगी क्योंकि जो गयने लेते हैं तो ऐसे लिखत हो जाती है समझा रही हैं पर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ चार सल निकल गए नहीं से तो आव्याद दे रहे थे उसका थोड़े की दिता ही जिदो लॉगडॉन लागया फिर नहीं पादे फिर फिर वो भी नहीं दिया तो ये सारे जिस्ट्री के काग ये सब कुशनी के पास था और जैस अपनी जब किया परमिश्य के भवन के लिए अपनी लॉन लिया परमिश्य के भवन के लिए हैं और जब खुदा के लिए अपनी अपने श्पेशल सीट को भवन के लिए बोया तो पहले आपकी क्या जोब करती थी किस चीज थी हॉस्पिटल में हॉस्पिटल में तो सुनो है परविश्शे का रस्तेख खोलता है यह निया कि हम करीव है हमारी काम इतनी हैं परविश्व लुख लेखता हैं वो यह नहीं देगत तुम گरीब हो अ स्वसные हैं जब तुमSmdha के सुआ के लिए अपने दिल को अपने मन को खोलती हो तो अपना शुरे कोणता है तक लॉण लेकर कोड़ा के भवन के लिए इस्पेशल भीश बुय कि जो कि पता है कि भाप सारी लूख में चीज के लिए आगे नहीं आए इन्होंने लॉण लिए कहिर वो सकता के यह किस चीज पर मन लगा रहेगा तब तक रस्ते उपनी होंगे जब तुम खुदा के वर्ड को उसके बचन को पूरा करोगे ते खुदावन्द स्वारक हो लेका वो तुम्हारा कुछ भी वो लेता नहीं है तुम्हें देता है आप बोलो कि तुम्हारा लेता नहीं वो देता है तुम्हें तुम्हें सालों से अपना काम कर रहे थे और चार साल हो गई करश्ता पहले व्याज दे रहे थे वो तो भला है उसको दवनका के जिस पर यह शास करते हैं कहीं संसार में होता तो वह कब के इनकी जगह पर कबजा कर लेते हैं जां तो व्याज ही पता नहीं कितना बना देते हैं कि समझा रही है कि जो जो गहने की जो गिरवी लोग रखते हैं उसकी लिमट होती है मतलब उस टाइम की जब तक अगर नहीं देंगे तो क्या हो जाएगी पर ऐसा कुछ भी नहीं हो पर जब परमिश्य के लिए उन्होंने मन खोला अपने दिल को खोला आज आपके सामने हैं सालों से जौब कर रहे थी वो उसमें कुछ भी नहीं बचता था हां किस्तों में वो लॉन में चला जाता था पर जैसे खुदवन के लिए खिया हां इनके यहां पे इनका गाउं वहां पे एक शैलर उपन हुआ तो परमिश्य अपनी सुविच्छा पी डालता ना इन्होंने कंटीन उपन की वोलो आप के उपर करज है वो भी जल्द मेरी बहन क्या हो गया अभी कि दिसंबर निकले से जनवरी और फार्बरी दो में निर्ट पांस तरीक ना स्तो पांच और निए निकले और दो महीने में इन्होंने एक लग का कर्चा उतार दिया तो महिने में पापाजी और शानों छीयामी नादा है तेज दन पन्याजाब देन के लिए दो महिने में क्या कर दिया तो वर्ड कहां से दिया खुदा ने परमेशन जल्ड मेरी बहन क्या कर चुका तिरा कर एंड शोटी सी बात नहीं एक मेहनत करने वाला आदमी कहां पे ये पहले 8000 प्या कमाते थे इस हॉस्पिटल में जॉब करते थे 8000 प्या आज दो महिनों में एक लग का करजा उतार दिया है अभी समझो तो आप हसाम लगा लो कि खुदावन किस रिक्ती से इने ब्लेस कर रहा है बोलो क्या कर रहा है अगर इस खुदा के लिए लौन लेकर भी अपने मन को समझा रही है तो महिनों में अभी इनका जो अपना खुद का खर्च है वह अलग है जो अपना खर्च करते होंगे उसी काम से तो अपना भी तो कुछ खर्च करते हैं यह जोटी सी बात नहीं है एक मेहनत करने वाला व्यक्ती इतनी जल्दी दो महिने में एक लग का करजा उ तार दिया और उन्हीं पैसों में से उन्हीं कंटीन से अपना घर का भी वो शिस्टम चला रहे हैं यह शोटी बात नहीं है पापाजी मेरा द्वांस रखी है गवाई पर मेशरगाड़ी और पूरी होएगी तो जो वर्ड प्रमेशर ने आपको वर्ड दिया था पता जब मैंने एक बार आपके विजट की थी तो जब मैं आपके घर गया था तो आपका घर तो सारा क्या था इनका पुराना गारे समने बाले बुले वो डाले नहीं शक्पर समझ आ रही है तो मैंने ने वर्ड दिया था के यह भी परमेशर क्या कर चुका है आप सुनों के जल्दी बोलो के जल्द आप यह भी सुनों गे कि जब परमेश के लिए कोई हिर्दे खोलता है मन खोलता है ऑन गेश के लिए सुनों यह जह जीद अगर सबको समझ आगी क्योंके परमेश कथी भी का लेकर रखता नहीं है यह वात याद रखना पर कहीं कई बने वार मन हमें धोश्त नहीं तेरा तो अपना नहीं सर्ता हां अगर तुन्हें लॉन ले लिया तो कहां से देगी कहां से उठाएगा ऐसे मन में बाते हैं कि सख्छी मन से ऐसे करता हू छुदामान सुर्परिद हुआ खोड़ता ह। टारीव कर दो यी अक गरीव एकती के लेक मेहनत करने वाले कि यह पाहुत बड़ी गवाहिा जोड़ से जोर से ताड़ आतमाच भरके भी मंग देने जो करदा मुहया फुदा बंद है ओ जो करदा हुकम मेरा यसुना स्री उसे कड़ी उसे बेले चांदाए हो सुनो जितने लोगों ने अपने उन दिनों में जब ये अनौस किया था बवन के लिए जितने लोगों ने भी ये करम किया है क्योंकि परमिश्य का वचन कहता पहले तू अपना विश्रास अपने करम से दिखा फिर मैं अपना विश्रास तुझे अपने करम से दिखाऊंगा वो सब को दिखाएगा डांट वेरी जितने लोग भी सकाम के लिए आगे आए न वो सब अपनी ब्लेसिंग के गवाही देंगे मैंने का जितने लोग सकाम के लिए आगे आये थे जिन्नों ने इस ववन के लिए अपने हिर्दे को खुला था वो सब आएगा हमने सोचा था कि अगर सब आते हैं तो हमारे लिए आसान होता पर इतने लोग आए नहीं सब नहीं आए तो को एक गरीव एकती भी अगर कुई कुछ अगर प्रॉब्लम आगी ऑस्पिटल में जाएगा तो अपको पता असकल उसके भी कितने खर्चोंगे और यह नहीं कहें हम गरीब हैं यह हम से अलाध नहीं हो वो कहाई इसे भी उठाकर करें तो तो समझा रही है पजब पर मिश्य के लिए तुम करते हो तो तो तुम्हें धुगना देता हो क्या देता वो घुगना देता दुगना तो डॉंट वेरी पर मिश्य जिन लोगों ने भी यह करम किया है तो बढदा है उन्हीं के पर्मेशा आने वाले दिनों में आपको बड़ा उक्चा करेगा क्योंकि आपका सचा मनन तो सच्चे लोगों को बहुत परमेशा जो खुदा के लिए दिल रखते हैं नमन बढ़ा ब्लेस करता है कि अभी बताओं अगे नस तो सेकेंड गवाई इनकी जे जबतारे के 15 फर्विरी को इनने फंक्शन में जाना था और जब जा रहे तो तो रस्ते में जे रोड क्रॉस कर रहे थे तो एक्टिवा के साथ इनका एक्सिडेंट हो गया और जबतारे कि जैसे इनका एक्सिडेंट चोट लगी और जे बतारे कि काफी स्वैलिंग हो गई थी उनसे चला भी नहीं जा रहा था पर फिर भी उन्होंने धन्यवाद किया कि परमेश ने मुझे संभाल कर रखा है जे बतारे वाँ पास इतने लोग थे उन्होंने कहा कि पहन जी आपको काफी चोट लगी पर इन् बत रहें और जैसे जे-शिस्टर हिएं में अपनी के साथ बात कि के अगर उजदेन मेरा एक्सिट के साथ जादी रग लग जाती मुझेवांच। में एडमेड होना पड़ता तो कितने पैसे खर्च हो जाने थे पर अभी मैं जिद्ध मैं पर मेश्र का दने बात करते हूं कि खुदा ने मिले अपने काम के लिए इस्तिमाल करना यूज करना है तो मैं पर मेश्र के लिए जो स्पैशल सीटे सांट के लिए में 5,000 देना चाह तो इन्होंने पर मेश्र के इसके लिए भी अपने मन को खोला अपना स्पैशल सीट दे दिया और जिदने वाद करते की पर मेश्र को संबाल कर रखा हो सकता अगर ज्यादा चोट लग जाती तो इनको कुछ दिन हॉस्पिटर में रुकना पड़ता प्लस इनको पैसे भी ख रखता है ना पर मेश्र के लिए तो खुदावन की नजर उस पर संदा बनी रहे हैं बाइभी में क्यों लिखाए न नदियां तुम्हें डबो सकेगी ना आग तुम्हें जिला सकेगी कुछ भी हो बोलो क्या है तुम साथ मंजल से भी नीचे गर पड़ो तुम्हें कुछ भी नहीं होगा बोलो क्या है तुम्हें कुछ भी नहीं होगा मैं सची गह रहा हूं देखो कितना अच्छा मन है कि चोट लगी और मैं मैं सोचा कि अगर कुछ चादा हो जाता तो मैं हॉस्पीटल में जादी पता नहीं कितने खर्च होते तो वो भी तो खर्च करते अगर परमेशन ने मुझे संभाला है तो मैं किसके किसके लिए तूँ और जो सौंड के लिए हमने अनौश किया था क्या किया अभी अभी मैंने वो ले आया हूं मैं मैं दूशा रहा हूं अभी उनके पैसे बाकी हैं क्योंकि इस चीज के लिए बहुत ही कम लोग आ गए वो लो क्या है और मैं शांस करता हूं खुदावन आप सबको यूज कर च और आपको वो आत्निक बुद्धी भी दे चुका है कि जब हम ऐसा करते हैं तो खुदावन तुम्हें चोगना देता है क्या देता वो तुम्हें चोगना देता है चोगना लेना है कि मन को क्या करना है हां लेना है उसे तो इसको आही से समझ लो जब तुम भी ऐसा मन रखोगी कि हमारा तो उदर खर्च हो जाना था हमारा तो उदर नुक्सान हो जाना था इसलिए बाइब में लिखा ना मलाक्की की पुस्तक में कि जब कोई शेद वाली थैली में डालता है हां तो क्या होता है इन्होंने शेद वाली थैली कौंसी थैली में डाला है समझ आरी है और उसकी परमेश्य क्या दे गाए नहीं हाँ आप सुन रहे हो क्योंकि जब कोई ऐसे इंसान अपने हिर्दे को खोलता है तो उसे धिन बदिन दिन बदिन क्या करता जाता है यह नहीं है कि यह गरीब एक लाग का करजे उतार दिया है आने वाले दिनों में आपको लाखों से खुदवन ब्लेस करेगा लाखों से बस ऐसे बने रहना खुदा से अच्छे मन से क्योंकि जो खुदा की हजूरी में जो उसका वचन पूरा करता वो गरीब नहीं है सच्छी में कहता है जो खुदा का बच्चन पूरा करता है खुदां के लिए कुछ करता है वो गरीब नहीं है घरीब है वो जो अपनी बुद्धी से सोचता है कि भोलो किया है वो गरीब है और जो दिल रखता है उन्हें परमेशा स्वरक से देता है तारिक करो जोर से जोर मेरे चार शुफेरे करदा दूर गनेरे, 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 मुछियां ते तान दाए, तान दाए, तान दाए, तान दाए, हर बेले यसु मेरे नाल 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 दा, मेर दिल दाहाल पजान दाए ओके ओके गॉडब्यास सूपरमेश आपको बहुत बार के देज़ क्या बात है क्या नाम क्या है इसका पत्रस पत्रस है पत्रस पहले भी आया है क्यों जी पत्रसी बजाओ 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 फिर सुनते हैं गवाई लादे डगा टोलते यारा अज मैं जशन मनोना पारा लादे डगा टोलते यारा अज मैं जशन मनोना पारा लादे डगा टोलते यारा अज मैं जशन मनोना पारा लादे डगा टोलते यारा अज मैं जशन मनोना पारा के अज मेरे यसुने ओना चेड कोई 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 चेड रुपिश्यों तुझे बड़ी पतरस बस बरकत दे जोगा है झार तो ठीक है इनकी गवाही सुनते बैच जो अराम से बैच जो चुछ सुनते इनकी गवाही प्र ले जब साइड पर आजाओ सोरे थी कहीं तो ठीक है स्टाट कर ऑपहले गवाही सुनते हैं क्योंकि यह डोल क तो बड़ी खुशी की बात होती है हा किसी को जादा खुदा मन्य ब्लेस किया होता है हमेग थीक है बताओ हालेलोईया तो जिस्स्टर का नाम आमन है और शे मोदल गाँ के रहने वाले और सिस्ट्रे की यह हस्बेंड की गवाही है पहला मोन की फिको देखेंगे और इनके husband है और इनकी गवाही जे बतारे के तेन सालों के थे इनके husband जो है वो मलेशिया में job कर रहे थे और जे बतारे के जब वो इंडिया वापस आए तो जे बतारे के lockdown हो गया था और जिसके कारण जे जहां नहीं पाए तो जो इनके husband का driving license था तो इसकी जो date थी वो खतम होगी तो जे बतारे के जैसे इन्होंने नियू कराने के लिए दिया तो बाद में जो passport की date थी वो भी खतम होगी तो फिर जे sister ने personal meeting की प्रभू के दांस के साथ जैसे जे meeting के लिए तो परमेश्र के दांस ने इनको उत्साहिद किया तो जो इनके husband का driving license था वो भी बन गया और जो इनके passport थी अभी उसमें problem आगी थी क्योंकि जो इन्होंने apply किया था तो उसमें allocation की problem आगी थी तो फिर इन इनके husband का passport बन गया तो जैसे passport भी आ गया और फिर इनके husband थाई जुलाई को बहरीन चले गए और इनकी बहुत चाहत थी और परमेश्र ने अभी इनके husband बहरीन में है तो जब इनके husband वहां बहरीन में पहुंच गे तो वहां पर है इनके husband का जो international driving license था वो बहुत जरूरी थ पर वो अभी बना नहीं था क्योंकि उससे पहले इन्होंने बताए कि उनका CPR कार्ड बनना बहुत जरूरी था जैसे हमारे इंडिया का अधार कार्ड होता है बहुत जरूरी होता है वहां पर CPR कार्ड है और जैसे इन्होंने बताए कि वह जब apply किया तो उसके address में problem आगी औ इनको साहित किया गया कि अगर permission ने अपके जिव में इतने कामों को किया है तो जी कुछ भी नहीं है तो जी विश्वांस करो दनेवाद करो पर मेंश कर चुके और जैसे बता रहे है पिरनोंने दनेवाद दिया तो जो इनका जो इनकेस्बेंट का CPR कार्ड था वो भी बन ग जैसे हमारी इदर इंडिया में बैंक के बैंक अकाउंट का हम बैंक अंकाउट बनाते हैं वहां पर भी इनका कार्ड बना था और जिव बतारी कि वह भी एक मीना हो गया था इन्नोंने अपलाई किया था पर वह भी नहीं बन रहा था उस भी उसमें भी प्रॉब्लम आगी थी और फिर यह काफी परेशान रोगे फिर इन्होंने प्रेयटावर में कॉल की इनको और भी टीच किया गया और जिव विश्वांस किया नहीं धन्यवाद किया तो परमेशन ने बैंक अकाउंट कार्ड से भी इनको यह सब्लेट को ब्लेस किया अभी हम उस पिक को भी दे जब इन्होंने इसके लिए भी डाकूमेंस अफ्लाई किय 되면 उस में प्रणा गई तो जिसके कान उस्पन को फिर से बहरी एंस वापस इंडिया आना पड़ा जब Benya अब पर वापस आये फिर इनोंने वो डाकुमेंट किये तो जे सिस्टर ये सिस्टर ने बताया कि जे आठ बना दिया जब जे सिस्टर 7 अगस्त की मीटिंग को इनोंने अटेंड किया था और जब प्रभुके दांस के दोरा इनको ब्लैसिंग वर्ड मिला था कि परमेश्ण आपको इंटरनेशनल ड्राइविंग लाइसंस के साथ भी ब्लैस कर जुके तो पहले हम इस वी क्लिप को देखेंगे कि अच्छा आप मेरे मुझे सुनना जाते हो कि इंटरनेशनल भी हां अच्छा मेरे मुझे सुनना जाते हैं कि अच्छा मेरे बोलने से इंटरनेशनल है नहीं करना जो हमारे प्रभू के टीचिंग एना जो खुदामंद नहीं हमें कहा है कि राई के दाने जितना भी अगर आपको इंटरनेशनल उस्वचन के साथ ब्लेस करता हूं कि खुदामंद आपकी इस घठी को भी इस चाहत को भ कि खुदामंद इंटरनेशनल यॉचा आपकि नहीं है कि कुछ बाखने के विश्छास करना मुदा वं के साथ आपको शवाध कि नहीं है आप यह अड़क दीक्ट अचिम्स आपक्सष्ट इस इस रजाद की आपक अज़वारें से यह अश्य है तो बिस एभू आधमभर को फिर से टिकटोई और जी अन्हों ने पर मिश्र का कि प्रातन की की पर निश्चर जब इंडिया वापस आई थे तो वह भी पैसे आपके आपके दान्स के दूआरा पर में विश्वांस करते हैं ओर तो यहां किकिए कोई प्रॉबलम नियागी और आप इस द्राइविंग लाइसंस के साथ ब्लेस कर चुके हो तो जैसे इनके बंगे तो पर मिश्यो ने तो आज इंटरनेशनल ड्राइविंग लाइसंस के साथ भी ब्लेस कर दिया अब यह मुस्पिक को देखेंगे तो इनकी बहु चाहती बहु जदा प्रॉब्लम आई पर जो विश्वास में बने तो आज इस खुशी के साथ डोल के साथ अपने इस कवाही के साथ आए इनकी बहु चाहती और इस कवाही के लिए पर मेश्य का दनेवाद करते हम सब तारीफ करेंगे लिग्रिशिया चोर से पढ़ेता हम पांए अप 우리가 डिल क्यों फिचिण के आ घुर याया दिले चुछिया दिया पर अदिर आय हम आया कैं पर चाह पर यह त्याह दरत है एप बात नहीं है? सुनों, सुनों, यह खुशी के क्या है? समझ आज हाई है? तो आप अपने विशांस में डिड़ विशांस में बने रहेंगे बने रहें के परमेशन जिस पर में शांस करती वो मुझे शिर्मिंदा उल्चने बहुत आई मुश्कल बहुत आई यह नहीं है कि उल्चने नहीं आई एक चीज होती दूसरे का बंगा दूसरी है तो थी सुनो द्यान से सुन जना इनकी गवाही का मेन में अपको फिर से समझाता हूं क्या ट्विस्ट है क्या मोड है क्योंकि जब लॉक्ड़न हुआ पिछले दिनों में तो इनके पती पहले कह हुआ थी पहरीन में थी मृलेशीय गए मलेशिया तो वापस आगे जब वापस आय और Țैंस पासबॉट की डेठ ती इसосто तो वह बन गया तो भी बन गया अपका विशांस ना कि मैंने पगड़ लिया और हो जाएगा इसी तरह से इशुमसी के पांस आते थे लो क्योंकि सारा कुछ हमारे विशांस बन निर्बर करता है कि समझारी है कि अजब वो हो गया तो फिर जब पांसपोर्ट बन गया तो वो चले के वहां पी तो वहां पी क्या प्रोबल्म आगी अपड़ा लाइसंस ही ना इडिया दा तो ओक देवी मतलब बड़ा पेक बना के लिए है भी बोल्दा है नॉर्मल नहीं बोल्दा फिर अनो जरूरी है उनके लिए औसके अगर वह ना हो तो चाहते हैं तो फर मिशनी उसका भी लो और फिर बैंक तो फिर जो बैंक अगांट जरूरी और उसका भी प्रोब्लम आगी खुदा ने वो भी हल किया उल्चने बहुत आई बोलो क्या है उल्चने बहुत आई जी जो C.P.R. कांट बोरे हो जैसे इस ने बताया बच्ची ने के अधार काट के जैसे इसका थोड़ा सा बता हो मुझे SeptC lamband q आजाना है जरेस गलत हुंद已经न नहीं बनके आजाता है रो द्रेस गलता współסाव है यह प्रॉल्म भी आरही थी कि देखलो मेंg मनफरी दाना एबशा किया मनफरी खाः सबस्क्राकए टो सुनू तो परमेश्व मरा कौन यह अमरा परमेश्व वो 하기 है जो अपने लोगों के लिए चेतान ख़र्ण को बह पानी नुकालता और सुमंदर को भी दो वाग कर देता क्या अब कर देता वह लो चिटान से भी पानी निकाता और सुमंदर को भी धोबा कसा है मुश्किलें चाहें कितनी भी हो उस परमिश्य के लिए कोई भी बड़ी कोई भी प्रॉब्लम उसके लिए बड़ी नहीं है बस हमें उसके साथ बनना है बोलो क्या है अपना मन बड़ी शांस होता है तो परमेश्य उसे भाई भी में लिखा लच्छी चर्मेंदा नहीं होने रहता है एक गाल पापई में हूल क्या चौनिया साथ रीक अट्वा मिना दो यार भाई एक वाज गे पंद्रा मेंट तुश क्या ही क्या है क्या ही जो मंगना मंगो परमेश्य द्यावान या जदो मेते प्रोब्लम ओंदी में हो ही गाल इसलिए इसलिए श्रमसीने क्यों का बुद्धी मान जो मनुष है अपना घर कहां पे बनाता है देखो इनोंने यह अपनी क्या हाथ को क्यों देख रहें आप यह लिगकर लेकर आये पूरा इनोने इनोने सबकुछ नोट करके रखाएं अपने परेशान है कोई नहीं साथे चार्दा टैम ही तरीक पैला मिनना दोयार बाइमान परी तांदी की गालो इता लू मैं क्या दिरी में को पैसा नहीं होगा मेरा दान पॉन जो के है नहीं है तो कितना को समझा रही है कितों को समझा रही है कि मारा परमेश्य सच्छा है हाँ जब कोई इनसान शरीर में आजाता है शरीर में तो वो मन खराब करता है पर जो कोई ध्रडव शांस से रहता है जैसे दाउद कहता है मैं यहावा के पास गया उसने मेरी सुनली वो कहता है जितनों नहीं उसके ओर द आपके पती ब्लेस हैं सब कुछ अच्छा है अगर कैनेडा का इंटरनेशनल क्या चाहिए लाइसेंस चाहिए आपको तो परमेश्य के लिए कौंसी कोई बड़ी बात है हाँ कि पुरी दुनिया किसने बनाई है ठीक है बस खुदा के लिए अच्छा मन रखना उसको अपने जीवन का पहला स्थान देना उसका वादाय में प्रिथ्वी की सब जातियों से तुम्हें क्या कर दोंगा उचा कर दोंगा तो यह बड़ी गवाई थी बहुत उल्चने आई बहुत प्रोब्लम आई यह बने रहे और सबसे परमेशने बाह निगाला और आजाद के सामने है पूरी थाना ब्लहसने तारीव करो ना आच रखा दुनिया थे ना आच रखा दुनिया थे तिना आच रखा लिहन आए थे थे दो कुछ से शुन ना test मैं यह सूब लेड़ाए है अमें बताओ बताओ और भी इनके गवाई या तो सेकेंड गवाई जे सिस्ट्री की जे बता रहे कि इनकी मैरिस से पहले और जो इनकी मैरिस होगी तो इनको पीरेट्स की बहुत ज़ादा प्रॉब्लम देज बता रहे कभी तेन मीने बाद कभी श और ये सिस्ट्र बता रहे कि जब जे सिस्ट्र दस फर्वरी 2022 के मीटिंग को इन्होंने अटेंट किया और जब प्रभु के दांस दुख्यों बीमारों के लिए प्रादना कर रहे थे तो इन्होंने प्रमिश्र के दांस के दुवारा ही लिंक वोर्ट से जिनके बंद पीड कि आप एलम इस वीडियो क्लिप को देखेंगे अगा तो बंग पीट खुल जाएं इसके नम से वह नॉर्मल ओचाई वह नॉर्मल ओचाई वह नॉर्मल ओचाई जबतारे हर मंते ने बिना मैडसन से जो पीरियोड से सही तरह से आरे इस प्रॉब्लम से पर्मेशन को पूरी तरह से अज़ाद किया इस को वही के लिए जिदनेवाद करते हम सब तारीफ करेंगे कि लिए तनवाद करांगा मैं यह जो गुवाही आपकी अब कितने समय के बाद दे रहे हो पापाजी पहला तु नेगवाई जती ही ना पोत्नो मिन थोड़ा तो तुनो तो देखो जब हम डॉक्टर के पाह जाते हैं तो उसको अगर हम बताते हैं तो खुदावन हमारा इसु डॉक्ट्टरों का तो अगर वो हमें चंगा कर रहे है तो हमें अगर हम नहीं बताएंगे तो जो औरों की प्रोब्लम है वो कैसे बिर सफैयोगी एक साल थक अपनी इस चीज के लिए वेटिए अब एक साल बार यह गवाई दे रहे हो यह एक सालबार दे रहा है पापाजी मैं एक मेहना चुन तक है को एक साल तक है प्रओब्लम के लिए वेट कि क कि मैं चूब्किन क्यों होता था अगर दो महिने तहो करका अगर एक महिना सचुन इन अगया? मेडिसन भी खाते थे फिर आते थे फिर उन्होंने जब इस वर्ड को रस्षिव किया मेरे मुझसे जो खुदा ने दिया फिर अपनी एक साल तक अच्छे से चेक किया पूरी तसली से एक साल हो गया पूरा तसली से करके आएं वही यह शोटी गवाई नहीं है पर मारा परमिश्र कौन है समझा रही है जितनों की किसी को लग रहा है मेरी कोई प्रॉबलम है खुदावन इस गवाही से तसली से उनको भी आजाद कर चुका है एक सिवकरो इन नम अप छैसस मै निगा रहे सिवकरो और टारीफ करो जोर से जोर से घोसी आछी इमन निच बताो और थर्ट कवाही इनके बच्छों की है जब ऩारिगे इनके सुखे बेटे को सात चनवरी को और की बेटी को नौ जरुवी को बहुं जादा दोनों बच्चों को फीवर की प्रॉब्लम थी और जे बतारे के नोने मैट्स ने भी दिपर फिर भी कोई फरक नी बढ़ रहा था और जे बतारे जैसे नोने प्रेयर टावर में कॉल की इनके लिए प्रेयर के गी अजे विश्वा जो पड़ के दूखांचों वने खोड बुनाया है और थर्ड कवाई जे शिस्टर की यह जबतारे की 19 जनवरी को इनकी दाड़ में बहुत अदर थी जिकाना भी निका सकते थे और जिसके काँजी काफी परेशान थे और जैसे इनने फिर प्रेयर टावर में कॉल की इनके प्रेयर इनको वर्चन से उत्साहिट किया गया तो जो पतारे उस देनी प्रभू की क्रेशने शुआ और दुस्दार की दर्श से भी परमेशने पूरी तरह से अजाद कर लिया इन सब गुमाहियों के लिए परमेशने का बहुत ही धन्यवाद करते हैं और हम सब तारीफ कर कर भेई खुदावन दे इतने काम किये हैं किसी की खुशी हमारी खुशी है अज मेरे यसूने आओना छेड कोई छेड कोई गीत खोदा वंद दा आज में पंगेडा पोणा छेड कोई गीत खोदा वंद दा आज में पंगेडा पोणा छेड कोई छेड कोई छेड कोई गीत खोदा वंद दा आज में पंगेडा पोणा जेड़ कोई गीत खुदा बंददा अज मैं पंगड़ा पॉना जोर से बोलो हालिलूया किते लोग शास करते हैं हम भी इसी रिती से खुदा के भवन में डोल के साथ आदर के साथ बड़ी ब्लेसिंग की बड़े शुटकारे की गवाईयां हम दे चुके हैं कि भोलो किया हैं करते वयिषांस थिवाद भे भी से खुदा कर चुका हैं इसी रीतीं से हम भी अपने कौ़वाही दे चुके हैं को कि बोप ठाक बातनी करने-वाला परमिशन करते वयिषांस दो आज की गुमाईयों के दरह परमेश आपको बहुत सब को ब्लेस कर जुगा है in the name of Jesus और तारीफ करो पहले जोर से जोर से जोर पहले हमें ओके झाल झाल हमें आलेलुया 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 झाल, नाल, नाल, ओ, भी आल, ओ, प्यान, झाटा लूडुया हो या रहमता ये सूजी तेरिया हो या रहमता ये सूजी तेरिया मुक गयाने सजावा मेरिया मुक गयाने सजावा मेरिया खरीया गयाने खरीया हो ये सब जना थारी भी विजा के पूरे जोज नगव अपने मन नु ध्रिण कर दिए हुए और पविट्रात्म ढर्न पार दिए हुए कहये खुदानु मेरे नाड़े मिलके तारीम जो जो देह की कहने हुए रह्मता यासुजी तेरिया हुए रह्मता यासुजी तेर्या हो या रहमता ये सूजी तेरिया मुक गयाने सजावा मेरिया मुक गयाने सजावा मेरिया हो या रहमता रहमता ये सूजी तेरिया हो या रहमता ये सूजी तेरिया हो या रहमता ये सूजी तेरिया मुक गयाने सजावा मेरिया मुक गयाने सजावा मेरिया हो या रहमता ये सूजी तेरिया हो ये रहमता ये सूजी तेरिया हो ये सूजी तेरिया मुक गयाने सजावा मेरिया मुक गयाने सजावा मेरिया हो ये सूजी तेरिया मुक गयाने सजावा मेरिया मुक गयाने सजावा मेरिया किरिया हो ये तेरिया तुट गए सब बंधनी मेरे तुट गए सब बंधनी मेरे हथ तेरा यक्सू सिरिते मेरे तुट गए सब बंधनी मेरे हथ तेरा यक्सू सिरिते मेरे माफ की दिया खतावा मेरे माफ की दिया खतावा मेरे या माफ की दिया खतावा मेरे या मुच्ट गया ने सजावा मेरे या मुच्ट गया ने सजावा मेरे या मुख घंयाने सजावा मेरिया लुष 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 झाल लोमियोच लिखिया ना हुत्म सेजादा, मिलिया यसुदे कोलो जीवन सेजादा लोमियोच लिखिया ना हुत्म सेजादा, मिलिया यसुदे कोलो जीवन सेजादा लोमियोच लिखिया ना हुत्म सेजादा लोमियोच लिखिया ना हुत्म सेजादा लोमियोच लिखिया ना हुत्म सेजादा लोमियोच लोमियोच लिखिया ना करता इस विश्वाज नाल मेरे नाल मिलके कहिए पार है ठाद प्यानू यसुजी बनो दाए ना डरते नूओ हमेशा ही उठाउ दाए ना डरते नूओ हमेशा ही उठाउ दाए सदा करदाओ फिकरा में तेरिया सदा करदाओ फिकरा में तेरिया मुद्धियाने सजावा मेरिया मुद्धियाने सजावा मेरिया ओ हो या रह्मता ये सूजी तेरिया मुद्धियाने सजावा मेरिया मुद्धियाने सजावा मेरिया मुद्धियाने सजावा मेरिया मुद्धियाने सजावा मेरिया लूपाह villas लूपम हर वेड़ में मा तेरी का राघंगा में गयाके तेरी यह कदाखे डरी चांगे कैस्ट अ सुद्धिया कुशिया आजिक ने जर खूशने तोनों हट थीपर करके अज जिसे जिन्दाना गुणाई बेरी है मेरे नाल में के सब जर गई है हर बेल में मा तेरी का रांगा में गाके देवा गद्वाही तरी थाठ बात जाके माच गद्वाए मत रहा है मत रहा है तेरिया, हो या रहमता ये खूजी तेरिया, मुक भियाने सजावा मेरिया हो या रहमता, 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 हो या र हो या रह्मता यसु जी मेरिया मत दियाने सजावा मेरिया मत दियाने सजावा मेरिया मत दियाने सजावा मेरिया मत दियान'? मेरे येसु ये तू हुया रेम ता रेम ता हुया रेम ता रेम ता अपने भागल हुनाल येसु तनमन रंग दे मेरा अपने भागल हुनाल तनमन रंग दे वह रेम ता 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 रे मेर्या, मुक दियाने सजावा मेर्या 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 मुक दियाने सजावा मुक दियाने सजावा मुक दियाने सजावा मुक दियाने सजावा मिलिया ये सुदे कोड़ो जीवन सदादा गुरू है पाक मैंनू देंदाए दलेरिया गुरू है पाक मैंनू देंदाए दलेरिया मुक दियाने सजावा मेर्या मुक दियाने सजावा मेर्या हो यारे हो यारे मता ये सुदी तेरिया हो यारे मता ये सुदी तेरिया मुक दियाने सजावा मेर्या हो मुक दियाने सजावा मेर्या हाले हालेलुय हालेलुय हाले हाले इस आप आप चुबद्ध चोड़ से उसको दबंद के लिए स्टेवर्ट के लिए किते नोगतियान है क्योंकि बाइबल कहती है कि मेरी पर्चा जो है मेरे लोग है जो मेरे पांस आते हैं जो मुस परिशांस करते हैं कहीं पर नहीं लिखा कि शेतान उनके जीवन को क्या कर रहा है कहीं पर नहीं लिखा बाइबल में शेतान उनके जीवन को बरबाद कर रहा है लिखा मेरी पर्जा मेरी लोग घ्यान होने से क्या हो रहे है कि उनको मेरे मेरे मेरा घ्यान उनके पास नहीं है वो मेरी घ्यान को समझते नहीं है कि मैं इसने कहता हूँ मेरी बाग को मानते नीसमलती इसलिए मेरी परजा क्या हो रहे नाश हो रहे और उसकी चाहत है बोलो क्या है परमेशे की परमेशे की चाहत है कि सब मुनुष बचाये जाए और सत्ते को जाने इश्यमसी ने कहा सत्ते को जान सत्ते तुम्हें क्या करेगा क्या करेगा तुम्हें आजाद करेगा तुम्हें शुटकारा देगा शुटकारा एक ही चीज का नहीं है शुटकार लुक्य है अलेगा इकल्प्रोलम में हर चीज़ कि हां को बिमारी के कारण है को किसी के कारण है कुछी काध धन्य उसकी और प्रॉब्लम में तो कुछ न कुछ पर सत्य क्या करता है कि आजाद करता है अमे इसका थब डिख्म एसका थब में पर means UH यह देखो, आज का जो विश्या है, वो यह है कि उधार की महा सामर्थ को समझें, बोलो क्या है? उधार की महा सामर्थ को समझें और पाएं सब दुखों से शुटका रहा है, यह उधार क्या है? कितों को पता। पंजाबी के बायवल ने उसे मुकती शब्द दिखा, हुआ वों क्या है? मुक्थी शब्द है! तो आस हम समझेंगे और मेरा विश्यास है, जितने लोग आस के पाण को समझेंगे जैसे एजरा, एक शाष्त्री के लिखा ही था, मुस्सा की दिविवस्ती जब इस्रेलियों को वो सुनाने लगा जब इस्रेलियों ने उन वच्छनों को जो मुस्सा के दरह परमिशने मिवस्ता दी थी जब सुने तो लिखा वो सुनकर रोने लगे जो आपके बच्चे पीड़ी आगे आगे जाती है ना पीड़ी आज आप सुनरे आगे वाली पीड़ी जाएं ते दूसरी प्रतीस नी क्योंकि उनकी पीड़े वाले लोगों ने जो परमेशन अपने दास मुसा को जब वच्चन दिये ववस्ता दी तो उनमें बड़ी उनकी लाब की बाते थी क्या थी बोलो लाब की बाते थी लाब की पर उनुने इतना ध्यान नहीं दिया समचा नहीं वैसे चले नहीं कुछ में नहीं किया जब आगे वाली पीडी ने उन वच्चनों को सुना जब एजना एक शास्त्री की लिखा रही था लब लिगा उचे मचान पर वो चड़कर पर कि हमारे बाप दादों ने परमिश्य जो इतना सामर्थी इतना ताकतवार है जो अपनी भूझा से अपने बल से जो मिश्य की गुलामी से निकाल आया जितने जिसने इतने बड़े-बड़े चमतकार किये हमारे बाप दादों ने क्यों नहीं परमिश्य की उसाग्या को मान क्यों नहीं वैसे चले जो प्रमेशन नहीं चलने के लिए कहा तो वो उन बातों को सुनकर रोने लेकर आज भी ऐसा ही है है हाँ है कुछ लोगों के जीवन में आस भी आसा ही है पर अपने हाथों को उठाओ आज के पाठ को मैं शास करता हूं खुदवन आपके बुद्धी को आपके हिर्दे को आपके मन को खोले अपने आथों को उठाओ आज के वचन के लिए मांगो खुदा से के परमेशन आज इतना वचन में सुनू मेरी बुद्धी और समस में आए मेरी बुद्धी और समस में आए कोई अंदकार की शक्तियां मे हिर दने वात करो और मांगो मांगो की आज है आज का बच्रम को अधिक कने बुद्ध्यों और समय में आई है जक्रम मांगों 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 हुझ यृङ हम ती पीस करसी हमिन नष्ट वने twitter भलक्न बचाद लिए वचन में निखा कौनवनめて अपने नाम को भी अपने नाम से भी ज्यादा मेहत अपने वचन को दिया है एक न मेरी और हिव पुद्धि और समस में आए और कोई अंधकार की शक्तिन Tyler मेरे चीवन से ही प्रभूत तेरे चीवत वचनों कोकिराना पाई डांटो, संदकार की शक्ति को, हर आंध उस आलत खी आत्मा को, सुस्ति के आत्मा को जो आपको नेन, सुनते सुनते जिन लोगों को नेन दाती है समस नहीं आती वचन को सुंते सुंते जो चिनते श्तान वचन चुराता आज डांटो षितान को उस आलस की आत्मा को Nилоay देने वाली आत्मा को ढंटो यह मसी के नाम से जांटो तांटो वोगे मेरा विश्रास से आज कुदबन ऐसके वॉर्ट के दर आपको बड़ा ब्लेस करने बाने ये श्यमसी के नाम से येस खुदबन मैं श्हास करता हूँ आसके वॉर्ट के दर एंकी आप में काकिया खोल चुकी हो ये श्यमसी के नाम से एमें एप चो अपनी जगे पर सब और जो लोक बुद्धीमान हैं, जैसे अबिडियेत भवाई सुनी यृष्षimas मेरी भाद ध्याद से सोन पर बुद्धिमान वेक्ति हर बात को व। उननी मेरे पुत्तर मेरी तालिम को नहीं बुहना मेरे बच्चनों को अपने हिर रुपी पटियों पर लेकिए है हमें कित्वों को समझ आदे है और मैं हमेशे एक चीज कहता हूं कि जो लोग पढ़ना जानते हैं बहलो क्या है कि मैं जानते हैं वह पढ़ना शुरू जाओ कि मैं सची गह रहा हूं जो अन्पाड़ है वह भी वह टुशन रख लो वह पढ़ना शुरू कर दो कोई बात मी कि हमारे जो मदर हैं वो पड़े नहीं थे जो मेरी सिस्टर थी उन्होंने उसे जब हम पैदा हुए जो मेरी सिस्टर है मिन से बढ़ी उन्होंने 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 पढ़ना सीखाया है किस ओंवर में कि सब कुछ हो सकता है अगर आप चाहों तो सब कुछ हो सकता है जब दिल मन होता है किसी चीज़ के लिए जब दिल होता है मन होता है इसलिए अगर आप पढ़ना जानते हो अगर आपके पास बाइबल आपके पास नहीं है डेरी पेन आपके पास नहीं ही तो मैं कहता हूं कोई फैदा निया है क्योंकि इतनी कीमती चीज़िए जो खुदा-मन देता आपके लाब के लिए इनिका मौ तो चिक्षा इस लिए देता है तुमारे लाब के लिए देता है क्या देता है जलो सबसे पहले स्वच्छन को देखते हैं फिर हम इस विशे को शुरू करेंगे निकालो जिशाया की पुस्तर इसका हड़ताली निकालो 48 हड़ताली अध्याई इसकी स्तारां से पढ़ेंगे यहावा जो तेरा शुडाने वाला और इस्राइल का पवित्र है वैं यूं कहता है मैं ही तेरा परमेश्य यहावा हूँ जो तुझे तेरे लाब के लिए शिक्षा देता हूँ और जिस मारग से तुझे जाना है उसी मरग पर तुझे लेज चलता हूँ बना होता तुने मेरी आखियों को ध्यान से सुना होता तब तेरी शान्ती नधी के समान और तेरा धरम समुंदर की लेहरों के समान होता धरम मतलव सुचियाई गोलो क्या है लिखा यहावा जो तेरा शुडाने वाला इस्राइल का पवित्र वैयूं कहता है कि मैं ही तेरा परमेश्य यहावा हूँ जो तेरे लाब के लिए तुझे शिक्षा देता है कौन देता है तब के लाग के लिए शिक्षा कौन देता है वह सरुष्षक्ति और जो लोग बुद्धी माने इशुमसी ने कहां वो मेरी बातों को सुनते हैं हां और पूरा करते हैं वो अपना घर कहां पर बनाते हैं चटान पर हमें तो हम निकालेंगे हम सबसे पहले निकालेंगे ब्राणियों की पुष्टक उसका दो अध्याई निकालो दो की एक से पढ़ेंगे यहां पर लिखा इस करन चाहिए कि हम उन बातों पर हमने सुनी है और भी मन लगाएं ऐसा नहों के बहे कर उनसे दोर चले जाएं क्योंकि जो वचल स्वरुक दूतों के दोरा कहा गया था जब वेस्तिर रहा और हर एक प्राद और आख्या नाम माने का ठीक ठीक बदला मिला तो हम लोग ऐसे बड़े उधार के उधार से निश्चत रहकर कैसे बज सकते हैं जिसके चर्चा पहले पहल प्रभू के द्वारा हुई और सुनने वाले के द्वारा हमें इसका निश्चे हुआ और साथ ही परमेश्र भी अपने इश्चा के अनुसार चिन्नों और अदुबूत कामों और नाना परिकार के सामत के कामों और पवित्रात्मा के वरदानों के बाटनी के द्वारा इसके गवाही देता है आमें सुनों ध्यान से कि इसका मुद्पल है कि परमेश्य का वच्छन हमें कहता है कि इस कारण चाहिए कि हम उन बातों को जो सुनी है और भी मन लगाए शुरू में बोलो क्या है इस शुरू में भुशक्त्रों के दोरा नभीयों के दोरा परमेश्य ने बहुश्वानी की हां बोलो क्या की बहुश कि पुलो क्या कि उसकी बहुष्वानी की पुलो क्या कि है बहुष्वानी की यसे मर्यम के बाद जब एक धूत आया स्वरग दूत आया उसने का आनन्द और जय तेरी ओं तुए को पुत्तर जनेंगी उसका नाम क्या रखना येशु रखना वो उस मुवास को सुनकर डर गई तो उसने करा धर नहीं भैभीत नहीं हो परमेश्य की किरपा दृष्टित उस पर हुई है कि तू एक पुत्तर को जनेंगे और उसका नाम येशु रखना वो पूरी दुनिया के लिए क्या होगा उधार का क्या होगा इसलिए अगर आप प्रिर्तों की पुस्तर उसकी चार की बारा पंजाबी में रिसुल्ना दे करता है लिखा है इस कांश के नीचे और पूरी प्रित्वी के मनुश्यों में कोई दूसरा नाम नहीं दिया गया जिससे तुम क्या हो उधार पा सकते हो जिससे तुम बचाए जा सकते हो एकी ना येशु जिसमें आज आज आप चुनेंगे इसलिए हम और भी मन लगाए ऐसा नहों बहकर उनसे धूर चले जाए हाँ अब येशु के पास आयो आप बोलो आप सोचों ओ मेरी परमिश्य क्यों नहीं सुनदा मेरा काम क्यों नहीं हो रहा आप संसार में आप हाँ आप तो वहां पर जाते हो आप तो कहते हैं वहां पर ये होता है वह होता है यह होता है कि शुमसी नहीं कहां मेरे कारण लोग तुमसे बैर रखेंगे क्योंकि तुमसे पहले उन्होंने मुझसे भी बैर रखा जब आप मसी में आ जाते हो तो लोग बहुत कुछ कुछ हalter इभर संसार में थे लोग वहीं लोग जो आज आप कहते हैं आप शर्चारय को उध्र जा आपका काम क्यों नहीं रोता है वहीं लोग में लुध आता है स negativity को इसे परें हां परमेशा करेगा जलो पने जो कर्म ह superstition ह hé चल्क्व नहией ओभड़ का दाया है है जोड्यक टक्धिक अजियो यह उमेरियो है इसे बोलते न है जल कोई ना प्रभु करेगा पर मेशถे के पांकर अंदेर में अंदेर नहीं एं यां अंदेर भी ऐसे करते इसे कर जो दोर्शक गर में एप टेर हैं अंदेर नहीं है की ड़ी अवह करेंगी आप मसी मे आगे तो लोग आपको बोलें गे आपका मन भी आपको दोष नहीं का इसी लिए गंश पर बाइबल कैते हैं एसा हम उनरों बहेकर उनसे दूर चले जाए हां बोलो क्या है उनसे धूर चले जाए क्यूंकि जो बच्चन सूर्ग दूतों के दौरा कहा गया था जब इस्थिर रहा और हर एक अप्राद और आख्या ना माने का ठीक ठीक बदला मिला बोलो क्या बिला उनको ठीक ठीक बदला मिला ना क्योंकि शुमसी को आए हुए दो हजार साल से भी उपर होगी कि इसलिए अब नोट करते जाओ फर्स्ट कुरंतियों एक एठारा में लिखा क्रूस की कथा सलीब की कहानी लिखा नाश होने वाले के लिए एक मुरुखता है पर हम उधार पाने वालों के लिए क्या है बोलो लिखा परमेशक की सामर्थ है शक्ति है कि वोलो कि हैं हम अधार पाने वालों के लिए परमेश्य की वो एक सामर्द एक शक्ति है इसलिए आसका जे विशा है कि अधार की महा सामर्द को समझें और पाएं सब दुखों से शुटकार इसलिए कि परमेश्य यहां मेरी पर्जा को मेरे धुपक्रद के ओंनी कि समस्नी हो P है समस्नाहि आधी तो खुदाबवननिया जिसको जिसके पास बुद्धीन वो मुझसे मांगे जो बिना उलाने हें अन्net को दे सकता अगर आपको वच्छन की सामस नहीं आरी जब मैं नया नया तो मैं इस चाहे में बेशक पड़ा हूं मैं इस बाइबल कि नॉलस में इसकी जानकरी में मैं जीरो था मुझे कुछ भी नहीं पता था कुछ भी आई यहां पर हमने यूथ मीटिंग रखी है ना बनी बच्चों की कि आतो यहां पे कर दूसला के आट साल के बच्चे पूरी बाइबल की पुस्ट के बता रहें जब मैं आया था है को लोगया हम जब मैं प्रबू में आया था को मेरीocal शेल थीच जब शाल की यह मेरा अगपय में तब instead शादी हुई विशादी से पहले में तीन-चार महिने पहले में प्रभु में आया था कि अब खुदावन्द ने कि ऐसा अपना उथार मेरे उपर खोला ऐसी मुझे समस्थ दी ती कि भालो क्यागी कि मैं उन पर ध्यान लगाँ विशक चाहे मैं उस समय बलू इसमें इसको संमधने में जीरो था नौला मेरी पर मैं है ध्यान लगाने लगा संधिना मैं तो आंशा देख रहा हूं कि परमेशक आनू ग्रह को देख रहा हूं आज 8 साल के दस साल के बच्चे पूरी बाइबल की पुस्त के शुरू से लेकर परकाशे वाचिक बता रहेए अमने पिशले दिनों में यहां बें बच्चों का टेस्ट लिया था नदर कही लोगें अपने बच्चों को बेसते नहीं है आपनी चाहते हैं हमारे बच्चे किसके साथ चीह हैं हां चाहते हों किसके ग्यान को समझें इसलिए यह लिखा है कि जो वच्चन सुरक दूतों के दारा कहा गया जब वे स्थिर रहा तो हार एक पराद और आख्या नमने के ठीक ठीक बदला लिखा कि लिखा क्रूस की कथा नाश होने वालों के लिए मुर्खता है जो कहते कोई बात नहीं है सब आएं फिर क्या है वो भी आएं उन्होंने भी तो बलियां दी है वो भी तो हुए हां देखा क्रूस की कथा नाश होने वालों के लिए मूर्खता है पर हम उधार पाने वालों के लिए लिखा परमेश्य की सामर्त है इसलिए रुमियों 2014 में प॥ेरी पॉल कहता है मैं सुसमा पताने वहीं मैं किपा हुदी फिर जुनानी उधार के नमित लिखा परमेश्य की सामर में कि सामर्त 맏 कि सिंगी से नोद्धि ऊफुरिट तुनिया की डिए ईक गुड्नियों से कुड़ण उस्समाचार और नोगों के लिए आपर ये भेत की बात की पूरी थुनिया के लिए जब योसी वसी ही आए तो उससमी के लोगों में लोगो ने मीनि समझाओ पोलो कहा हैं उससमी के लोगों में नहीं समझा उसे उसने अपने बारे लिखी बातें बताई पर फिर भी उन्होंने अपने मन को कठोर कि उसकी एक नहीं समझी उसने कहा अगर मैं परमिश्य की और से नहीं हूं जी चिन चमत मार मैं करता हूं अगर मैं परमिश्य की और से नहीं हूं तो मैं कैसे कर सकता हू उसने बताया कि मैं किसकी और से स्वरक से आया हूँ, उस समय के लोगों ने तब भी उसकी नहीं सुने, इसलिए पकड़ कर उसे कहां पर लटका दिया, क्रूस पर, मैं क्रूस की कता, नाश होने वालों के लिए मुर्ख था है, पर हम उधार पाने वालों के लिए सामर्थ है, इसलिए, मैं सुसमा चार से लजाता नहीं, क्योंकि सबसे पहले यहुद्धी फिर जो ननी, उधार के नुमित परमेशक की सामर्थ है, हार एक के लिए, जो श्रांस करता, कि शो मेरे पापों के लिए मारा गया, गाडा गया, और तिसन मुर्दों में से, छी उठा, तो किस हम तो हर दिन नहीं नहीं गवाईयां देते हैं, अगर हम यहां पर एक एक बंदे को खड़ा करके, उसके जीवन की जनरी की जितनी गवाईयां अगर बताएं तो आप हरान हो जाओगे, यहां पर बैठे, को कि हम तो नहीं नहीं गवाईयां दे रहे हैं, पर एक बंदे को और एक-एको खड़ा करें सुबह से लेकि शाम तक भी लगे रहें तो भी नहीं इतने काम हुए है समझा रही है और लिखा यह उधार पाने वालों के लिए उसकी सामर्थ है इसलिए वो कहता है मैं लजाता नहीं मैं श्रमाता नहीं कौन श्रमाते हैं इसू समाचार के लिए और कितने लोग इसू समाचार को दूसरों को बताते हैं बताते हो के नहीं है दूसरों को भी बताते हो के नहीं बताते हैं दूसरों के लिए उभी प्रात्ना करते हो के नहीं करते हैं जब तुम ऐसा करोगे तो परमेश्य तुमारी त्विस्त्म उनलुदी संहेंगा इसलिए बाजये कहती अपसे अपने लिए उसके लिए जी ओ जो सबके लिए मराय और फिर चेह उठाए अब किसके लिए कौन आपके पापों के लिए अन। अगर वो नाम मरता तो आपको उधार मिलता आपको जीवन मिलता फिर जुकारा क्योंकि वो शुटकारा सिर्फ किसके में येशु में और किसी नाम में नहीं इसलिए कहता है काश के नीचे और पूरी प्रित्वी के मनुश्यों में कोई पर चर्म नहीं दिया जिससे तुम ओञेति ती हम ने इन ऑन detichts अने इज नहीं हम्ने वेलिबर न यह न आ लिए वा ले भी मरी युश्वर के पास नहीं वेनिगे मैं जुरु क्या है दुनिया के सब चीजह दूना सब शीजे हbachड चार ट ₫ हो कर लिए आंगे घिर खोरी Ό कि यहीं यहग पाने वालों के लिए जो शांस करते हैं उनके लिए सामर्थ है मसी में आजा मसी में कुछ भी मांगो कुछ भी कहो परमिशाब की सुनता है नहीं है तो प्रैक्टिकल करके देखो कि अज कुछ भी मसी के नाम से शांस से मांगो दिल से मांगो परमिशाब की सुनता है अगर आपने सच में शुमसी को अपना मुक्ती दाता माल लिया है दिल से उसे ग्रैन कर लिया है तो आपकी सुनता है ऐसाने के नहीं सुनता है पर आपने कभी प्रेक्टिकल किया है नहीं है आपको लगता है जैसे रुमियों 10 की आठ में लिखा है के वच्चन तेरे निकट ह तेरे मूँ में क्योंकि येशु भी एक वचन है बोलो येशु एक वचन है ये ये भी वचन है बोलो कहीं ये भी एक वचन है पर येशु भी एक वचन है उसे बोलते है लोगो वचन है कौनसा वचन हो लोगो वचन जो सरगदूत लेकर आया कहां से लेकर है उपर से आया उस वरकदूत ने क्या कहा कि जिब्राइल ने मर्यम को आनन्द और चैन थेरियों कि तू एक पुतर जनेगी क्योंकि परमेश्य की किरपा द्रिस्टी तेरे पार को ही है वो पूरी दुनिया के लिए क्या होगा क्या होगा पूरी दुनिया के लिए वो क्या होगा उथार का क्या ह होगा जिन्न होगा अमें इसलिए लिखा है इसलिए लिखा है विभ्राणियों बारां की फिर से हम पढ़ेंगे इसकी है चुबच्छन स्वर्ग दूतों के दारा कहां गया जब इस्थिर रहा राग हर एक अप्राद और आक्या नमाने का ठीक ठीक मतला मिला करेंगे तो हम लोग ऐसे बड़े उठार से निश्चत रह कर कैसे बस सकते जिसकी सथाफ पहले पर प्रभु के वरह यह यह सुन्य वालों के दारा हमें इसका निश्ची है सब सrom ना कम सुनते नहीं प्रूल ने को मैं यसको जो हो है में ओर दी यह को 53 तरविंजा नोट करो तो एक से लेकर तरविंजा की एक से लेकर शे तक नोट कर लो जहां पर जेसाया ने बहुश्वानी की ती येशमसी के बारे तो बहुश्वानी की थी आगर प्रेएटों की पुस्तक आठ था में पड़ो तो वहां पे खोजा नाम का व्यक्ति था तो मैं इस्वचन को भी आपको कि हम देखते हैं साथ में नोट कर लेना तो आठ की शबी से लेकर कि यह नोट करो आठ की प्रेर्टों मतलब रसुल्हां दे करता हूं आठ दी शबी से लेकर कि कि यह उन्तालीस तक पड़ो उन्तालीस तक नोट करो तो यहां पर एक खोजा नाम क्या व्यक्ति था जो जिशायां बविशक्ता के द्वारा इश्व मसीग की बहुश्वानी होई थी भूलो क्या था वो वो रत पर बैठा हुआ उस पुस्तक को पड़ रहा था और उस बांत को सीखने के लिए लिखा वो बड़ी धूर युरुशलम गया बोलो क्या गया युरुशलम में गया अगर हम 32 से पड़ें अगर हम थोड़ा सा उपर पड़ें 30 की तो फिल्पोस अठाई से पड़ते हैं वे अपने रत पर बैठा हुआ जिशाया बिख्षक्ता की पुस्तक पड़ता हुआ लोटा जा रहा था तब आत्मा ने फिल्पोस एका निकट जाकर इस रत के साथ हो ले फिल्पोस उनकी और धोड़ा और उसे जिशाया बिख्षक्ता की पुस्तक पड़ते हुए सुनार पूशा जो तू जो पड़ रहा है क्या उसे समस्ता भी है उसने का जब तक कोई मुझे ना समझाए तो मैं कैसे समझू यही बात है जो इबरानियों में अभी हमने पड़े कि जिसकी चर्चा पहली पहल प्रभू के द्वारा हाई और सुनने के दौरा सुनने वालों के दौरा हमें इसका निश्चे हुआ अब सुनों ध्यान से सुनों अब खोजा उस पुस्तक को जो घ्रिशमसी के बारे लिखा था वो पड़ तो रहा था पर उसे समस नहीं आरी थी लोलो क्या थी उसे समस नहीं आरी यह क्या लिखा है जब फिल्पुस में पूशा उस खोजा से जो तु पढ़ रहा है तुझे समस आ रही है उसने आगे से कहा कि 30 में लिखा उसने जब तक मुझे कोई ना समझाए मैं कैसे समझू और उसने फिल्पु से विंति की और चड़कर उसके साथ बैठ पवित्र शांस्तर का जवा अध्याई पढ़ रहा था वह यह था कि मैं बेड के समान वद्ध होने के लिए पचाया कि जैसा मेमने उन कतरने वालों के समान चुप चप रहता है वैसे ही उसने ही अपना मून खोला उसकी धींगता में उसका नियाई नहीं होने पाया उसके सब लोगों का वन्न कौन करेगा क्योंकि प्रित्वी में उसका प्रान उठा लिया जाएगा बोलो क्या है इस पर खोजे ने फिल्पुस से प खुला और इस शास्तर के अरम करके उसे शुकर सुसमाचार सुनाया मारग में चल्चे जलते किसी जल की जगे पहुंचे तब खोजे ने कहा देख यहां जल है अब मुझे बप्तिश्मा लेने में क्या रोग है कि जो बाते हैं यहां पर लिखा 32 में जो अथ्याई पढ़ तो भेड के समानवद्ध होने के लिए पहुचाया गया जैसा मेमन अपने उन कतने वालों के समने चूप चाप रहता है उसने अपने मूना खोला उसकी दीनता के समने उसका नयाई नहीं होने पाया उसके समय के लोगों का वर्नन कौन करे उसका प्रान प्रित्वी से उठा तो रही है क्योंकि ये बात येश्व मसी की थी जो तरविंजा अध्याई में जो जिशाया बविक्षक्ता ने येश्व मसी के बारी बविश्वानी की थी समझा रही है तो जब उसने इसे पढ़कर सारा समझाया कि ये कौन है ये शुमसी के बारी बताया तो जब उसे समस आगी बोलो क्या आगी जब समस उसे आगी तो उसने फिलपूस से विंती की यहां पे पानी है अब मुझे बप्तिश्मा लेने में क्या रोक है जो उसने समस लिया कौन है उथाद करता कौन है मुक्ती दाता कौन है जो हमारे पापों के लिए मारा गया है गाडा गया है कौन है हां जैसा मेमना अपने उन कतने वालों के सामने चुप चाप रहता है क्योंकि उसने सब कुछ जब पिल्ला तुसने राजे ने जब उसे इशुक को पकड़ा तो उसने पुछा बता मैं तुझे शोड़ दूगा कि उसने बताया ने वो चुप रहा है क्यों कि उसके विशे में लिखी बातें जो थी हमारे लिए वो पूरी हों बोलो क्या है एक बेत है मसी में चितने लोग आते हैं वो तब तक परेशान है जब तक इस सत्ते को अच्छे से नहीं समझते हैं जो समझ आते हैं वो बहुत जल्दी क्या पाते हैं इसलिए कुछ लोगों की टस्टा मनी कुछ लोगों की गवाही जल्दी बनती और कुछ लोगों की नहीं बनती आजे नहीं आए तो भी कोई Antes कोई आजया नीकोई नियम नीकोई प्रात्मा नीको प्रॉपात्ना कोई भिटर नी कि इसलिए लग मांते और ध्यान देते हैं उप बड़ी जल्दी आंगे बिकर जातें और कुछ नहीं करते हैं, कुछ लोग सिर्फ आना जाना लगाएं, भूलो के हैं, कुछ लोग पड़े ध्यान से देते हैं, अभी अमने उस्टर की गवाही सुनी, उसनी सब चीज़ें नोट करके रखी, जो परमिशने मेरे मुझ से दिया, ध्यान से सुनो मेरी बात, अगर हम टाइम नकाल कर यहां पर बैठे हैं, तो सुनो द्यान से, परमिशन आपको शुनना चाहता है, आपको ब्लेस करना चाहता है, आपको एक अच्छी जिंदगी देना चाहता है, इतनों को समझ आ रहे हैं, लेना चाहते हूं, अगर नहीं समझ आ रहे हैं, जब मैं आया था त उन्होंने बताया आप परमिश्यों से प्रात्मा करें मेरे अंदर बड़ी चाहती खोजा के जैसे सीखने के लिए जैसे खोजा बड़ी धूर उस पुस्तक में लिखी हुई बात जो इशुमसी के बारे लिखी थी वो पढ़ रहा था कि यह क्या है मेमना कतरने वालों के सामने चुप चुपरा उसकी दीनता के सामने उदा न्याओं हुने नहीं पाया उसका प्रान प्रिथी पर से उठा लिया जाएगा देखो कुछा के अंदर कितनी चाहत थी बोला गया ने कितनी चाहत थी और लिखा वो जिरूशलम में बड़ी दूर उस बात को सीखने के लिए गया सिर्फ सीखने के लिए किसी मतलब ऐसे नहीं है मेरे यहां पर दर्द है मेरे रसॉली है मेरे यह प्रॉब्लम है मेरी वो प्रॉब्लम है इ के जीमत में सब दुक अपने आप में चाहती है चाहे वो जमांदु लंगड़ा के हो निया जमांदु अंदर दा क्यों नी कि दक्तर ने उसे जवाब क्यों नी दिने तो यह थे जब समझ आती है तो वी अपने पैरोंपर खड़ा होता है और अंदा भी देहतास पए आपका कोई आमें नहीं है भीले वाला नहीं है मुझे उच्छे वाला चाहिए आप चाहते हो तो भ्लेस हो ना तो फिर थ्यान दो लिखा उस उथार के विश्य जिसकी चर्चा पहले पहले प्रभु न की निश्चन्त मत्रों आप देखो खोचा के अंदर कितनी चाहती उस बात को सीखने के लिए जो इश्युमसी के बारे लिखा था वो कितनी धूर गया और परमिश्य ने उसके मन को देखा जब वहां पे गया तो उसे कोई सखाना पाय पर रस्ते में जब आ रहा है तो अपनी रत पर बैठा वो पड़ रहा था पर मेश्य ने उसके मन को चाहत को देखा फिल पुस बहुत दूर था पर मेश्यु से हवा में उठा कर ले गया पर मिश्य कब अपनी दांस को अपनी सेविक को अपके लिए इस्तमाल करता है जब तब तक आपके अंदर वो प्यास नहीं है, चाहत नहीं है, जब आपके अंदर कोई प्यास नहीं है, आप कुछ नहीं चाहते हैं, तब तक परमिश्य कुछ नहीं करें, अब अपने अभी उनके गवाही में सुना, मैं मैं मो रहा हूं, आप मेरे मुझ से सुनना चाहते हो, कह आपने आपको नीमा कर, कि तुझे कौन उचा करेगा, वोलो, बॉलो्चा करेग़गो, कौन उचा करेगा, मैंने कहां कि, मैंने कुद पवित्र लोगों के पैर तक दोई, वो अग छीज़ हैं कि, आपको मालूम नी, आपको पता नियरू, यह के दीनता हैं जब तुम धी बंते हो खुदवन तो मेरा-में से यह नियो फुरहिक गैसा नहीं करता है इस समझारी है कि Open subscription पूर उपर राफर से बढ़ना जी किली दूर्स्व को वड़ी फूर ay आपके लिए इस्तमाल करता है कि अपने हार संडे वीरवार आप सुनते हो जो लोग आते हैं कि अपर में इस पर आपको और भी ध्यान देना चाहिए लिखा इसलिए ऐसा नहों के बहे कर हम उनसे दूर चले हां बोलो के चल जाई आसा नहों उनसे बहे कर क्या चले जाए दूर चले जाए दूर है है जिसकी चर्च आप हले पहल प्रभू के द्वारा यो सुन्ने वालों के द्वरा में निश्य हुआ है क्या हुआ लिए निश्चे मतलब पक्त Alli है सनने वाले के दूरामे निश्य हुआ अब च्ंस दूटों के दूरा कहा गया क्या जब अस्थिर रहा बहु अ हई सव्की की दूटों के दूरा कहा गया जब तिर हां और हर एक अप्राद और आस टीठ थीठ बंद्दना में आज भी लोग कितने आती हैं इसम उसी के पास जितनी आपकी घिंती हैं इसके हसाम सही इसकी गिंती क्या होनी चाहिए था क्योंकि बहुत लोग आए चाह गए, आएं और गए कोई दो बार आए, कोई चार बार आए उन्हें देखा एक बार आगे, दो बार आए जो जी एक बार आए, दो बार आए नहीं हुआ अगर टीम पूछे आप क्यों नहीं आई ओ लो जी आई आई सादा तो कामी नहीं होया क्योंकि यह उन्हें समझ नहीं है यह इसलिए असा बोलती है अगर उन्हें समझ आगी जो वच्चन में लिखा है प्रेर्थों की पुरुस्तक चार की बारा कि रिसुल्हां देगाए कि काश के नीचे और पूरी पृठवी के मश्यों में कोई दूसरा नाम नहीं दिया जिससे तुम उधार पा सकते शुटकारा पा सकते क्या पा सकते कोई दूसरा नाम नहीं पत्रस की पुस्तक में देखो इसकी एक की दस में लिखा पहला पत्रस इसी उधार के विशे में उन बविख्षक्ताओं ने बहुत खोज बीन और जांच पड़ताल की जिन्हों ने उस अनुग्रह के विशे में जो तुम पर होने को था बविश्वानी की थी उन बविख्षक्ताओं ने इश्वमसी के आने की बविश्वानी की लिखा जो अनुग्रह जो किर्पा तुम पर लिखा पत्रस कहता होने वाली थी हम पर किसकी किर्पा हुई यसे मैंने संडे भी बताया शिबारानी उस दिन हां न्याओं न्याई के दिन तुम्हें दोशी ठहराएगी उसने का मैं तो सुलेमान का ग्यान सुनने के लिए प्रित्विंग की शोर से आई थी और यहां पर वे है इश्वमसी ने कहा जो सुलेमान से भी बढ़ा है अब किसका ग्यान सुनने के लिए है हां शीबारानी तो सिर्फ सुलेमान को क्योंकि जो सुलेमान को ग्यान दिया उसमें उधार नहीं था क्योंकि उधार किसके नाम में है, येशु के नाम, शुटकारा किसी और नाम में नहीं है, जो सुलिमान को घ्यान मिला उसमें उधार नहीं था, इसलिए शीबा रानी लिखा वो बुथ्थी का जो वरदान परमेशन ने, सुलिमान ने जब मांगा, तो उस बुथ्थी के वो तुम्हें दोशी ठहराएगी कि वो बोलेगी कि मुझे तो सुलेमान का ग्यान मिला, तुम्हें तो कौन सा मिला? इसलिखा उस उधार के विशे में निश्चंत मत्र, जिसकी चर्चा पहले पहल प्रभु के ध्वरा भी हुई. इतनों को समझ आ दे हैं? उधार मतल मुक्ति, किसके नाम में है शुटकारा? पापों का शुटकारा किसमी है, पर जिसने आग्या नहीं मानी, उसको लिखा ठीक ठीक क्या मिला? बदलाने. पर उधार बाने वालों के लिए, ये सामर्थए इसी उधार के विश्य में उन भर इक शक्ताओं ने, बाग खोज पीन की, चांज की, जो उसके बारे लिखी पहले से ही, जो नभीों के दोरह जो लिखी बाती ती, जो बहुश्वानी होई थी, उन्हेंने बहुत डूंड़ा यह कौन है कौन है उस दुनिया में आने वाला जो पूरी दुनिया के लिए उधार का क्या होगा एक हम बहुत जांच-पड़ताल की पत्रस कहता हुग जांच-पड़ताल की जिन्होंने उस सनुग्रय के विश्य में जो तुम पर होने के था तरस कहता है कि जो अनुग्राय जो किरपा तुम पर होने वाली उन्होंने इस बात की खोज की कि मसी का आत्मा जो उनमें था और पहले ही से मसी के दुखों की और उसके बाद होने वाली महिमा की गवाई देता था वे कौन से और कैसे समय की और संकेत करता था उन पर यह परिगट किया गया कि वह अपनी नहीं वर्न अपनी वह अपनी नहीं वर्न तुमारी सेवा के लिए बाते कहा करते थे जिनका समाचार अब तुम्हें उनके दोरा मिला चिन्नों ने पवित्रा आत्मा के दोरा जो स्वर्ग से बेजा गया है तुम्हें सु समाचार सुनाया और इन बातों की स्वर्ग दूथ भी ध्यान से देखने की लालसा रखते हैं इस लिखा इन बातों की जो तुमपर परकट हुई है और जो हुने वाली है स्वर्ग धूथ भी ध्यान से क्या करते हैं हां उसकी लालसा रखते हैं स्वर्ग धूथ भी देखो तुमपर रुई हो और आप कितने अराम से आते हो बस आगे चले गए आगे अराम से कि एक बहुत भेत की बात है जो आज परमेशने क्या किया आप पर परकट की बोलो क्या की है परकट की है कि नहीं परकट की है इसलिए परकाशे वाचिक अगर 21 का 19 का एक पड़ो इसको पढ़ना जल्दी से परकाशे वाचिक उनिस का एक इसके बाद मैंने स्वर्ग में मानो बड़ी बीड को उचे सब उचे शबत से ये कहते सुना हालेलुया उधार और महिमा और सामर्थय हमारे प्रमेश्वर ही की है का यहना कहता कि मैंने 10 मैं क्या देखी इक बड़ी बीड देखिए यह देखी कि फिससे पर दागासे इसके बाद मैंने स्वर्ग में मानो बड़ी बीड को उचे शबत से यह कहते सुना हालेलुया उधार और महिमा और सामर्थ हमारे प्रमेश्वर ही की है हाँ उथार और सामर्थ हमारे सिर्फ परमेश्य की हैं मैंने स्वर्ग में बड़ी भीड देखी जो हालेलुया हाँ किसके नाम को वो महमा दे रहे थे जो उथार की सामर्थ है मैंने ऐसी उस स्वर्ग में ऐसे भीड को हालेलुया बोलते क्या देखा में ने संदे बताया था कि आपका दिल से आमीन और हालेलूया बोला भी आपको शुट्कारा दे सकता है बताया था है कि नहीं है कुछ लोगों को जब समस नहीं होती Misam लिखा प्रसाग ग्यान बिना नाश होती है को आपको पता नहीं है तो हम भी बात यहना कहता है मैंने स्वर्ग में एक भड़ी बीड देखी हाँ हालेलुया और उथार और सामत प्रभू की है जो किसके नाम से स्वर्ग में किसके नारे लगा रहे थी τονय अब कहीं लोगों को पतानिए कि आमीन भोल कर सीव करना मैं अपने घर में प्था नहीं कितनी जों के लिए खुद आंब बोलता हूं और सीव करता है खुद बात बोली और साथ में में लेना आमें कि जब समझ आ जाती है परमेश्य के राच्छे की बोलो क्या है को कि आपको बता नहीं है इन चीजों में कितनी पावर है क्योंकि यह किसका बचन है जब मेरा बेटा जब हुआ तो इस पर बड़ी प्रॉब्लम इसके पैदा होने से पहले खुद अवंद मुझे इसका नाम दे दिया मैंने इसका नाम आमीन रखा है कि आमीन का मत्वल होता है जो कुछ हमने मांगा वह सब कुछ पूरा हो कि आमीन इसी लिए बोलते हैं अगर मेरे मुझ से आ रहा है तो आप आमीन बोलते कि जो वर्ड आरा मेरे लिए पूरा हो चुका है कि इसकी डॉक्तरों नी इसे बत्तर गेंटे के मौलत दी थी तीन दिन की तीन दिन के मान बताएं कि ये बचे का के नहीं है में की बात पर टिका हुआ था पोलो क्या था कि नहीं इसका नाम आमीन है पर में इसका नाम तूने स्वरिक से इसके नाम का मतबल मेरे लिए हो चुका है जो डॉक्टर बोह रहे हैं वह नहीं है वो लो के जो डॉक्तर बोह रहे हैं वह नहीं है कि समझा रही है तो मैं ऐसे दन्यवाद मैं भी करता था जैसे स्वर्ग में बड़ी भीड हालेलुया अधार और सामर्थ किसकी है हाँ हाँ है तो इसलिए इन चीज़ों में क्योंकि यह किसका वचने आमीन हालेलुया बोलना जिकिसका वचने लोक इस यह कितना पावित्र शबद है लिखा स्वर्ग वो परमेश जो काश और प्रित्विंका करता है जो पूरी मनुख जाती को सिस्ट करने वाला बनाने वा इसलिए इसलिए आनन्द और जया तेरियो कि तु एक पुत्तर जुनेंगे उसका नाम येशु रखना वो पुरी दुनिया के लिए क्या हो कि समझारी मेरी और जब कोई इंसान इन बातों को समझ आता है फिर वो ना तो परेशान होता है ना मोरोता है हां कैसे होगा क्योंकि से समझ आगी उसे समझ आगी कि हां मेरे परमिश्र मेरे लिए सब कुछ कर चुका अगर आप उन्नीस लुका उन्नीस पड़ो तो वहां पर एक जगई नाम का जो पापी लोगों से गलत तरीके से पैसे वसूल करता था अगर आप इसे नोट कर लो उन्नीस की एक से लेकर थोड़ा साम देखते हैं एक से लेकर दस तक बढ़ों जहां पर यह एक जगई नाम का व्यक्ति था जो चुंगी लेने वाला था लोगों को से पैसे गलत तरीके से भी वसूल करता था जिशुमसी जब हां उस नगर में गए तो लिखा यह एक को देखने के लिए एक गुल्र के पेट बे चड़ गया क्या जड़ गया क्या जड़ गया क्या च्विक यह नाटा था पड़ शोटे का दखा था इस ने ये इसने ये शरंग नहीं कि दुनिया में मेरा एक नाम है जेशक चाहे लोग मुझे डरती हैं सब लोगों को मैंने कर जई करके रखा है पर इसका धिल था कैसे देखने के लिए खने ये गुल्ल पे भीड जा रही थी तो ये गुल्ल पे पेर की चरकर पड़े जब इशु वहां जगे पहुंचा जो उपर द्रिष्टी करके उसे का हें जगई जट उतरया क्योंकि आज मुझे तेरे घर में रहना आवश्य है वैत्रूंत उतर कर आनंद से उसके अपने घर ले गया यह देकर सब लोग कुड़कडाने लगे वैतो पापी मुनु कि उसे समनते हैं यह पापी है बहुत घंदा इंसान है तो लोग कुड़कडाने लगे कि यह इशु मसी उस पापी मनुष्य के घर क्यों गया जगई ने खड़े होकर प्रभू से का हे प्रभू देख में अपनी आदी संपती कंगालों को दे दूंगा जदी किसी का कुष भी अन्याई करके लिया है तो मैं चोगना फिर दे दूंगा तब इशु ने उसे का आज इस घर में उधार आया है इसलिए यह भी के अब्राहाम का पुत्तर है इस घर में क्या आया है एक बंदा जो जिसका मन सिर्फ किस पुर पा पैसूं पर था क्या था जिस सिर्फ जस पैसूं पर था उसका मन जब यशु मसी उसके जीवन में आये तो वो घलत चीज से लोगों से ऐसे वसूल करता था उसने कहां जितना में अगर किसी का दिया मैं चोगना भरूंगा हां मैं अपनी संपती से गंगालों को देता हूं हां क्या देता है तो वें चोगना भी दे दूगा है पहले क्यों नहीं था यसा जब किसी के जीवन में उधार आता है उधार का मतल शुटकारा है कही लोगों का मन उन्हें इस पवितर चीशों में जैसे तुम भीस बोते हूं तो कहीं का मन क्या है अब आप आपने सिस्टर की गवाही सु कि मैं आया कि मैं हॉस्पिटल में जाती तो पता नहीं कितने लगते हैं इसलिका सब के सब जब तक उसके पुत्र की पहचान में एक नहीं हो जाएं एक तो ऐसे सोच रहा है कि मेरा तो वहां पर लग जाएगा इसलिए अच्छा है कि वहां पर भी तो खर्च ओता है इससे किसके घर में दें हां ताके मारा क्या नो यहां पीक सिस्टर थी अपरे शायद आज नहीं वाती उसके रिसाली थी रसाली और रॉप्र उसके ऑप्रेशन के लिए 15,000 प्या मांग रहे थे क्या मांग रहे थे 15,000 प्या वह अपनी रपोर्ट सम लेकर आकी कहती मैंनी मैं शा किसी वप्रेशन पर लगने मैं प्रभु के घर में दो नहीं तुम रोती खाने से पहले तौरी भूख दूर ओती कर छाने के बाद होती है कि लोग आते हैं प्रभु करेगा फिर करें परले विशास करना पड़ता फिर पर मिश्यास काम करता है ऐसे नहीं के पहले काम करें कि और जिसके पास मन ने इसके पास डिल ले है वो पहले देता है उब यह ……यह निका व पहले देखा है यह जब अहसे करती तो फिर अधिश दिखाता है हां जब पहले तुम करते हैं उसने का अपना करम पहले अपने उशार्थ से दिखा फिर मैं भी अपना अपने उशार्थ तुझे अपने करन से दिखा दूंगा फिले तू तो दिखा जिकही ने कहा है प्रभू मैं अपनी संपती से कंगालों को क्या गर दूँगा अगर अन्याये से किसी का लिया है तो चौगना भी दे दूँगा विशुने कहा है आज इस घर में उथार आया है क्या है उथार का मतलब शुटकारा शुटकारे का मतल स्वर्ग हां समझा रही है शुटकारे का मतल क्या है स्वर्ग है और जिसे परमेश्य देता है तो बोलो क्या है उसने गाए इस घर में आज से तूबरहम का पुत्र है क्योंकि मनुष्ट का पुत्र खोए हुए के निया थूड़न आर उनका उतार करने के लिया है इसका पुत्र कंवए उस्तार को भंच लिए कि हम एक दिन इस समसार में खोए हुए थे हम ने जानते थे मैं भी नी जानता था इश्व कोन ऑलमेस इसे कतने लोग है जो फोटकेश्ट में मातर को 2,4,5 ओंगी किते हैं लोग जो भून किस्चिन जो बजपन से मस ही हाँ है मुझे भी कुछी साल हुए है हाँ हम तो पहले क्या क्या थे थे अपनी अपनी धार्मिक्ता अपनी अपनी बख्ती में लगे हुए थे पर एक दिन हमने ये सत्य जाना है हाँ येशु समाचा सुना है सत्य बजटं सुना तो भलो कैसम ना तो कि इश ओ कौन हैं किसके लिए हुआ है क्यों है है तो यामने सत्य बजटं सोना है कहले तो हम पी जो संसार करते थे हम बीकरते थे हां पर हमें ये सत्तिवर्चन इखा जिसकी चर्चा पहले-पहल प्रभू के द्वारा भी और सुनने वालों के दोरा हमें निश्चे हुआ पका हुआ ओच्छा हमने समझा हां पापों की शमा और मापी किसी दूसरे नाम में नहीं है सरिके नीचे पूरी पृति के मनिश्चों में कोई दूसरा नाम नहीं दिया हां कोई दूसरा नाम नहीं है अब जिसको समझ आगी जब मैं प्रबु में नया नया जब मैं जो काम करता था तो में बड़ा जब मैं पाप में था नशे करता था गलेची से करदा था तब पैसा था सुनो देहन से ज़रो जब मैं नशे करता था तो मेरे पास बहुत पैसे आते मैं कोई काम पर ध्यार नहीं देता फिर भी मेरी जेबे पैसे से बढ़ी गयती रोज का मैं हजार दो हजार भी खर्चत हूँ रोज का तो भी कोई कमी नहीं अजू में प्रभू में आया तो दम शेतान मेरे क्या कर दी कि सब कुछ बंकर दीया मैं इक अच्छ 10 रपाई का गया में आ और शेतान मेरे मन में ऐसे पांप मेरे मन के अंदर आसे बाते डालता था यह अच्छा जीवन है को अच्छा है कि अज़े तो बीर बार में बैठाता है विसकी की बॉद तरे आगे जिकन आगे देख यह जिंदकी अच्छी है कि वह वापस आजा वापस ऐसे बात पर में सत्य को उस उधार को मैं समझ चुका था कि मैं सत्य को झान चुका था कि मैं सुवे से लेकर सुवेशे बज़े से लेकर रात के बारा मजे तक नषा करता ही रहता लगाता है कि समझारी है है citizen, मेरे साथ ऐसा हुआ मैं समझ चुका थावझ बापने मुझे बहुत तोड़ने की क्या की, इसे लिखा ऐसा नहे सो बहगकर हम धूर चले जाएं क्या चले जाएं ऐसा नहें सो बहगकर हम धूर चले जाएं अगर मैं भी उस समें शरीर में होता, मैंने इस सत्य वचन को इस उधार के सुसमाचार को अच्छे से ना समझा होता, तो शायद आज मैं यहां पर खड़ा होकर आपको ना बताता, कितनों को समझा रही है, मैं आज खुदा का सिविक ना होता, आज आज आपको समझाता ना, नहीं, कोई और नाम नहीं है, मैं समझ जो कहा है, परमेश किसी को दुख नहीं देता, वो बिमारी नहीं देता, वो किसी को गरिबी नहीं देता, अगर तुम गरीब हो, तो इसका कसूर परमेश का नहीं है, तुम समझो, आप देखो, अपने अपको चेक करो, जो इशुमसी का जो थोड़े में बोने में वफादार है वो बहुत में होगा जो थोड़े में वफादार ही वो बहुत में नहीं हो सकता अब बताओ मुझे परमेशे गलत है के हम गलत है बताओ मुझे परमेशे गलत है के हम गलत है कित्तों को समझ आ रहे हैं कौन गलत है उसने का जो थोड़े में वफ़दार है वो बहुत में होगा जो आज थोड़े में नी है वो बहुत में कहां से हो जाएगा थोड़े में नी उसका मन ऐसे खुल रहा तो जादे में कैसे होगा कल को हजारों लाखों हो जाएंगे तो फिर क्या है आज वो सौर प्या निकाल रहा है कल को हजार निकालना पड़ेगा अगर वो हजार निकाल रहा है तो कल को दस हजार कहां से वो निकालेगा महिने का इसके पास मन है वो दस हजार भी अपना मह जे कही को कहां इस घर में उद्धार आया है वही व्यक्ति जो लोगों से क्या करता से कहता मैं अपनी आधिसंपति लोंगों को दूंगा अगर किसी से अन्याइए से लीगा है मैं चilation करके मिदे दूंगा इसलिए लिखा जब तुम बहुते हो तो हरस से खुशी से देने वाले से परमेशर क्या कर अमें आलेलुया समझा रही है जब खुशी से तुम करते हैं तुम्हारा वो रखता निये तुम्हें देता है चोगना करके देता है अगर यह सत्य वचना होता तो हम इनके गवाही क्यों सुनते हैं एक और जो आठ हजार पया कमाती थी काहां बारे दखड़े हो जाओं अम इनकी हम अभी देखना आज इनकी सब पिशे घूम जाओं सब देखो इने इनकी में पहले की आपको वीडियों दखाओं इनकी जो स्किन ने स्किन चेरे की पुरी सड़ चुकी थी चिंता के कारण हालातों के कारण क्योंकि क्या हो जाता है जब चिंता हलात होती तो इनसान सोच के क्या है आज इनका चेरा और उस समें का चेरा मैं आपको इनकी मैं भी इन्हें जब देखता तो कि मैं परमिश्री एक ऐसा है अशे पुरी स्किन सड़के जैसे सोच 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 कर देखो वही हो रहत है बोलो के आई वही हो रहत है जिसनी जब वर्ड को वचन को पुरो किया चाहे उठा के खुदा के भामन के लिए दिया कर्जा उठा कर लॉन लेकर जिसने भी दिया मैंने का डॉंट वरी परमिश्र उसका फल दे चुका है तुम धन्यवाद करते रहों कि हम सोर से निया मिशा से बहुती है दो महिने में हिंग इतना बड़ा खुदा ने दो महिने में सरे और परमिश्र पखबात करता है करता है पखबात बताओ मुझे करता है पक्बा वो नहीं करता इसलिक्था जब तक सबके सब उसके पुत्र की पहचान में एक न हो जाहे जोशी एश्युके बाराँ चेले थे तो सिरो तीनी का नाम बाइबल में आता है तीनी का नाम आगे आता है तेहीं ही नहीं रहों कि अपात में पत्रह होना जखो पत्रह होना जखो जो awesome और उनके नाम if you use the Bible में लिखे पर किया कुछ नहीं आप जो लोग कि यह भायी से गवाई गवा अभाय और बद बबकत बर्कत बरकत पर कि वहां हम सुन रहे हैं है और एक diamonds प post year new ड्रीय जै कि इसा कैता है नो के साथ में काम गरूंगा नो के साथ नहीं गुरूंगा को नो को इतना मन नहीं था अगर इस उरात को पहाड में तो भूस कहते हम गरे साथ जहां बेवी हम सात्क हो समझारी है आज आज बोलो आज मैने खांश करके आज कहा था हम कितने बजे शुरू करेंगे मेटिंग अज के प्रभु बोस मीटिंग शुरू करेंगा करेंगे सब्सक्राइब शुक्र करो कि अज काफी लोगों ने बूस ले लिया कुछ बाते हैं से शुरू में मैंने बोल थी थोड़ा नंबा चले गया थी START में फिर प्रभु भुश के बारे मैंने कुछ विशा दिया तो जिस बोस विस्त सौंग में हमने बोस दिया तो तब लोग आ बड़िगते जब तक आप आप आए तब तक तो हम दे चुके थे पर नएसल अश्ट ऐसा नहीं होगा है है कि निए समझा रहे है कि जब तुम किमत से लेना नहीं जानते तुम अपनी डूठी करते हो काम करते हो तो हुष तुम्हें पता है 9 बजे लगना तुम कभी सबता हुं कि थे करते हो ती कर justement क कभी कमार एक दो बार हो गया तो कोई बात ही तुम हर रोज तो नहीं कर थी कि त CafDrive का ताइम कि जब तक हम इन बातों को ध्यांंत से सुम्झेंगे नहीं इसलिए परमेश्य काते है मेरे पुतर मेरी किसी भी बात को हलके में ना जा अ हुआ किया ना जान को भोलो क्या है अरे परमेश्ण आपके मन को देखता है क्यूं लिखा 34 की ऐसे जबूर में 34 की आध के 9 पड़ना लिखा डरने वालों के द्वाले पर मिश्य अपने दूतों के क्या लगा कर रहा है जो डर रखती है क्या रखते हैं जो धर रखती है किते लोग डर रखती है और जो डर रखता है मों फिर कोई पाप नहीं करता है वो कोई गलत चीज नहीं करता है वो लो क्या है वो कोई गलत चीज नहीं करता है हुआ अच इसले मैं भी शुरूर में यही चीज में भी हाइज तक चोचो चीज मुझे समझ आई मैं डर्ने नहीं यह गलत है यह गलत है OK हाँ मैं अपने काम में भी क्या करता था हाँ About I'm a Senior very kaldi कमाना था था, तर मेनि भोंबी शोड दिया जब रभु में ते मैं इसलिए जए कही कुए का इस घर में की आ अधार अतार। क्या बोलो अधार का मतला fone कुया है कम अधार को ये बोलो कै कै शुटकार buck अजब इनसान किसी का मन खुलता है और अपने मन को फिराता है नहीं मैंने आज से यह नहीं करना कि अरе तुम सारी उमरतं हम कबर में चले जाएंगे न तो मेहनत करते करते ठक जोगे जितनी मेनत मैंने किया न सची प्रमेश्ण बाद को जानते हैं जितनी मेनत मैंने की कि समझारी तक ना करें पहुत मेंनत की पैसा भी था पर कुछ नहीं हुआ मेरे साथ वाले लोगों ने प्लाट ले लिए अपने खर बना लिए पर मेरा कुछ भी निमा इसलिका जब तक गर को यहवा ना बनाए तो बनाने वाले की मेनत है व्यर्थ है और जब परमिश्य देता है तो असानी से सब कुछ होता है जब परमिश्य का नुग्रह आया तो ज कि मैं यह कुड वह जादे रेट देकर कह रहे करो करो जी हमने यह जो इतने लोगों खुद अपने आप दे रहें जाता है तो आपके साथ में करेंगा तर्के देखो मैं नेका करके देखो जातियारो करने के लिए आसे तो बैटमे से कुछ निए है मां समबैठी है सुन लि कियार चलेगी जगुब की पत्री में लिखा जो खाली सुनता है और बच्छन को पूरा नहीं करता हूं अपने आपको दोखा देरा हूं जो खाली सुन रहा है वो बच्छन को पूरा नहीं कर रहा है आज तक मैंने परमेशिक की सिवा सच्चे मन से की है परमेशिक को जान दे कोई मिलावट नहीं, कोई कुछ ऐसा नहीं और खुदमन देखना एक दिन बड़ा बहुत बड़ा क्या करेगा क्या करेगा बलू बहुत बड़ा वो करने वाला है मुझे विशास है तुम जल्द देखो के क्या क्या आगे होने वाला है हमें आलेलुया जारो आसे जारो कि कुछ भी ऐसा लिखा सिपाने डिकाने उणेड़ा को नागी हूं अग्ट क्या कॉष्ज अगर तुम आसे त्यारो तो परमेसा एक है वचन लेमी की तेरे मुव में वो शांस का वचने काउन तरे बापों के लिए मारा गया गाड़ा गया और मुर्दों में से ही कहता है जदी तू अपने मूँ से यशु को अंगिकार करे और हिर्थे से विशास करे यशु मेरा भी प्रभू है कि अपने वह उद्टामाख्र है तू अपने रभनु मननना पीजित है उसाटा थोड़ी है आरे इशु सारे जगत का है शुआ हम वह की जाती धर्म के लिए अवह इसलिए स्टर पाया के हारे को पाप से बचाई कि वह पाप जो पहली औरत पहले किसे हुआ कि यह सारी दुनिया परमेशने एक ही मुनुष्ट से बनाई है और वही पहली और पहले मर्द ने पाप किया और उनके पाप से सब मुनुखों के जीवन में पाप आया और पाप के कारण शतान का दिकार बिमारी कलेश यह चार होग के अपने उस पाप के लिए एक में पुरतरल्गु का बलिदान देकर हमें out आया और बचाया इसे लिए उसके नाम से पापों की माधिय है और उसी के नाम से पापों का माधिय और ऊतार किसी और के नाम से थार आमसे अर alltid ौट करिज और विशास समग आई है ह nóa सब को दे चुका अब कि आखी ओपन कर चुका है हैं आपकी आखोप़ चुका है कि मैंने क्या करना है अबस आपके मन के उपर है सब एक अछा दिल है हुआ कि हर आखिया प्रें के साथ उन्हीं होरा करना है कि अगर कि देखो कि अगर हो करके देखो डिजल्ट अपने आप पागे हमने साउंड की सेवा लगाई सिर्फ 22-23 लोग आगे आए कम से कम हमारे पास डेट सो से उपर फैमली अई किन्ती सिर्फ 22 लोगों की नहीं आज तो कितने आदे लोक होंगे जो आई भी नहीं आए कितन फैमिली जो आज भी नहीं आई अगर आती तो पीशे तक जगे भी नहीं बटनी थी हमने कॉंटेंग की किंती की 160 पैमिली और देखो सांट के लिए सिर्फ 23 लोग आए 23 लोग अब हर बंदा चाहता है प्रमेशन में लिए ये करे वो करें हौ हां और हम क्या का दें जो तुमएं जीवन दे रहा है मुब्त में फ्री में दे रहा है कि कि एकिसी की चंगाई के पैसे लग रहे हैं जाम मैं किसी से पहले कहता हूं 10,000 बीया 20 चाहिए फिर प्रातना करेंगे आपके लिए ऐसा किस ऐसा तो नहीं है और होता है इसा भी होता है कि अपने दिल को खोलो अपने मन को खोलो पर मिश्य तुम्हे इतना बढ़ाएगा इतना ब्लेस्ट करेगा दुनिया में साल देगी अपके मैंने का दुनिया में साल देगी पत्रश कहता है लोग तुमारे आशा के विशे तुमारे विशे पूशेगे और तुमारे पास आईगे करके देखो चक कर देख यह हवा बला है करके तो देख त्यारों करने के लिए आथों को उठाओ और मनन करो इन वचनों से आज से कि कि हो उधार निखा जो जिसकी चर्चा पहले पहल प्रभू के दोरा और यह सरक दूतों के दोरा भी हुई अगर तुमने सुनाएं तो लिखा इन बातों को इस उधार के विशे में निश्चंत मत रहो इसकी जांच भीन लिखा पत्रस कहता भुक्षक्ता उन्हें बहुत की जो अनुक्रह तुम पर प्रकट होने का था उन्होंने गवाही दी आज वही अनुक्रह वही किर्पा आज को कि मसीë के दरा हम पर होही एं मरोक आज ब्रक्रह को वियर्थ करने है तो इसलिए मन फिराओ और करोऊ मैंन करो मैंन करो और महनगोँ ऑज क्योंवेश मिश्चन के लिए मनन करो कि जो कुच मैने आज सुनाएं आज से प्रभू में पूरा करूँगी, मैं पूरा करूँगा, तुम आज से मन से, जिते लोग आज नए आए हैं, जब पुराण पी आगे, आज तक उन्होंने, उस मन से इशु को अगर उधार करता नहीं बाना, तो आज मान लो चाहिए को नए, जो पुराने भी, दिल से मै कभूल मैंने का कर लो आज सही, क्योंकि वो किसी का धर्म नहीं वो चीमन बदने के लिए है, अज मन से उसे मुक्ती दाता कभूल करो, मन से इशांस करो, लिखा हूँ हमारे पापों के लिए मारा गया है, गाडा गया है, पर यह नहोंना था, वो मरा रहता, लिखा वो तीस इशांस करेंगा, तु बच्छाया जा चुका है, येस, आज से बनन करो इस वच्छन से, मैं कहता हूँ हर बंदा, हर बंदा अपने जीवन की खुशी की, अपने शुटकारे की, अपनी ब्लैसिंग की, अपनी बिमारी की, कैसा भी रोक क्यों नहीं, सालों से क्यों परेशा क्यों नहीं, मैंने का आज की शिक्षा से, वो जीवन पाएगा, मैंने का वो जीवन पाएगा, जीवन पाएगा, धनेवाद करो और मनन करो, मैंने का धनेवाद करो और मनन करो, क्योंकि वो आज से 2000 साल पहले, वो सब कुछ पुरा कर चुका है, कुछ भी ऐसा बाकी नहीं ह जो पूरा होने वाद मोई है वो सब कुछ पूरा कर चुका है तुम्हारी हर परकार की हिलिक हर परकार की जिंग्याई वो खर चुका है वो सारे काम पूरे कर चुका है वो तुम्हें धनी भी बना चुका है का इसलिए वो तुम्हारे लिए कंगाल बना के तुम धनी हो जाओ वो तुम्हें धनी भी कर चुका मनन करो आज के वचन से कि मैं इस पर बाइबल कहती है सा नहों बहे कर तुम धूर चले जाओ इससे बहे कर धूर चले जाओ कोई और दूश्रा नाम नहीं है किसके पास जाओगे किसके पास जीवन ढूंडों के पाओगे क्या करोगे कि कुई कॉई और नाम नहीं किसे मनन करो और अपने मन में आज से कवादा करो मैने जीना मरना प्रभु तेरे में जैसे शदरक मेशक अबेद नगो ने का प्रभु उस राजा से कहा है राजा आज तेरी इस जलते हुए पठे से हमें हमारा परमिश्य चाहे बचाए चाहे ना बचाए हम तेरी मूर्ती के आगे नहीं जुके और हम जानते हैं हम जानते हैं कि वो तेरी उस चलते हुए पठे से भी हमें बचाने की शक्ती रखता है जब तुम ऐसा मन रखोगे तो खुदावन हर हलाद से हर मुसीबस से आपको बचाएगा और आप जो चानते हैं उसे पूरा करेगा एमेन हलेलुईया हालेलुईया हालेलुईया जितना तो मन्तीन करते हो जब परमेशा आपके लिए बोलता है तो जितना आपका मन्तीन है जितना आप रसीव करते हो धन्यवाद करते हैं हां उसने का मैं आपके मूँ से सुनना चाहते हूं इशु के पास वी लोग आते हैं, वो करते हैं, तुझे शांस है, मैं चंगा कर सकता हूं, आज भी इशु का रू है, वो ही उसी का आत्मा काम करता है, पर वो देखता है अपके मन को, समझारी मेरी, इसलिए जब ऐसा मन होता है, पर सब कुछ पूरा होता है, हमें, तभी हम अ मैं अगर बोलता रहूंगा, तो शाम के पांच भी बच जाएंगे, तो भी खतम नहीं होगे ये बाते, पर जितना तुम ले सकते हो, पचाओ उसे, समझारी है, अज अपनी सुनली गवाईया, जो बरकत चाता है खुदवन से, उसे बोना बढ़ेगा, बिना बोई, कोई ख आतना ही क्यों नहीं करता है, बरकत के लिए हमें भूना पड़ेगा, ये खुदवन का ठहराया पवितर नहीं है, जब हानन्या बाइबल में पड़ो ये कितना पवितर नहीं है, अनन्या और सुफीरा ने मन में सोचा हम अपनी भूमी वेच कर अपनी जमीन खुदा के काम क के लिए दें, रस्ते में उसके मन में लालच आगया, क्या आगया, लालच आगया, लालच नहीं ये जादा है पैसे, उन्होंने सोचा आधे आजे देते हैं आधे, पहले मन में सोचा सारे के सारे देंगे, बाद में सोचा आधे रखते हैं, जब पत्रस के पास गएं, तो पहले उसकी पती की फिर औरत की फिर तुन्नों की क्या होगी मौत होगी क्या होगी तुन्नों की मौत होगी ना आदा रहा ना थोड़ा रहा बोलो क्या रहा ना आदा रहा ना थोड़ा रहा ना आगे के रहे ना पीछे के ना प्रिथ्वी के ना स्वरुक के कोई भी आशीश ना सुरेक मिले ना परित्वी की अशीश में इसे होता है कि एक पबदर नहीं है आप कहीं बार आपके ही इस चीज के ऊपर आपको गवाहियां दे चुका हूं कई बार अपने जीवन के बारी अपने जीवन के बारे मैं तो मुझे नहीं पता मैं तो कुछ भी थोड़ा सा भी बै। जलहों है का कि पीस्थे करता हो जो चुका perhaps एक ओपने कोको नहीं को आपको याद को याद्मी को धिर को μीं पदम है करता है को स्था कोई लोगों को नहीं दूत एंप कोई बात नहीं उना चर्चे के चल जो अधा नहीं १ं पक्रमी को यह तेको जेल कार जी नहीं हर कि वहां पे चर्चनी आजन के साथ कुछ और लोग भी नए आए है कि यह इने समस्त आगी है क्या सुनना है फरमेशक को कैसे सुनना है कैसे वो काम करता है क्योंकि यह सालों से प्रभू में थी कि सालों से प्रभू में थी और अपने वंशों के शड़ापूं के बंदरों को तोट रहे थी अगर आपने यह सत्य यहां की टीचिंग को समझाए तो फिर तो आप कुछ भी हो है तो फिर आप खड़े रहों कि अगर नहीं सम्झा तो आप कोई बात नहीं चर्ची जाना है उ कि जा कोई बुरी नहीं है कि जो वहां के जो और उसके क्या है पैरो क्या बोलते हैं उसे पैरो हां पैरो गार जो कि अन्हां के जो में होते हैं अपने उनको पहले समझना वो कैसी है अगर इस चीज की आपको समझ आगी तो फिर आप बहुत आगे जाओगे पर कहिए उपने पीजों को अपने सीडों को अपने हाथ में ले लो जितने ओनलाइन हुमारे साथ है जितने ओनलाइन है उनके लिए पंजाब नेशनल बेंक का या अगॉट नंबर है क्योंकि आस अपने वचन को अगर सुनाएं तो बाइबल गहती है बिना बोए हम बरकत नहीं पाते तो आप भी खुदवन के राच्छे के लिए जैसे हमें चर्च भवन के लिए जो हमने साउंड का अनौस किया है जो आउनलाइन है वो भी आगे आ सकते ही आउनलाइन भी आगे आ सकते ही जो चर्च भवन की जो साउंड की हमें चीजे चाहिए अभी कुछ टेंट भी टेंट की हम रेंट पर कुछ चीजें लेकर आते हैं हमारा अपना जो है कम है तो वो भी चाहिए तो यह आप आगे आ सकते हो और साथ में यह क्या हुआ आर कोट है आप अपने ओफरिंग इस पर भी भेज सकते हो तके परमिशप के रस्तों को खोले इने बात करो यह स्मेरे प्रभू मैं प्रात्ना करता हूं तेरे ओनलाइन लोगों के लिए जितने लोग आज अपनी भे परसंद कर उनके रस्तों को खोल उनके हाथों के कामों पर उनकी जमीन के फल पर उनके पश्षूंवा पर सब पर मेरे खुदवन आशिष टे अपर आशिष टे थाखे वो छान सकें कि तु सच्छा परमिशनर तु किसी का भी ले कर रखता नहीं और निश्ची आस भी परम स्वरिक्ष से इशु मसी के नाम से दे चुका आमें तो जब तक बीज नी होगा उठेंगे नहीं जब बीज हो जाएगा तब उठेंगे हॉलिलुया मेरी सुबा तेरे नाम मेरी शाम तेरे नाम मेरे चल दे होई साहा विच एस तेरा नाम मेरी सुबा तेरे नाम मेरी शाम तेरे नाम मेरे चल दे होई साहा विच ये सु तेरा नाम मेरे चल दे होई साहा विच ये सु तेरा नाम मेरे चल दे होई साहा विच मेरे चल दे होई साहा विच मेरे चल दे होई साहा विच ये सु तेरा नाम मेरे चल दे होई साहा विच ये सु तेरा नाम हंचो आधिवाडी मैं वो दार हासे एक एक हंचो मेरा तु साब दार हासे एक एक हंचो मेरा तु साब दार हासे दुखों मेच जिन्दगी मैं काट दार हासे सुलियो ते दुख मेरा तु चाट दार हासे सुलियो ते दुख मेरा तु साब दार हासे सुलियो ते दुख मेरा तु साब दार हासे सुलियो ते दुख मेरा तु चाट दार हासे सुलियो ते दुख मेरा तु चाट दार हासे मेरी जिन्दगी नो दिता ये सु तु है अराम मेरी जिन्दगी नो दिता ये सु तु है अराम मेरी सुबा तेरे नाम मेरी शाम तेरे नाम मेरे चल दे होई साहा विच ये सु तेरा नाम मेरी जिता ये सु तु है अराम मेरी जिता ये सु तु है अराम जदवी में डोला मैंनू गली नाल लो दाए जदवी में रोवा मैंनू सीने नाल लो दाए जदवी में रोवा मैंनू सीने नाल लो दाए खुशिया दिहा देना कोई रही दे नुपा के कीता तु है पूरा सब सोली उते जाके कीता तु है पूरा सब सोली उते जाके मेरे लए की तमातनों कबूल शर्या मेरे लए की तमातनों कबूल शर्या मेरी सुबा तेरे नाम मेरी शाम तेरे नाम मेरे चल दे हो सामा बीच ये सु देरा ना मेरे चल दे हो सामा बीच ये सु देरा नाम मेरे चल दे थ्दार्या मेरे चल पर वाल सब कुछ तेरा है, कुछ भी न मेरा है, सब तेरे नाम ये सू सब कुछ तेरा है, कुछ भी न मेरा है, सब तेरे नाम ये सू सब तेरे नाम है, सब तेरे नाम ये सू सब तेरे नाम है, सब तेरे नाम है, सब तेरे नाम है मेरी सूब तेरे नाम है, सब तेरे नाम है, सब तेरे नाम है सब तेरे नाम है, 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 सब तेरे ना मेरी सुबा तेरे नाम, मेरी शाम, तेरे नाम, मेरी सुबा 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 तेरे नाम, मेरी मेरे चल दे हुआ साहा वीच, ये सु दिरा नाम इस देरा नाम मेरे चलते हो साहबिच येस देरा नाम मेरे चल देर साविचि, येसु तेरा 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 नाम मेरे चल देर न मेरी सुबा तेरे नाम मेरी शाम तेरे नाम मेरे चल दे होई सहाविच ये सु तेरा नाम जिन्द दुखा विच फसी सी मैं लाई तेरे नाम जिन्द दुखा विच फसी सी मैं लाई तेरे नाम मेरी सुबा तेरे नाम मेरी शाम तेरे नाम मेरे चल दे होई सहाविच ये सु तेरा नाम हालिलूया त्यारो कितने लोग त्यार हैं कि सब ये सब चाहते हैं कोई असानी जो कहता मुझे नहीं को चाहिए आरे पर मेरी नहीं चाहता है वह भी चाहता कि मैं सब को छीवन दो कि यहन्ना दस की दस में लिखा वह चीवन में कराया और कौन सा लिखा अमें मैं आडवांस में आपको बताता हूं कि जो संडे श्पेशल डिलिवरंस का संडे होगा यह संडे होगा नहीं संडे होगा तो मिसमत करना अगर परमेश्य तुम्हें सरुक से दे रहा है तो मैंने का मिसमत करना मैं आडवांस में आपको यह बता रहा हूं हमें तुम बहुत आगे जाने वाले हूं मैंने का परमेश्य आपको बहुत आगे लिए एक बात याद लिखना जो परमेश्य आपको तो कि जब तक हम करेंगे नी खाली सुनता है जो करता है नी बैबल करती है अपने आपको दोखा दे तो क्या फैदा है अगर मैं आउसा आपको blessing की गवाईयां दो तो और भी है हां और भी गवाईयां पर कुछ ऐसी गवाईयां होती है जो हम देते भी नहीं कि बहुत गवाईयां खुद अवंजो कर रहे हैं पिशली बार में वीर बार भी बता रहा था हम में में बस बता रहे हैं अभी हमें तो तियार हो अपनी हांतों को उठाओं धनेवाद करो और उस्वरक के परमेश्य के सामने प्रात्ना करना शुरू करो जो अपके भीच है ज आत्नकरोद अपने हाथों को वाइब्रेट करते हुए अपने आपको आत्मा से रूस से बरते हुए मैंने का अपने आपको आत्मा रूस से बरते हुए अपने हाथों को वाइब्रेट करते हुए मेरी तरफ देखो कैसे करते हैं जो नए लोग है मेरी दरब देखो, तोनों हाथों से करो भी सखर अंदने बेवे बेवे लुहू सक्रियंदने बेवे बेवे लहू सक्रियंदने बेवे बेवे धन्यवाद करो धन्यवाद करो मैंने का धन्यवाद करो कि वो परमिश्य हमारे भीच है वो भीच है जबकि मन की बातों को जानता है वो ही परमिश्य है लिखा जो अंदि एभको करेगा रात्ना करो उसके आगे जो जाते हैं पांगना शुरू करो करो के लिए सब जाए यहाद के ग्ल एक्तुंड़ में एका को माझा सॉ एका झचूरा बंगे एक हमें करทำाओ्स जो नए हैं बस येशु के नाम से आप कुछ भी चाहते हो खाहो अपकी घर की कोई प्रॉम्लम में नशे की हैं जो नए लोग है येशु ने का मेरे नाम से तुम जो मांगोगे मैं तुमें दूंगा तो कि सौरे गवरत धर्थी का अधिकार मेरे पेता ने मुझे दिया है और मेरे नाम से तुम जो मांगोगे मैं तुमें दूंगा जो नहीं मैं उनके लिए भी गाना हूँ मांगो मांगो अंगर मांग चुके हो तो मैंने का मांग चुके हो तो खुदमन दो मैंने रहे का वोऑ लोहू सकरी अंदने बेबे बेबे जितने बाबस सीर के रोगी मैंने का आज हीलो जाए मैंने का जितने बाबस सीर के रोग है right now in the name of Jesus छंगे हो जाओ right now जितनी अंदकार की रिसॉलियां पत्थरियां खिल्टियां इश्यू के नाम से हवा में उड़े मैंने का हवा में उड़े माइख्रेन के रोगी जितने माइख्रेन के रोगी अवो हीलो जाए चंगे हो जाए तमाम सिर के रोग आपको छोड़े और जाए कानों के रोगी आखों के रोगी हीलो जाए और चंगे हो जाए right now in the name of Jesus मैं आज सुभे प्रात्न में कानों के रोग्यूं को ही लोती वे दिखाए राइट नव इन दा नेम अव जीजस हर अन्दकार हर अपाप की बिमारी जो आपके कानों पर प्रभुता करने है राइट नव इन दा नेम अव जीजस आत्वाप का बंदुन वे टूठ चाहिए और आपा साथ हो जाएए रापके जोबी कानों की प्रभुलम है आज जाती रेश्य मसिर के नाम से मैंने का जाती रही इन दा नेम अव जीजस इन दे नेम अव जीजस, जितने टाइपाट के रोगी है, जिने बल्ग में खांसी है, जो काम है, रेशा है, फेपड में इंफेक्शन है, हीलो जाएं, मैंने का हीलो जाएं, हीलो जाएं, हीलो जाएं, पथरियां टूट चाएं इशु के नाम से, मैंने का तमाब पथरियां जाहें पित्ते में हैं, जाहें कहीं पर भी है, आज टूट चाहें, टूट चाहें, खुदा की सामर से टूट चाहें, उस उथार की सामर से आज टूट चाहें, in the name of Jesus, मैंने का उस उथार की सामर से वह सब पत्रियां टूट चाहें, सब रसॉलियां टूट चाहें और पार आ येस खुदा रफ ॉदंद नेम अव जीसुस मैने का ठोट चाहें ठोट चाहें ठोट चाहें घयखे रोकी ही लो चाहें मैने का घ्या के रोकी हीलो चाहें Caleb मैने का घयखें plac quello tomaria मैंने का मरे वए अकशी उठें मरे वए खुटने चे आपके खुटनों में जो ग्रीशनी व काम करें ये शू के न Cantwell करें रसीव करो जटिक आप उसे रसीव नहीं करोगे जट्थक आम अच्छा को के नहीं करोगे जो हटियों के रोकी वो काम करने लगें जो हटियां जाम हैं जो अंग जाम हैं जो काम नहीं कर हाँ ऊपर नहीं जातें टांगों के जो रोग हैं, आपके बाजों के रोग हैं, मैंने का हीलो जाओ और चंगे हो जाओ, मैंने का हीलो जाओ, जो चाम अंग हैं, वो काम नी करते हैं, से काम करने लगे शुकर नम से, राइट नो मैंने का वो काम करने लगे, मैंने का वो चाम अंग काम करने लगे, मैं जितने प्रकार के स्किन के रोग हैं वह आपको छोड़े और चाएं मैंने गाट छोड़े और चाएं लुतों की बिमारी से ही मैं आपको फ्वित से हील करता हूं चंगा करता हूं राइट नौ इन दनेम अव चीजस लिखो रासकां बबा नाम बोदरी संब बबा लाहू सक्रियंद नबा हर नशे की आत्मा हूं शोड़ो और चाओ जितनी अंदिकार की नशे की दुस्त आत्मा हैं आपके परवार में आपके बच्चों में आपके पती के जीवर में काम करत कि राइट नौ वो हर अंदिकार की नशे की दुस्त आत्मा ही छोड़े और चाएं राइट नौ इन दनेमों चीजस फ्रियो जाओ असादो जाओ हर अंदिकार की नशे की आत्मा छोड़े और चली जाएं मैंने का छोड़े और चली जाएं राइट नौ राइट नौ हर कले कि आत्मा छोड़े और जाए हर जादू की डूने की डिले की सापों की राइट नौ इंद नेव चीज़स राइट नौ इंद नेव चीज़स जितनी अंतिकार की दुष्ट आत्में कुप्त रूप में आपके जीमन में शिपकर काम कर दी हैं आज उस उथार की सामर्त के बच कर रहे हैं मैं आख आकन से उदृ आत्मों को जो carrying रियों में काम कर दी है मैंने मैं उदुर स्मक्राथ में आपके श्रीडों में काम कर दी है मैं उथार की सामर्त कर लिस करता हूं उस वचन को दीनित रात्मों के उपर jadi में रिलीस करता हूं, मैं रिलीस करता हूं, राइट नाओ, जो गुप्त रूप में काम कर रही है, जो गुप्त रूप में काम कर रही है, जो गुप्त रूप में काम कर रही है, राइट नाओ, राइट नाओ, जितनी अंतिकार की दुस्त आत्माई, जो गुप्त रूप में अपके अंगों में खाम कर रही हैं, Gee, बरकट में नहीं हैं आपको बीमारी देती हैं, आपके घर में कलेश कराती हैं, right now, right now, आज उथार की सामर्ड को में रलीज करता हूं, वो चित्नी भी दूस्ट पनात मैं, आज उस उथार की सामर्ड के सामने ठैर ना पाए, right now, और नाम से और चंगे हो जाओ, शोचा और चंगे हो जाओ, बंद पिरट खुलें, मैंने का बंद पिरट खुलें, बंद पिरट खुलें, सारे खुप्तरोग आपको छोडें और चाएं, सारे खुप्तरोग आपको छोडें और चाएं, सारे खुप्तरोग छोडें और जाएं, हर सादो जाओ और शूट जाओ, मैंने का सादो जाओ और शूट जाओ, सादो जाओ, सादो जाओ, सादो जाओ, सादो जाओ, सर्वाइकल के रोकी, बवसीर के रोकी, माईक्रेन के रोकी, मैंने का चंगे हो जाओ, मैंने का चंगे हो जाओ, हर परकार का बीपी का शुगर का रो करता हूं राइट नौ और चंगे हो जाओ राइट नौ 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 राइट नौ इसी समें इसी समें इसी समें मैंने का इसी समें वो घरब जो मराएं भच्छी उठें इश्यू के नाम से उस श्यतान ने जे आपको खरब पाथ को पकड़ा है मैं आज उस उथार की सामद को अपके घर पर लीस करता हूं Right now in the name of Jesus Right now Right now, right now Right now Right now Right now in the name of Jesus Right now in the name of Jesus Yes, yes, yes बूपारा सक्खाबाबाबाबाबा ने बोच शकरींदने भी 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 ले पूरी साह कन्तों के रोगी भीढूदी के रोगी कमबर के रोगी जुलों की दर्थ हिप की दर्थ जत्ती भी परकार की दर्थ है आपकी बोड़ी में Right now आपको छोड़े और चाहें, मैंने का छोड़े और चाहें, छोड़े और चाहें, छोड़े और चाहें, मैंने का छोड़े और चाहें, छोड़े और चाहें, जो आपके लीवर में हैं, इन इफेक्शन हैं, आपका मेधा खराब हैं, आपकी पाच्छन करिया सही नहीं हैं, रा मैंने का सही हो, मैंने का सही हो, हर प्रकार के पेट की रोग चले जाएं, हर प्रकार की पेट की इंफेक्शन, पेट की रोग आपको शोडे और चाहें, शोडे और चाहें, शोडे और चाहें, शोडे और चाहें, ब्लड के जितने भी रोग हैं, मैंने का ब्लड के जितने भी राइट नाओ इट निंदर नेम अब छीजस, आपको छोड़े और छले जाएं ちょड़े और छाएं मैने का छोड़े और जाएं छोड़े और जाएं छोड़े और जाएं सोड़े और जाएं लिपाखागा एलाव एलांड़ एलाट भ् allen देव क Corndazz बहुंदा लो हूं रिस्ट्रिय अंदे नाब भुरी संपान गई लऊ सक्रियंदने नुश शकुर अंग धिल च दिल से द Tem Usdom करो लऌ उस संग्रियंदने कि बयन भब बब मर च पर कुष यह ऱह चा से जाओ, हर उसकरश से आज़ाद हो जाओ, हर उसकरश से आज़ाद हो जाओ, हर आपके जो रस्ते श्यतान ने बंद कीए मैंने का खुल जाएं, सब बंद रस्ते आपके खुल जाएं, सब बंद रस्ते आपके खुलें, सब बंद रस्ते खुलें, सब बंद रस्ते खुलें, र कि सारे बंदरस थे खुले, मैंने का, मैं आपको ब्लेस गोशित करता हूँ, आपको चौप के साथ, वीजे के साथ, पासपोर्ट के साथ, मैंने का, मैं ब्लेस गोशित करता हूँ आपको, आपके घर के साथ, बच्चे के साथ, मैं ब्लेस गोशित करता हूँ, मैं ब्लेस रहा इसक्रेंतना बपन यद्यन रामबु या देखे बपन आपवो यह बच्छोर्श से लंऔ सुधिन, निसुख्रोछुन बपन वह दहों नहीं कोई पत्त्रियों के ऐसे दर्भ से वह परीशान ए。 पत्त्रियों की दर्भ से आप जो को य भी ओध कुदाबन करूँ आप को ऐ शूरा हो। मैंने का खुदवन करूँ आपको छूराये और भील हो रहे हो राइट नाओ आप चंगे हो रहे हो राइट नाओ मैंने का आप चंगे हो रहे हो ले बासा कारा बाबा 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 नेम बरो को रार बाबा बाबा री शक्रिंदने बे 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 ले बो सक्रांदना बे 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 लाब बाला इस शक्रिंबे देने मुझ के अंदर के रोगों की हिलिंग को मैं होते हुए देख रहा हूं मैंने का मुझ के अंदर के रोखो कि मैं हीलिंग को होते हुए देख रहा हूं टांतो कि In the name of Jesus Right now मैंने का Right now और चंगे हो जाओ Right now in the name of Jesus चंगे हो जाओ चुर्चार करता है यह सात्गलस बंद बनाता है हर ओ शेटानी आत्म है जो रात के समय आपके सात्ग अटाग करती है इस तेैचार के आपको सब्ञार करती है शेटान आपके तूर्चार सब्ट बनाता है Right now in the name of Jesus Right now in the name of Jesus वो शेटान आपकी लाईफ से अपके जीवन से अपके घरानय के सिछाहीँ हर आप अजाद हो जाइएं मैंने का आप अजाद हो जाएं आजाद हो जाएं आजाद हो जाएं बखारा शक्क्रोंपा-बबबबब emission दरीदने बीथ सिख्रीम दिने बडीवीड बीड़ी की शक्ति को को कि शौच जीवन पर अटेक करती इत और दवंक रूप मैं तकार रहा है आज से मैंने का चांत करो जो vac झाल आपके पर आटएक करती थी और ते वह उसका अटाक करना पर मिश्र बंद अई जो वरोथी की शक्ति आपके जीवन पर अटैक करती थी बार बार मैंने का आज से रसिव करो आप गवाही दो कोई वो बंदोगी शुके नम से मैंने का वो बंदोगी, मैंने का वो बंदोगी शुके नम से, वो बंदोगी राइट नो, तुम देखोगी, तुम उसके उथार की सामत को देखोगी, ली पाना खा रहे सकर अंदर ने भी भी, ली शक्रों बाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाब मैंने का खुदा के रूख को उसके आत्मा गवाज आपको शुत्य हुए देख रहा हूं को देख रहा हों खुदाबंद का रूख को शुरा राइट नायता ने व छीसस् रेसीव करो और शूट जाओ सब बीबारीं से दुखों से यहते आनलाइन हमारे साथ जो आनलाइन है वह हुए रैट नाय आव भी दिसीव करें राइट आपनोर कि आड़ाई नाय ने वह आसाद हो जाएं राइनो, राइनो आसाद हो जाएं लोकार सक्करामब बबबह लबवर रश भोलाबबबह जिनसे उठा बैठाने जाता में, अब उठो और बैठो अपको देखो आपने बाचीत को खम हो शकर यंदने हमिने हमोट उस्क destin करावाबा जो नहीं हो रहा था वो करके देखो किसास से करो विछा नहीं हुद नहीं हो नहीं हो है वंक्पे ए मैंने का उसका रूम आपके भीच है ऊसका रूम आपके भीच है शास से उठ्वरा बेठ्थव जो नहां उताव लुग व्यजिए ने खोरी शर्फख रच बंब न Alcohol। रेंद नयारे बैबबड T Vy VO B बबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबब यह चीज है यह चीज हैं ऐसे है Beyond से मेरी और देखो यह लिथ नहीं है यह इसके अपर यह छीज के अपर आपके कोई रो गैं मैं आपको ही लोख देख एक्र हम आप जो कोई भी हो मैंनेका आप जो कोई भी हो को रेसीब करो right now in the name of Jesus आप जो कोई भी हो मैंने का रेसीब करो और चंगे हो जाओ मैंने का right now in the name of Jesus आप जो कोई भी हो खुदावन ने आपके अप्तिरिष्ठी की right now in the name of Jesus right now in the name of Jesus yes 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 कुदावन के रूखो ट्सक्ली मैने का हसमें आपको कंटो कि पड़े परकार की हुदावन करूश सूत्र हुए कि लभाराआ खा की सिव रंदाना अबे बें लबोरी संदना कि तीधन इस कि उतीत मैं इसा गर्ने शुरू करो किये लुकां राभ पाप भाप है अनिक वडिक्रों है छायप धी अन्युत कर्ते हुए खहर बश्या में बाथे खूर दे आत्मा से भरत हुए तेरो की उंगलियों की लिंग को मैं होते हो देख रहा हूं मैंने का आपके उंगलियों की मैं हिलिक को दुभ होते हुए देख रहा हूँ In the name of Jesus Right now और चंगे हो जाओ Right now और चंगे हो जाओ मैंने का चंगे हो जाओ चंगे हो जाओ चंगे हो जाओ चंगे हो जाओ लीपोरी सा खादा में बगले आपके पैरों में जो चलन खारिश रहती है राइट नाउ रेसीव करो और चंगे हो जाओ मैंने का रहा है रहा है रेसीव करो और चंगे हो जाओ मैं आपकी बोडी से आपकी स्किन से मास उतरते हुए देख रहा हूँ आपको ऐसा एक रोग है, आपके स्किन से मास उतरता है, आप जो कोई भी रेसिव कर और हीलो जाओ, मैंने का जो कोई भी रेसिव कर और हीलो जाओ, right now in the name of Jesus, right now in the name of Jesus, मैं कुछ ऐसे चखमों की फोड़ों के जैसी बीमारी को देख रहा हूँ और खुदाबन करूँ, तो मैं आपके स्चूर आए, अपने मन को फिरा, खुदा के साथ छीने का एक फैसला लो, आप जो कोई भी हो, आपके ऐसे चखम फोड़े के जैसे, अपने मन को फिरा और खुदा के साथ, तरमेश्र कहते ही, एक अच्छा रिस्ता मुझसे बना, अपने मन को फिरा हो, खुदा मन मों तुझे चंगा करना चाहता है, मैनिक अपने मन को फिरा और खुदा मन तुझे अच्छा करना चाहता है, इस इस इस, इस, आप जितने भी रोखियांस राइट नौ सुथार के सामत को वचछब के रिलीश करता हूं, मैने का ही लो जाओ, और अशादो जाओ, मैं स्यतान कि जितने भी परकान की नक्टिविटी का परवाम है आपके परवारों में आपके शरीरों में आपके बिजनस में अपने कारों बार के आपके बाड़ी में राइट नाओ उस उधार की सामद को रिलीस करता हूं शूट्छा और अजाद हो जाओ इन दर नेम अप चीजस यस यस खुदा बार ऐसा मैं शास करता हूं कि ना तो अपने लोगों के लिए आज कर चुका ही ये श्यो मसी के ना अमें Amen Hallelujah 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 ऐसा हो चुका उम देर नहीं करेंगे जो कुछ भी आज खुदा ने शुआ आपके साथ काम किया जल्दी आएंगे जल्दी से आएंगे, जल्दी से आएंगे, इनको उठाओ, जो जो भी है, जो जो आज आज आपने रेसीव की आएं, जो खुदा के रूह ने आपको चुआएं, चलो शतान, शड़े उसे पूरी तरह से, शट, गंदी आत्मन निकल जा पूरी तरह से, शड़े शड़े चट, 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 क्यों तू आया क्यों है क्यों आया क्यों है क्यों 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 पकड़ा तुने असे हां बोल के नाम क्या तरह हां क्या नाम है तरह ओई शितान क्यों पकड़ा तुने असे हां बड़े सालां ते पकड़या ने बड़े सालां ते पकड़या क्यों क्यों पकड़ा तुन्हें सालों से क्यों नहीं आन देना यह तो आएगी यह तो आएगी क्योंकि जिस पर यह शास्कर्थी उसने असे उधार दे दिया है अब तेरा इसके उपर कोई अधिकार नहीं है पताएगे नहीं बेदा बोल पाता है कि नहीं बता चल येश्यू के नाम से कितने जाने हो बोलो कितने हो बोलो बोलो कितने हो चलो जितने भी हो एक साथ येश्यू के नाम से शेतान तरे प्रवाब को मैं इसकी बॉड़ी से तोड़ता हूं इसी समी right now in the name of Jesus चल गंदी आत्मा चीक और चला और निकल इसकी बोड़ी से हमेशा करता हूँ right now गंदी आत्मा निकल चल चूट शट मैं खुदवन की उत्थार की सामत को तेरे पर लीज करता हूँ मैं सी समेर लीज करता हूँ चल शतान चल आस तो चले ईशु के नाम से चलो खड अखड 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 चल पूरी तरह से अखड इशु के नाम से right now in the name of Jesus चल आउट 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 चल पूरी तरह से free free in the name of Jesus yes Amen जल्दी से आउट जल्दी से परमिश्य से हजाद कर चुके कोई बहां नहीं उटती है अपनी आप उट जाएँ किते लों को इशास करते हैंगे जब भी परमिश्य यहाँ पर आपके लिए बोलता है जो कुछ भी आप रसीव करते वो कभी भी ऐसे नहीं होता कि कभी भी ऐसे नहीं होता कि वो चीज़ काई रसी होता है कभी यासी इसा अग बताओ मुझे जो आपने सुना हरोlles नहीं वो नहीं हो Limited बताओ मुझे अपने कभी सुना है क्अथा है कभी हुआ हो बताओ मुझे मैं अपसे पूश्जता है अधिक जो कुछ भी खुदा ने हमें दिया है हमने देखा है उसकी पावर को, उसकी सामत को हमें हालिलुया इसी ती से बने रहो खुदावन आपको बहुत उचा करें ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो खुदावन से नहीं हो ठीक हैं जल्दी से बताओं जल्दी से जल्दी से इतना थायम नहीं कि में बता रही कि दो मेहिने हो गये इनकी पूरी बाढदी में बहुँत ज़दा दार्द थी जिबातारे जैसे इन्होंने वर्शिप सोंग में जिबातारे अब पूरे म Trung से रूद से इन्होंने वर्शिप को किया, जिबातारे प्रभु कि ग्रेजन इनकु कुष हुआ जिबातारे अब बिलकुल उस दर से पूरी तरह से फ्री हो चुके तारिफ करो तारिफ करो जोर से जोर से हालिलोईज आप आप आश्वास साथ संक्तिम में आई और इन्हे nit वार्कोर सीव किया अब यह बहुत बतारे कि इस प्रॉब्ल्स इस दर्च यह प्रॉपर्लि अज़ाद रो ऊचुके हैं बोलो अपने पडोसि को कि जो कुछ भी परमेशा करता है तेरे लिशास से करता है विशास कर वfelt अपने पडोसि को कि उशास कर तो उसकी मैमा को देखेगी देखेगा बोलो बोलो अगर आप देखना चाहते हो तो जो वचन कहता हुआ हपारी अजर संधी on ियуз कि इनके कंदों में और बैक में में बहुत जादा दर्थी और जैसे प्रभु के दास के द्वारा यहीलिंग्स वर्डा है उसी समय नों विश्वास से रसीव किया इस प्रोब्लम से यह बिल्कुली फ्री है अमें तारिव करो तारिव करो कोई भी खुदमन का काम शुटन विश्वास बढ़ा चाहिए इनके बैक में में दर्दी और कंदों में और सर्में दर्थी जैसे प्रभु के दास के द्वारा यहीलिंग्स वर्डा है उसी समय नों ने सीव किया इस प्रोब्लम से बेल कुल किया तार करो तारिव करो जोर से जोर से जोर से जल्दी